Good morning to all of you. Now we are going to start with today's session. आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिया है, स्टार्टिंग में इन्होंने revision ले लिया है और अभी मैं आज लेजर प्रोफॉर्मा सिखाने वाला हूँ सबको। थर्टी मिनट्स का लेक्चर है, आपको अच्छे से याद करना है कि ये कौन से लेक्चर में क्या-क्या इंपॉर्टेंस है, तो प्लीज़ कृपा करके अभी ध्यान देना। पर उसके पहले मैं आपको विधि की नोटबुक बताता हूँ। जो भी बच्चा ये लेक्चर्स देख रहा है, आपको इतना ही बोल रहा हूँ कि आपकी ये नोटबुक जो है वो अच्छे से मेंटेन कीजिए। You have to maintain your notebook properly और ये कंसिस्टेंटली आपको मेंटेन करना पड़ेगा तो ही फायदेमंद हो गए। सो थर्टी जनवरी से ये बैच जो चालू हुआ था, मतलब ये विधि की नोटबुक आपको देख रही है, वैसे देखने गए तो आज दस दिन कंप्लीट हुए, बीच में इन्वेंट्री चैप्टर भी हुआ है और बहुत से रिजल्ट आने के बाद बहुत से स्टूडेंट्स वापस से ज्वाइन हुए। तो आप सबके लिए मैं एक बार एक बार नोटबुक बता रहा हूँ और जो भी हमारे ग्रुप पे ज्वाइन है तो उनको ये नोटबुक विधि वापस से भेजी देगी, मतलब है ही हमारे ग्रुप पे ये, तो आप लोगों को वहाँ से मिल सकती है। पर जो बच्चों ने अभी तक मेंटेन नहीं की और जो रिकॉर्डेड में देख रहे हैं, जो यूट्यूब पे हमें देख रहे हैं, तो उनके लिए एक नोटबुक मैं आपको बता रहा हूँ इन्होंने कैसे मेंटेन किया है। तो देखो ये इंडेक्स बहुत अच्छे से इसने मेंटेन किया हुआ है। इलस्ट्रेशन वन टू, इसने पेज नंबर्स भी देखो, उसने उसके नोटबुक के पेज नंबर्स भी डाले हुए हैं, three four five six eight ten eleven, और ये सभी important points A category, Z category, C category, सभी क्वेश्चंस को इसने अच्छे से लिखा हुआ है। सो, उसके बाद आप देख सकते हो दो नंबर पे इसने बेसिक एग्जांपल्स जो मेरे दस एंट्रीज है जो हमेशा ये बच्चे बोलते रहते हैं, तो एक बार हम लोग इसकी क्विक revision कर लेंगे। कोई तो एक बच्चा इसमें से सभी एंट्रीज बोलेगा, अंश आपसे मुझे एक्सपेक्टेड नहीं है। सो ये एंट्रीज बोलने के लिए यस कोई भी हैंड रेज कर दीजिए जिसको ये एंट्रीज बोलने है, जिसका कॉन्फिडेंस बढ़ना है। तो ये एंट्री बोलने के लिए सबसे पहले यस कुमकुम को ये एंट्रीज बोलनी है, तो कुमकुम चलो बेटा एक बार ये एंट्रीज बता दीजिए फटाफट फटाफट आपको ये एंट्रीज बोलनी है।
Yes sir.
S started business with cash rupees ten one lakh, तो बेटा फटाफट बता दीजिए, स्टार्ट कीजिए।
SS started business with cash rupees 10,000, capital account debit to SS capital, loan taken,
आ? एक second, capital to S S capital,
cash account, sorry, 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 cash account debit to SS capital,
हाँ
loan, loan taken rupees 1 lakh, cash account debit to loan taken, purchase real, real,
cash कौन से टाइप का अकाउंट है फटाफट बताइए। real. Loan कौन से टाइप का अकाउंट है?
loan personal है,
पर्सनल है। और पर्सनल का कैश का कौन सा रूल अप्लाई किया?
हाँ, डेबिट, डेबिट कम्स इन और पर, पर्सनल, पर्सनल the creditor पर
हाँ, और पर्सनल का? हाँ जी, चलो कॉन्फिडेंस कुमकुम अभी भी नहीं है, आप एक बार कॉन्फिडेंस जो है वो बाकी बच्चों का भी देख लेना, मतलब वो कैसे बोलते हैं।
यस सर।
हर्षा परचेस फर्नीचर बराबर बता रही हो, पर और कैसे बताना चाहिए ये बता रहा हूं मैं। परचेस फर्नीचर बेटा Harsha फटाफट बोल।
Okay sir.
Sir,
हाँ जी, purchase furniture of twenty thousand,
furniture account, furniture account to cash or bank account, sir.
हाँ लॉजिक बताइए।
Sir, furniture ac- furniture is a real account.
Hmm
Debit what comes in, cash or ba- uh, cash account is a real account.
Hmm
Uh, debit what goes out. Uh, credit what goes out.
credit what, हाँ ठीक है। नेक्स्ट अभी यस देन रौनक बेटा फटाफट नेक्स्ट एंट्री बताइए। Goods purchase cash Sangam, चलो जल्दी बोलना है रौनक, मेरे पास टाइम नहीं है। म्यूट अनम्यूट करना पड़ेगा और आगे चलना पड़ेगा रौनक।
Sorry, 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 sir.
हाँ हाँ जी,
Purchases account debit to cash account debit, uh, to cash account to Sangam account. Purchases nominal account है, debit the expenses cash real account है, debit goes out Sangam, uh, it goes out Sangam creditor है, the credit the creditor.
credit goes out, credit goes out, Yes ठीक है। करीना वेजेस पेड, फटाफट बोल,
Wages to cash.
Logic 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 फटाफट।
Wages account nominal account है और तो डेबिट ऑल एक्सपेंसेस और कैश रियल है, क्रेडिट what goes out.
चलो next, Jadhav ji salary paid to Anand 8000, total salary 10,000, फटाफट बोलिए। रोहित फटाफट बोल।
Salary, salary account debit, uh, to Anand to cash.
Hmm, logic.
Uh, salary is nominal, debit all expenses.
Hmm,
Uh, Anand, Anand <coughs> creditor और, uh, cash real, uh, the credit what goes out.
Very good बेटा। स्टेशनरी परचेस अंश
Uh, stationery account debit to cash account. Stationery is our expense and de- exp- debit all expenses, and cash is our real account. Credit all, uh, credit what goes out.
goes out. बाकी स्टूडेंट से मैं कब उम्मीद करूँ बेटा? दीप यस हैंड रेज करोगे। यस विकेश आपको भी हैंड रेज करने की जरूरत थी। जो भी स्टूडेंट रोज आंसर देना चाहते हैं, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहते हैं, वो सिर्फ हैंड रेज करते जाओ। रेनू जी, जयराम जी, खुशी जी, हेमंत बेटा जल्दी से आप लोग भी बेटा इसी तरीके से कॉन्फिडेंस लाओ। कुमकुम थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की कमी लगी, एक बार ये वापस से एंट्रीज देखो और एंट्रीज के बाद ये कल आंसर्स देना, ठीक है बेटा?
Yes. Okay sir, okay sir.
नहीं अच्छा ही बोल रही है, नो डाउट इन दैट, पर थोड़ा मुझे ऐसा लग रहा है अभी भी पूरा कॉन्फिडेंस नहीं है, है ना बेटा?
Sir confidence है वो अचानक से पूछा ना आपने, फर्स्ट टाइम था तो इसलिए थोड़ा थोड़ा।
अचानक से पूछा तो नो प्रॉब्लम बेटा, पर एक ही बात है, कल से थोड़ा सा अच्छे से, मतलब ये लोगों का जैसे कॉन्फिडेंस है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो स्टार्टिंग के 10 मिनट्स है ना, जब अंश revision लेता है तब वो 10 के 10 एंट्रीज अंश जिस तरीके से बोलता रहा है आपको, आपको उसी तरीके से ये मैं अब भी जैसे पूछ रहा हूँ वैसे एक एक एंट्री अंश आपको पहले स्टार्टिंग में 5 से 10 दिन लगेंगे बेटा, 5 से 10 दिन में आपका बेसिक एकदम स्ट्रांग हो जाएगा, फिर बेटा आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि रोज वो सुन सुन के हम लोग क्या करते हैं, फिर हमें टेंशन ही नहीं रहता है कि हम लोग, देखो आप बचपन में कुछ आपके धर्म के, अ, जो भी मंत्र सीखे हुए रहेंगे तो हम लोग क्या करते हैं वो उसको रिपीट करते रहते हैं, या आपने बचपन में जब भी स्कूल में भी आपने जनगण मन शुरू किया था तो रोज बोल बोल के हम लोग 10th स्टैंडर्ड तक वो रोज बोलेंगे तो अपने आप याद हो जाएगा, पर जैसे ही उसमें से ब्रेक होता है तो बेटा अभी बहुत से लोगों को पूरा याद होने का भी मुश्किल हो जाता है, तो वो नहीं होना चाहिए, इसीलिए हमें ये सब रोज याद करना पड़ेगा।
ओके सर। Yes sir, yes सर। हम्म। यस सर। हम्म। यस सर।
90% स्टूडेंट्स की गलती यही होती है कि उनको समझ में सब कुछ आता है, मतलब ये पूरे इंडिया के स्टूडेंट्स का ही मैं तुझे बात बता रहा हूँ कि जो 20-25 बच्चे या 30 बच्चे पास होते हैं ना, तो ये प्रॉब्लम ही एक है कि हम लोग बोल ही नहीं पाते, समझ तो पूरा लेते हैं पर ये बोलना बहुत जरूरी है। और तू थोड़ा सा कॉन्फिडेंस, ये सब इसमें से ही गए हैं। अभी तू पूछेगी अंश का एक्सपीरियंस स्टार्टिंग का या करीना का एक्सपीरियंस, करीना तो स्टार्टिंग में एकदम ये लेवल पे थी, अभी वो थोड़ा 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 ऐसा नीचे आती रही है। तो ये उसको मैं बता रहा हूँ कि तू अभी सुधर जा करके, और शायद अभी सुधर भी जाएगी। क्या करीना?
बिल्कुल सर।
अभी एक भी लेक्चर बंक नहीं मार सकते हम लोग, कैसे एक आध लेक्चर भी क्यों अपने को, क्यों हर बार पे ये 3-4 बार हुआ, एक आध बार होता है तो मैं समझ लेता हूँ। और ये बाक, बाकी लोग जो थे वो यहाँ पे थे और वो एकदम ऊपर जा रहे हैं अभी, जिनका कॉन्फिडेंस पहले नहीं था।
हाँ।
अभी रौनक रहेगा, ये कितना अच्छे से अभी ये लोग बताने लगे। Investment in FD 12% 50,000 after 6 months. चलो जाधव जी बताइए फटाफट। चलो दीप बता दे फटाफट बेटा।
सर आवाज नहीं आया सर, फिर से बताओ कौन से।
हाँ जी, Investment in FD.
Investment in FD.
चलो तू बाद में याद कर ले, नहीं आया वो साइड में लिख ले
Sorry sir.
सर मैं बताऊं,
अपना कॉन्फिडेंस। हाँ चलो बता दो बेटा फटाफट।
Bank FD account debit cash,
logic
bank FD personal account और cash credit what goes out real account.
Yes ठीक है। एंड लास्ट इज,
सर मैं बोलूं?
हाँ जी बोल दे बेटा दीप।
Depreciation account and furniture account, depreciation nominal, furniture real, uh, deb- uh, debit all expenses and uh, credit what goes out, furniture account debit to um, uh, a depreciation account debit to furniture.
उल्टा बोला बेटा दीप, एग्जैक्टली उल्टा बोला है।
Sir, uh, फिर से बताता हूँ। Depreciation account debit to furniture account, depreciation nominal account debit all expenses and furniture real account.
हाँ तो expense है या लॉस है बेटा ये
Loss.
Loss है, लॉस।
भूल गया। Depreciation is not expense, depreciation is a loss and credit what goes out.
हाँ sir, loss क्रेडिट और।
हाँ वो बराबर है, ठीक है। अभी भी थोड़ा ये गलती नहीं होनी चाहिए बोलते टाइम, एकदम फ्लो फ्लॉलेस बोलना चाहिए बेटा एकदम। ये लोग कैसे बोल रहे हैं, थोड़ा सा दीप और आ जाएगा, 5-6 दिन में वो भी आ जाएगा। ओके वेरी गुड। उसके बाद देखो इन्होंने सभी एंट्रीज को ऐसा लिखा हुआ है और आज मैंने एंट्रीज का वापस से revision लिया और ये revision हर लेक्चर में होता रहेगा, बट तो आप लोग वापस वापस ये बोलते रहना। सो ये देखो ये इलस्ट्रेशन 1 इसने लिखा हुआ है। इलस्ट्रेशन 1 में गलती क्या हुई है ये मैं आपको बोलता हूँ। इलस्ट्रेशन 1 में गलती क्या हुई है, नहीं उसने पेज नंबर भी डाला हुआ है 2.9। और आपने क्रॉस रेफरेंस विधि डाला है कि आपके मॉड्यूल के ऊपर ये कौन सा पेज था करके, मॉड्यूल के ऊपर आपको लिखना है पेज नंबर 3। क्रॉस रेफरेंस डाला है आपने?
हाँ सर। अ, नहीं सर, वो मैंने दो बुक बनाई थी ना, तो मैंने उसमें लिखा नहीं था, पर ये वाली बुक से अभी मैं लिख लूंगी इसमें, बुक में।
नहीं नहीं, क्रॉस रेफरेंस मतलब स्टडी मैट में, स्टडी मैट में डाला है क्या कि इस, हाँ तो जल्दी जल्दी लिख लो स्टडी मैट में फटाफट।
हाँ, स्टडी मटेरियल में लिखना बाकी है सर। Okay sir.
इलस्ट्रेशन 3 भी लिखा हुआ है, इलस्ट्रेशन 4 भी लिखा हुआ है बहुत बढ़िया तरीके से। ये 5 भी है, उसके बाद सिक्स के टाइप्स ऑफ अकाउंट्स भी है, बहुत अच्छे से सब कुछ लिखा हुआ है। अभी इसका फायदा उसको लास्ट में बहुत होने वाला है। सात नंबर विथ नरेशन लिखा हुआ है। यस, हर चीज हो सकता है तो मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में आज के लेक्चर में ये डाल दूंगा। विधि जी मुझे याद करना, आपके नोटबुक के सिर्फ इतने पेजेस में डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा करके, ओके, ताकि जो भी बच्चा बाद में देखेगा तो आपको ये नोट्स हमारे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन लिंक से।
ठीक है सर।
और इनका हैंडराइटिंग ठीक है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ देखो हैंडराइटिंग बहुत बढ़िया है करके, पर it's a readable handwriting. और यही एग्जाम में आपको एक्सपेक्टेड है कि सामने वाले को आप बता दीजिए कि आपका हैंडराइटिंग भले बहुत अच्छा ना हो, पर आपका प्रेजेंटेशन देखो कितना मैटर करता है। जैसे कि इन्होंने रफ बैलेंस शीट लिखी हुई है, वर्टिकल लाइंस ड्रॉ की हुई है, तो ये एग्जाम में यही चीज़ें सेम करना कि आपका हैंडराइटिंग बहुत बढ़िया ना हो। अभी इसमें से देखो हमारे क्ला-, अभी जूम पे तीस चालीस बच्चे से होंगे तो उसमें से भी सबकी हैंडराइटिंग बेस्ट होगी ये जरूरी नहीं है, पर याद रखो कि ये नोटबुक में आपको मेंटेन करना होगा तो इसको अच्छे से आपको लिखना पड़ेगा। आपका रीडेबल हैंडराइटिंग भी प्रेजेंटेबल आप कैसे कर सकते हो उसको ध्यान में रखना, ओके। जैसे बीच में एक लाइन छोड़ा हुआ है, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती है, ओके, आपका पेपर रीड करने के लिए। और देखो हर एक का हैंडराइटिंग बहुत अच्छा होगा जरूरी नहीं है, कोई लोगों का हैंडराइटिंग बहुत ही बढ़िया रहता है पर वो, वो एक से दो मार्क वो एक्सपेक्ट ही कर सकते हैं कि आपको ज़्यादा ही मिलेगा, कोई, कोई भी इंप्रेस तो हैंडराइटिंग की वजह से ही होगा, पर जब आपका आंसर प्रेजेंटेबल होता है तो आपको हैंडराइटिंग अच्छा नहीं रहेगा तो वो भी मार्क्स काउंट होते हैं, ओके। चलिए, so apart from that today we are going to see a new chapter. हम लोग जिसको बोलेंगे, आज हम लोग सीखने वाले हैं लेजर के कुछ प्रोफॉर्मास। आज हम लोग सीखेंगे लेजर के कुछ प्रोफॉर्मास जो आपको हंड्रेड पेजेस के बुक में लिखने हैं। ये कहाँ पे लिखने हैं तो हंड्रेड पेजेस के बुक में लिखने हैं आपको। सो जल्दी से इसको ध्यान देके बेटा समझ लीजिए पूरा का पूरा। देखिए आज का सेशन शुरू करने के पहले आज हम लोग जर्नल के आगे जा रहे हैं। जर्नल ये recording of transactions of every entry होता है। जर्नल ये recording of transactions of every entry, मतलब हम लोग जैसे मेरे पास बिल आता है बेटा, मैं क्या करता हूँ रोज मेरी फाइल लेके बैठता हूँ। अभी दिन भर में, दिन भर में क्या होता है, मेरे पास एक रिपोर्ट आता है। रिपोर्ट आने के बाद मतलब आपको एक मैं जेन्युइनली बताता हूँ कि एक रिपोर्ट मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ जो रियल लाइफ में हमारे पास भी आता है। सो, अभी देखो मैं हर बिजनेस में, हर बिजनेस में जाके मैं खुद तो, अ, ये नहीं कर सकता हूँ कि प्रॉपर सिस्टम लगाना यही मेरा काम रहेगा। अभी एक सिस्टम हमने लगाया हुआ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को भी रियल लाइफ एग्जांपल्स में बताता रहता हूँ तो वो आपको समझ में आते हैं कि हाँ सर हमें क्या समझ में आता है क्या नहीं आता है। कुछ बिल्स के पहले अभी देखिए ये हमारा एक रिपोर्ट है। अच्छा रियल लाइफ देखना है ना अंश आपको, क्या नहीं देखना है?
बिल्कुल सर देखना है।
देखिए बेटा खुद की चीजें को एक्सप्लेन करना तो उससे ही बेटा क्या होता है फायदा बच्चों को समझने के लिए होता है कि आप लोगों को भी दिन भर में क्या होता है क्या नहीं होता है ये समझ में आए इससे। यस चेक करो, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। देखो ये हमारी एक सेल्स समरी है। अभी मैं तो रोज जाके ये बना नहीं सकता हूँ क्योंकि मैं तो बेटा हम लोग ओनर रहेंगे तो हम लोग इसके लिए किसी को रखते हैं। अब ये सेल्स समरी, ये अभी कल की समरी है, एज्यूम करो कि आप देखो 11/2/2024, यहाँ पे देखो रिलैक्स प्योर वेज, तो ये हमारा रिपोर्ट है। Relax pure veg is a franchise, जिनकी फ्रेंचाइजी हमने ली है। और नंदा दीप फूड्स, नंदा दीप फूड्स ये हमारा, अ, जो पार्टनरशिप फर्म है उसका नाम है नंदा दीप फूड्स। ये नंदा मेरे फ्रेंड के मम्मी का नाम है, दीप ये मेरे पापा का नाम था, तो दोनों फूड ये हमने एक साथ करके नंदा दीप फूड ये हमने एक एंटिटी बनाया। नंदादीप फूड के अंडर हमारा जीएसटी का नंबर रहेगा और रिलैक्स ये इसके लिए लिखना पड़ता है कि ये फ्रेंचाइजी है जिनके भी जिनसे हमने फ्रेंचाइजी लिया हुआ है। तो ये सेल्स रिकंसिलिएशन, अभी ये सेल्स रिकंसिलिएशन मतलब ये एंट्रीज अभी हमें मारनी पड़ेगी। तो देखो कल हमने कितना कैश कलेक्ट किया होगा, ये कार्ड का है, यूपीआई, यूपीआई मतलब आप लोग पेटीएम वगैरह जिससे करते हो, जोमेटो की ऑर्डर कितनी गई थी, स्विगी की ऑर्डर कितनी गई थी, अदर्स, अदर्स मतलब कल अभी मेरे साइड से मैडम मेरी मम्मी ने कल कोल्ड ड्रिंक पिया रहेगा शाम को बैठ के, या स्टाफ ने कल पाव भाजी खाई रहेगी, तो उसकी केओटी, केओटी मारने के बाद ये 357 का संकेत सर लिखा हुआ है, तो ये भी मैं लिखता हूँ कि हम लोगों ने भी खाया होगा तो भी आपको ये लिखना है हमारे रिपोर्ट में। हालांकि ये ड्रॉइंग्स है, संकेत सर ये ड्रॉइंग्स दिखेगा और बाकी का मेरा इनकम दिखेगा, एकदम सिंपल है। और ये हमारी सेल की समरी हुई। और कल का ये ओपनिंग बैलेंस कितना था, कैश रिसीट्स, फिर ओपनिंग बैलेंस के बाद हमारे कैश में कितने रिसीट्स आए, टोटल रिसीट्स कितने, और हमें टिप कितनी देनी पड़ी, ये भी हम लोग इतना डिटेल में रिपोर्ट लिखते हैं। अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अभी ये चीज़ें हमारे खर्चे क्या क्या है। अभी आईसीआई एक्सपेंसेस मतलब हमारे पास एक इंस्टीट्यूट का, अ, जेएमसीएस ओरिएंटेशन का एक, अ, ऑर्डर है कि जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि ये इंस्टीट्यूट को ये सब मटेरियल भी प्रो-, मतलब खाना प्रोवाइड करते हैं, तो वो अभी कॉन्टैक्ट की वजह से थोड़ा बहुत और क्वालिटी अच्छा होने की वजह से इंस्टीट्यूट ने हमें दिया हुआ है। अभी उसके बाद किसको क्या क्या पेमेंट किया है, अभी इसके सब वाउचर्स मेरे पास रहेंगे। एडवांस सैलरी हमने दिया या स्टाफ आउटी हमने दिया, तो ओवर टाइम दिया, या बाकी हमने क्या क्या खर्चे किए, ये सब आपको ऊपर ये लिस्ट में वाउचर्स मिलेंगे। तो ये पेमेंट्स है। अभी ये पेमेंट्स जो है उसके हमें क्या करने पड़ते हैं कि रोज के रोज ये समरी नहीं बनाया तो मैं उनको, ये कैश बुक है, सिंपल लैंग्वेज में ये क्या है तो ये कैश बुक है, और ये सबकी एंट्री मेरा एक बंदा अलग से करता है, वो वहाँ पे तीन घंटे बैठता है और वो सभी एंट्रीज को टैली में करता है। और ये तरीके से किया तो बेटा मेरा नेट प्रॉफिट और नेट लॉस मुझे समझ में आएगा, नहीं तो बिजनेस के बेटा धज्जियाँ उड़ जाएँगे, कुछ समझ में नहीं आएगा। आया समझ में? तो ये रियल लाइफ एग्जाम्पल है जहाँ पे आपको ये हम लोग जो सीख रहे हैं उसको इंप्लीमेंट करना है। ये इंप्लीमेंट करने के लिए भी मैं आपको ये सिखाता रहता हूँ। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अभी जब इन्वेंट्री होती है, इन्वेंट्री का कंट्रोल कैसे करता है इसका भी रिपोर्ट मैं एक बार आपको बताऊँगा, डोंट वरी। तो वो चीजों की वजह से क्या होगा बेटा, आपके दिमाग में ये सब कुछ रियल लाइफ के हिसाब से you can correlate. Yes, any doubt अंश? देखो बेटा अभी ये रिपोर्ट आने के बाद सपोज मैं बिजनेसमैन हूँ पर मैं ये रखता नहीं हूँ, तो ये रखता नहीं हूँ तो क्या होगा, मुझे समझ में आएगा मेरा रोज का सेल्स कितना हुआ बेटा?
No sir, सिस्टमेटिक रिकवरी बहुत जरूरी है।
तो एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मैंने ये सिस्टम लगाना चाहिए।
Yes sir, yes sir,
हाँ जी, और ये सिस्टम कितना अच्छे से लिखा हुआ है, you can check कि ये देखा कि आपने ये, मैंने सिर्फ ये रिपोर्ट देखा डेली रिपोर्ट, तो भी मुझे समझ में आ जाएगा कि मेरा रोज का सेल्स कितना हो रहा है करके।
yes sir,
okay, सो ये चीजें हमें सिखाती है accounting. आया समझ में? अभी जर्नल एंट्रीज क्या होती है? जर्नल एंट्रीज में ये जो मैंने कैश पेमेंट किए उसके वाउचर्स मारे रहेंगे। ओके, वाउचर्स रहेंगे इसके, इसके खर्चों की लिस्ट रहेगी। और जो इनकम हुआ है, अभी देखो बेटा हम लोग कैश में कलेक्ट करने वाले लोग हैं, तो किसी को आप होटल में जाने के बाद सब लोग आपको सिर्फ बिल जो देते हैं, छोटा सा वो जो बिल कट करके देंगे, तो ये बिल जो है वो हमारा सेल्स का इनवॉइस होगा, तो वो भी नंबरिंग के हिसाब से रहेगा। से यस और नो। और डेली हम लोग क्या करेंगे, अभी एक एक कस्टमर की सेल्स की एंट्री मारना पॉसिबल है क्या बेटा?
yes sir,
एक एक कस्टमर की सेल्स की एंट्री हम लोग मार ही नहीं सकते, तो दिन भर में नहीं तो 500 एंट्रीज पड़ेगी। तो हम लोग क्या करते हैं, at the end of the day जितनी एंट्री होती है अमाउंट की टोटल ली जाएगी, और वो अमाउंट की टोटल अभी हम लोग कल क्या करेंगे, जोमेटो से इतना आया, कैश से इतना आया, कार्ड से इतना आया, स्विगी से इतना आया, और ड्रॉइंग्स में कितना, तो ये एंट्री हम लोग डायरेक्टली कर लेंगे। आया समझ में? अरे हाँ या ना बोलो जल्दी से।
yes sir.
ये सर ये
हाँ सर।
यस,
सर ये प्लस 48 माइनस 48 क्या है?
Yes sir.
क्या बेटा?
तो ये प्लस 48 एंड ये माइनस 48 ये क्या है?
वो अभी कैसा होता है, माइनस फोर्टी एट और प्लस फोर्टी एट, कभी कभी क्या होता है कैश में वो एंट्री अठारह हजार एक सौ चालीस, अठारह हजार नाइन्टी टू ये दिख रहा है, और बाद में होता है क्या समझ में आता है कि भाई पेटीएम में हमने वो मारा था।
कैश और
फॉर एग्जाम्पल एक सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ अभी। फॉर एग्जाम्पल अभी ये देखो, ये तो ये बिजनेस का हुआ, अभी हमारा बंदा, अभी ये तो ठीक है, ये अभी बिजनेस के इसमें इधर एक अकाउंटेंट मैंने सेपरेटली रखा हुआ है। देखो बिजनेस टू बिजनेस कैसे मैटर करता है, चेक करना है आपको कि ये एग्जैक्टली क्या होता है। अब ये फोर्टी एट फोर्टी एट क्या है, अभी सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, दूसरा एक एग्जांपल देता हूं आप लोगों को एक दूसरे बिजनेस का। <coughs> ये तुझे ध्यान में आएगा। गुड क्वेश्चन बेटा, गुड ऑब्जर्वेशन।
अभी देख बेटा, जहां पे मेरा अकाउंटेंट नहीं है, एक, एक बिजनेस में जहां पे अकाउंटेंट नहीं है, फिर भी मैंने वहां पे कंट्रोल कैसे रखा हुआ है, that you have to check. Okay, एक अच्छा समझने की कोशिश कीजिए कि जहां पे मेरा अकाउंटेंट नहीं है, फिर भी जो बंदे वहां पे accounting नहीं कर रहे, पर <coughs> अभी ये बंदे का बेटा नॉलेज टेंथ स्टैंडर्ड का भी नहीं है, because ये लोगों का काम, ये अभी ये दूसरा बिजनेस है जहां पे तुम लोग देख सकते हो, ये कौन सा बिजनेस होगा बेटा ये, चलो ये क्या है, छोटू, समीर, शाहिद एंड मुन्ना, और ये क्या लग रहा है, ये क्या बिजनेस होगा? एनीवन, एनी गेस?
चाय चाय नाश्ता सर।
क्या
चाय नाश्ता।
नहीं बेटा, चाय नाश्ते के फिर नाम क्यों लिखूंगा मैं?
Sir grocery.
Salary.
नहीं बेटा, सलून का बिजनेस है ये, सैलून का बिजनेस है।
General store.
सो मेंस पार्लर है बेटा एक, जहाँ पे मैंने इन्वेस्ट किया हुआ है, मेरी जगह थी, मुझे आया ध्यान में कि भाई यहाँ पे पैसा मिल सकता है, तो मैंने वहाँ पे भी इन्वेस्ट किया। तो ये एक सैलून का बिजनेस है बेटा, कोई भी बिजनेस छोटा या बड़ा नहीं होता, ये लोग बहुत मेहनती है और इनका महीने का सैलरी अच्छा खासा है, मतलब सैलरी नहीं है, they are on percentage basis. तो ये बच्चों ने भी बेटा कल काम किया है। अभी देखो ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, तो ये, ये तो पढ़े लिखे भी नहीं है, ये पढ़े लिखे भी नहीं है, फिर भी इनका बिजनेस का एक तरीका मैंने कैसे किया हुआ, क्योंकि यहाँ पे मैं अकाउंटेंट रख सकता हूँ क्या, बताओ मुझे। यहाँ पे जाके कोई अकाउंटेंट बैठा हुआ है और ये मेंस पार्लर में accounting कर रहा है, अभी ये बराबर लग रहा है कि आपको कि इसमें रखने की जरूरत है क्या, अननेसेसरी पंद्रह एक हजार रुपए देने की जरूरत है क्या उसको? सही है और नो, रखना है क्या?
No sir.
नहीं।
नहीं सर।
अभी ये मैं रख ही नहीं पाऊंगा क्योंकि जरूरत ही नहीं है। क्या वो दिन भर क्या करेगा, सिर्फ बैठ के वहां पे एंट्री करेगा। भाई इनको मैंने ट्रेन कर दिया, प्रॉपरली ट्रेन कर दिया, आपको कुछ नहीं करना है। उनको मैंने क्या बोला, सब हिसाब में रखूंगा आपका, don't worry, at the month month end पे आपको पूरा का पूरा पेमेंट मिल जाएगा। तो वो समरी भी मैं आपको बताऊंगा। पर यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जर्नल एंट्री तो ये लोग नहीं कर सकते, तो इनको क्या बोलता हूँ, आप जब भी कुछ करते हो, आप काम करते हो, तो अभी फॉर एग्जाम्पल ये छोटू ने एक सौ अस्सी रुपए का काम किया, पर उसकी क्या डैश दिख रहा है, डैश का मीनिंग क्या होगा कि इसका पेमेंट जो है ना वो कैश में आया हुआ है, उसका पेमेंट किस में आया हुआ है, कैश में आया हुआ है, हंड्रेड रुपीज, इसके आगे भी डैश दिख रहा है, तो ये पेमेंट भी कैसे आया हुआ है बेटा, ये भी कैश में आया हुआ है, पर सत्तर रुपया पी लिखा हुआ है, पी मतलब क्या होगा,
ऑनलाइन।
ये पेटीएम से आया हुआ है, क्योंकि वहां पे मैंने मशीन लगाया हुआ है जो बचता रहेगा और मैक्सिमम लोग यूपीआई कल पेमेंट करेंगे, तो ये सत्तर रुपया उसका पे-, पेटीएम से आया हुआ है, वन एटी ये पेटीएम से आया है और बीस उसका टीप है, वो आगे बीस रुपए लिख देता है, तो टिप में मैं शेयरिंग नहीं करूंगा, टिप उसका खुद का अमाउंट रहेगा और बीस रुपए वो साइड में लिख देगा कि एक सौ अस्सी प्लस बीस, बीस रुपए उसका पेटीएम का है। आया समझ में आपको?
हाँ सर।
हाँ जी, और ये, ये डे एंड पे मैं इसकी एक टोटल लूंगा। डे एंड पे क्या करूंगा, टोटल लूंगा 3830 4850 4270 3720। और ये जो है ना इसका रिपोर्ट, फिर ये बंदा इसका टोटल लेके 170 150 उनकी कुछ वहां से उठाए रहेंगे ये पैसे या नहीं, ये 170 150 230 100 रुपीज क्या रहेगा, तो ये मटेरियल जो कट किया। कब अभी ये लोग क्या करते हैं बेटा, ये लोग सपोज अभी फॉर एग्जांपल, अ, कलर है, कलर में क्या होगा, कलर में बेटा वो शेयरिंग में नहीं रहेगा क्योंकि कलर तो मटेरियल कॉस्ट है, तो मटेरियल कॉस्ट हमें माइनस करनी पड़ती है। मटेरियल कॉस्ट जो होती है वो हम लोग माइनस करेंगे और बाकी का अमाउंट हम लोग शेयर करेंगे। आया समझ में? सो 170 रुपीज ये छोटू का कटा है, 150 मुन्ना का कटा है, शाहिद का कटा है, 230 100 रुपीज समीर का कटा है। तो ये जो चीजें हैं ये उनके मटेरियल कॉस्ट है। और ये जाके लास्ट में क्या दिया हुआ है, तो ये लास्ट में जाके 3660 4700 ये उनका दिन भर का कमाई है कल के दिन का। और उसके बाद शेयरिंग हम लोग एट द एंड एक पूरा रिपोर्ट तैयार करेंगे और वो रिपोर्ट में 50-50% या 45-65, 45-55% जो भी हमारा शेयरिंग डिसाइड हुआ है तो वो एंड में जाके हम लोग रिपोर्ट करेंगे। तो ये संडे का रिपोर्ट। अभी इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, फिर संडे के बाद वो एक, एक हमें एक समरी भेजता है। समरी वो एंड में कैसा मैंने ये सिस्टम लगा के रखा है कि फॉर एग्जाम्पल कि उसको एक समरी <clears throat> भेजना है मुझे, आ, वो समरी भी मैं बताता हूं आपको। तो ये सिस्टम बेटा अभी देखो जिसकी जितनी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग है उसके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, उसके हिसाब से मैं बिजनेस का मॉडल सेट करके देता हूं। अभी मुझे बताओ, मैंने उधर उसको टैबलेट दिए या सेल्स की एंट्री करने के लिए कुछ दिया तो उनको आएगा क्या बेटा समझ में? ये सब टेंथ स्टैंडर्ड भी नहीं हुए हैं, पर ये लिखना तो उनको समझ में आता है। से यस और नो?
Yes sir.
हाँ जी। और इस तरीके से मैं उनको क्या करता हूँ, ये बिजनेस का मॉडल हम लोग रन करते हैं। अभी लास्ट में उसको क्या करना है ये भी मैं बताता हूँ। लास्ट में ये बंदे को, मतलब इसमें से जो थोड़ा सा स्मार्ट बंदा है वो मुझे, हम लोग क्या करते हैं, तो ये मेरे पेटीएम पे आए हुए पैसे, ये देखिए यहाँ पे, ये देखो लास्ट में जाके टुडे मॉर्निंग में 1 बजे ये बंदे ने रिपोर्ट दिया। बेटा कितने हार्डवर्कर लोग हैं देखिए, बारह बजकर इक्यावन मिनट पे ये बंदे ने दुकान बंद किया, उसके बाद सब समरी बनाया और ये समरी बनाने के बाद उसने कल का धंधा जो है वो कितने का हुआ, पेटीएम कितना हुआ और कैश कितना हुआ, ये चीज यहाँ पे उसने मुझे लिख के भेजा है। Okay, so you can check कि ये बंदे जैसे accounting, ये इनका मा-, ये नहीं है, पर फिर भी इनके accounting से मैं मेरा accounting करूंगा और ये accounting करने के लिए मुझे जो इनपुट लगेंगे ये मैं इनसे ही ले रहा हूं। जो टेंथ स्टैंडर्ड के भी बंदे नहीं है वो पूरा का पूरा मुझे टोटल बताते हैं, पेटीएम बताते हैं और कैश बताते हैं। आया रियल लाइफ में क्या होता है समझ में?
Yes, sir.
Yes, और ये चीजें जानना जरूरी है। और हम लोग क्या करते हैं, सर हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत बड़ी कुछ चीजें कर रहे हैं, कुछ नहीं बेटा, तुम्हारे को ऐसा लग रहा है, देखो सिस्टम लगाना ये हमारा काम है as a chartered accountant. Real life में ऐसा जरूरी नहीं है जो लेवल का आदमी, अभी देखो रिलैक्स का रिपोर्ट कितना सुपर्ब बना हुआ है, पर ये रिपोर्ट भी हम लोग बोलेंगे क्या कि बहुत खराब बना हुआ है। अभी इसमें गलती क्या होती है, अभी इसमें गलती क्या होती है ये भी मैं बताता हूँ। एक तो ये लोग कभी-कभी लिखना भूल जाते हैं, लिखना भूल जाते हैं, तो लिखना भूल गए तो क्या होगा, मेरी गलती होगी क्या? ये पैसा तो मुझे मिलेगा at the end cash count करके पैसा मुझे मिलेगा, पर गलती किसका होगा, ये लोगों का गलती होगा। आ रहा है समझ में मैं क्या बोल रहा हूँ?
Yes sir.
और वो कैश तो मेरे पास आ जाएगा, तो गलती तुमने किया तो तुम्हें उसमें शेयर नहीं मिलेगा। फर्स्ट थिंग, कैश तो मेरे पास पड़ा हुआ रहेगा, बराबर है। दूसरी गलती क्या होगी, पेटीएम को और कैश को पी और सी लिखना भूल जाते हैं, इंसान है बेटा। तो एट द एंड हम लोग दोनों का टोटल मैच कर लेते हैं, मतलब ये टोटल मैच करेंगे। हो सकता है कि मेरे पास फिर मैं, मैंने उनको इंटरनल कंट्रोल नहीं दिया, पेटीएम का रिपोर्ट सिर्फ मेरे पास आता है, मैंने उनको बताता ही नहीं कि पेटीएम, वो लोग मुझे बताएँगे कि पेटीएम कितना टोटल हुआ, और फिर मैं उनको पेटीएम वो सेम आया क्या नहीं आया ये मैं चेक करके बताता हूँ, उतना अमाउंट नहीं रहेगा तो गलती उनके साइड से हो गया। फिर हम लोग इंटरनली अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं कि हाँ भाई ठीक है, हो सकता है पी लिखा है और पेटीएम नहीं आया, वो कैश में आया, ऐसा हो सकता है, ह्यूमन एरर है वो, उसमें मैं गलती नहीं रोक सकता हूँ। अभी इसके लिए आप लोग मुझे कुछ प्रस्ताव दे सकते हो, दो दिन सोचे इसके ऊपर कि ये गलती के लिए मैं क्या करूँ, पर मुझे तो ये कुछ सॉल्यूशन मिला नहीं कि पी लिखना वो लोगों का रह गया या सी लिखना रह गया, मतलब सी नहीं पेंडिंग रखना, अ, पेटीएम लिखा या डैश लिखा, तो डैश लिखा तो वो कैश में है, पर गलती से कभी-कभी, अ, पेटीएम के सामने भी वो लोग डैश लिख देते काम के चक्कर में, तो वो गलती हम लोग भी नहीं रोक सकते, that is a human error, जो लास्ट में मुझे टोटल के वजह से समझ में आता है। टोटल उसको भी ध्यान में आ जाता है कि भाई कैश गल्ले में ज्यादा है और पेटीएम क-, अलग दिखेगा, तो ये उसको टोटल लेते टाइम ही समझ में आ जाता है। वो उसके पास कैश का कंट्रोल है, क्योंकि उसके पास कैश का कंट्रोल है। पर गलती कब होगी, सपोज कोई एम्प्लॉय वहाँ से कैश में से चोरी करेगा, भरोसा रखता हूँ और सौ पाँच सौ रुपए के लिए मटेरियलिटी के लिए देखता भी नहीं हूँ, हो भी गया किसी ने चाय पानी के लिए या उनके बेटा गुटखा के लिए पैसा लिया होगा तो वो पैसा मैं मायने भी नहीं रखता हूँ, ठीक है पचास सौ रुपया, क्योंकि आज मैं नहीं होते हुए ये सब बिजनेसेस ये लोग कर रहे हैं। ये एक साइड का सैलून का हुआ, एक दूसरे साइड का सैलून का भी रिपोर्ट सेम आता है जो जस्ट ओपन किया है, जिसका अमाउंट थोड़ा सा इससे छोटा रहेगा, वो तेरह चौदह हजार पे रहेगा, पर वो लोग भी ऐसा ही रिपोर्ट प्रेजेंट करके देते हैं। और ये सिस्टम मैंने लगा के रखा हुआ है, तो मैं नहीं भी रहूँगा, मैं इधर बैठा हूँ, मैं दिन भर, क्योंकि पैशन तो क्लास लेना ही है, तो अल्टीमेटली पर ये लोग क्या करते हैं, ये मैंने बिजनेस मॉडल डेवलप करके रखे हुए हैं, और ये बिजनेस मॉडल से क्या होता है, ये डेली रिपोर्ट्स, तो मैं बिजनेस में नहीं जाता हूँ, पर मेरा इंटरनल कंट्रोल इतना स्ट्रांग होना चाहिए, तो मैं यहाँ बैठ के भी पूरे इसको एक्सेस करता रहूँ। आया समझ में बेटा? तो ये क्यों है, क्योंकि ये मेरा बेसिक्स बहुत स्ट्रांग है अकाउंट्स का।
तो अकाउंट्स का बेसिक स्ट्रांग है तो मैं सिस्टम डेवलप कर सकता हूँ। और ये सिस्टम डेवलप करना, ये भी चीजें आपको करनी है, आप क्लाइंट के लिए करने वाले हो। अपने बिजनेस में अभी वो लोग तो नहीं कर पाते, इसलिए तो चार्टर्ड अकाउंटेंट का सलाह लेने आते हैं या मशवरा लेना आते हैं कि भाई आप बताओ कि क्या करना है, कि chartered accountant as a chartered accountant आप बताइए कि हमें कैसे हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स लिखने हैं। और ये रिपोर्ट्स हमें उनको अलग-अलग लेवल से, हर धंधे के अपने अपने रिकॉर्ड्स होंगे। जरूरी नहीं है कि एकदम सिस्टमेटिक रिकॉर्ड ही आपके धंधे में आएगा, क्योंकि वैसे इनपुट ही नहीं है भाई आपके, वैसे इनपुट ही नहीं है तो मैं कहाँ वहां पे मुझे एक सिंपली लॉजिक बताओ कि वहां पे मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या अकाउंटेंट बिठाऊंगा क्या सैलॉन में कि जाके ए अकाउंटेंट तू जब जा बैठ के वहां पे, मैं उसको सैलरी कैसे अफोर्ड कर पाऊंगा, आप सोचिए। तो इससे अच्छा क्या है, जो भी टेंथ स्टैंडर्ड का बंदा है उसको मैं एक जिम्मेदारी दूं और उसका एक अलग से दो तीन हजार महीने का दे दूं, तो वो उसके लिए ज्यादा फायदेमंद होगा। आया समझ में बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, I hope real life से आप कनेक्ट कर पा रहे हो। अकाउंट इज एन आर्ट, ये लैंग्वेज भी आपको समझ में आया होगा। आर्ट हर बिजनेस में जरूरी है, हर बिजनेस में सेम accounting का प्रोसेस होगा। यस अंश, कंक्लूजन में बता बेटा।
यस सर, मतलब आर्ट्स जरूरी है क्योंकि इससे हम अ, अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से।
हर बिजनेस में तुम्हारा, मेरा क्वेश्चन क्या है, हर बिजनेस में तुम्हारी सिस्टम सेम रहेगी या डिफरेंट डिफरेंट रहेगी?
सर डिफरेंट रहेगी सर.
ओके, और आपको जैसे वहां के लोग हैं उस हिसाब से आपको सिस्टम बिठाना पड़ेगा in real life also.
Yes yes sir.
Okay, entry वही होगा, मैं अभी इसमें भी एंट्री वही होने वाला है, कैश टू, हाँ अभी जिसने बोला था 48 48 का डिफरेंस क्यों आया, तो कभी-कभी पेटीएम कैश में लिखा जाता है और कैश पेटीएम में लिखा जाता है, समझा बेटा?
Yes sir.
Yes, I hope you enjoyed कि एक रियल लाइफ में क्या होता है। अभी ये चीजें मैं पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ऐसा एकदम से नहीं बता सकता हूँ, फिर भी मुझे भरोसा है कि आपको समझने के लिए ये चीजें हमें कोई भी अपने बिजनेस के तुरंत ऐसे ये नहीं ओपन कर देगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है, बट you should know कि कैसे रियल लाइफ में accounting होता है। और कोई भी accounting क्लाइंट का बताने से अच्छा है कि मैं सेल्फ accounting आपको बताऊंगा तो वो ज्यादा अच्छा होगा। ओके, क्योंकि क्लाइंट के बुक्स कभी भी बेटा किसी के साथ शेयर मत करना। ओके, एक
हाँ सर। Okay sir.
Okay sir.
यस, हाँ जी बेटा बोलिए।
Sir, I have a doubt sir. जैसे कि आप अ, जब पेमेंट लेते हैं तब आप इनवॉइस क्यों जनरेट नहीं करते हैं?
किसमें?
लाइक like, कोई भी, जैसे कि आपने जो सैलून का बिजनेस अभी शो किया है।
सैलून का कैसे पेमेंट में उनको, अभी आप मुझे बताइए वहां पे कोई अकाउंटेंट नहीं है जो एंट्री मार के देगा। अभी आप भी चाय पीने जाओगे तो कोई आपको वहां पे, अभी देखो बिजनेस के बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है ना। अभी एकदम पॉश सैलून में जा रहे हो यूनिसेक्स है जहाँ पे हजार दो हजार तीन हजार रुपए का बिलिंग बनता है, ये लोगों का बिलिंग बनता है सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये दाढ़ी कटिंग का बिलिंग, क्योंकि हमारा मेन पार्लर है, नॉट लेडीज पार्लर। अभी लेडीज में जाते हो तो पैसा बहुत है, उसमें मैं जाना भी चाहता हूँ, पर मुझे अच्छे एम्प्लॉयज नहीं मिल रहे वहां पे, क्योंकि मुझे पता है एक लेडी का जब काम करोगे तो उधर देखो मैं तो नहीं कर सकता हूँ, तो मुझे तो किसी के भरोसे पे ही करना पड़ेगा बासवती जी। और मुझे बताओ सौ डेढ़ सौ रुपए का कोई बिलिंग देगा क्या?
जी।
आप चाय पीने जाते हो तो कोई आपको इनवॉइस देगा क्या?
नहीं देखा।
हाँ, आप होटल में आओगे डेफिनेटली आपको इनवॉइस मिलेगा।
ओके सर।
आया, और होटल में मेरा जीएसटी नंबर है, क्योंकि वहां पे बीस लाख के ऊपर टर्नओवर होता है, बीस लाख का लिमिट होता है, बीस लाख के ऊपर तो गवर्नमेंट को ही मुझे इनवॉइस पे जीएसटी मुझे चार्ज करके देना पड़ता है।
ओके।
सैलून में बीस लाख का टर्नओवर जाता ही नहीं है साल भर में, और जाता भी रहेगा तो मैं क्यों बताऊं, वो मैं कैश में मैनेज कर लूंगा।
Okay sir.
अच्छा, ये बताने नहीं चाहिए ये चीजें, पर नहीं जाता है, बिलीव मी नहीं जाता है। तो वहां पे और ये आ, तो जो भी अमाउंट होगा तो आप लोग मुझे बताइए, तो वहां पे मैं इनवॉइस और ये कौन करेगा? accounting के लिए डेढ़ सौ दो सौ रुपए के लिए मैं अकाउंटेंट रखूंगा क्या?
नहीं सर, एक्सपेंस ज्यादा हो जाएगा।
समझे? हाँ जी, तो आपको वही समझना है कौन से क्लाइंट को क्या एडवाइस देना है।
Yes sir, got it sir.
अभी इस बार आपको मजा आया रहेगा कि हाँ भाई सर अभी मैं कनेक्ट कर पा रही हूँ।
हाँ sir.
Yes, very good. और हाँ जी बोलिए हर्षा।
Sir एक डाउट है सर। सर वो पीटी कैश एक्सपेंसेस है ना सर?
क्या?
वो पीटी कैश एक्सपेंसेस है ना सर, वो वाला सेवन वाला?
हाँ जी बेटा, हाँ हाँ, यस, चाय, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। तो वो चाय वगैरह जो रोज पीते हैं ना वो लोग, तो वो पेटी एक्सपेंसेस है। वेरी गुड बेटा, yes, now you can correlate everything.
यस। वो implicit System sir, implicit system follow करते ना sir?
Imprest system, yes बेटा।
Yes yes.
अभी वहां पे इंप्रेस्ट System नहीं होता है, वो कैश में से उठा लेते हैं, वहां पे मैं अलग से पेटी कैश नहीं देता उनको,
Okay. Okay sir.
<coughs> वो कैश गले में से उठा लेते हैं वो।
Okay sir.
Yes, enjoyed क्या बेटा आज हर्ष, सॉरी हर्षा, आज रियल लाइफ समझ में आया पूरा?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, तो कनेक्ट करो ये चीजों को कि रिपोर्ट कैसे बना था, जर्नल एंट्रीज कैसे होते रहेंगे, फिर लेजर्स कैसे बनेंगे, ये हमें रोज कनेक्ट करना चाहिए, ठीक है? तो येणार आहे का रे साडे दहाला?
Okay sir.
कॅन्सल झालंय, एक ही मिनिट, हा कॅन्सल झालंय। चलो बेटा, तो आज का लेक्चर आज हम लोग बेटा शुरू करते हैं आज का सेशन विथ चार प्रोफॉर्मा मैं आज सिखाऊंगा। सबसे पहला प्रोफॉर्मा, अभी देखो लेजर क्या है। लेजर मतलब देखो मैं आपको अब भी सिखाया कि डेली समरी, एक ही एंट्री में मैं निपटाऊँगा, एक ही एंट्री में निपटाऊँगा, और एक ही एंट्री के बाद एट द एंड मुझे साल भर की भी एक समरी लगेगी कि साल भर में मैंने कितना सेल किया, साल भर में मेरे कितने डेटर्स एक दिन पे आउटस्टैंडिंग है। अभी मुझे, मैं आके मैं क्या पूछूँगा, भाई मुझे आज क्रेडिटर्स का पैसा कितना देना है ये बता दो, क्रेडिटर्स का पैसा कितना देना है, आज के दिन पे मेरी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी कितनी बनती है। अभी गैस वाला रहेगा या सब्जी वाला रहेगा, रोज का सब्जी का पैसा मैं उसको नहीं देता हूं, मैं सात दिन के बाद उसको सेटलमेंट करता हूं। अभी सात दिन के बाद मैं सेटलमेंट करूँगा तो मुझे क्रेडिटर्स की एक लिस्ट आउटस्टैंडिंग मिलनी चाहिए। ये भी मैं रियल लाइफ में बताऊँगा आपके लिए एक बार भी, कि वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अभी नहीं है मेरे पास रिपोर्ट, कि ये रिपोर्ट जल-, जल्दी से मोबाइल पे जो आ गए वो रिपोर्ट मैंने बताए। ऐसे रिपोर्ट्स में मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि भाई आपको रियल एक लाइफ में कैसा होता है ये ध्यान में आ जाए। अभी फॉर एग्जाम्पल सब्जी, एकदम एग्जाम्पल देता हूँ, डेटर। अभी डेटर्स मेरे है ही नहीं। डेटर्स मतलब मेरे डेटर्स कौन होंगे? अभी मैं इस ये झंझट के वजह से बेटा मैंने ऐसे बिजनेस में एंटर किया कि डेटर ना हो बेटा। क्यों डेटर ना हो? वो वसूली करना इज वेरी डिफिकल्ट। आप आओ होटल में खाना खाओ, रिलेटिव्स आए तो कभी-कभी बेटा फोकट में भी देना पड़ता है। और जो सोसाइटी के लोग आते हैं, क्योंकि सोसाइटी के नीचे ही हमारा रेस्टोरेंट है, सो एक ये इसमें, तो वो लोग जब आते हैं तो उसमें से बेटा होते हैं कुछ लोग, हाँ सर भैया मैं बाद में दे दूँगा, चल संकेत का ही है, चलो बाद में दे देता हूँ। तो ऐसे है एक सात आठ लोग। तो हालाँकि वो भी, उनको भी हम लोग ऐसा स्ट्रिक्टली बोलते हैं, पर वो क्या एक लोग रहते ही है कि नहीं नहीं हम लोग बाद में पेमेंट करेंगे, एक महीने का एक साथ पेमेंट करेंगे। तो वो डेटर हार्डली सात आठ होंगे। और जो हमारे, अ, एक्सपर्ट लोग हैं जो उनसे कलेक्शन नहीं होता है, मैं दस बार उनको बोलता हूँ कि उनको भेजो रिमाइंडर्स कि आपका पेमेंट बाकी है, पर हमारे अकाउंटेंट लोग बेटा वो इतना, उनको भी कभी-कभी शर्म आती है कि कितनी बार मांगने का करके, और ये एकदम अलग लेवल के डेटर्स होते हैं, तो वो बैड डेट्स में ही जाने वाले हैं, मुझे भी पता है। ओके, पर समझ लो मेरे बिजनेस में डेटर्स है ही नहीं, एक आध दो डेटर्स रहेंगे। पर आप जब बड़े बिजनेसेस करते हो, अभी फॉर एग्जांपल मैं जिससे माल लेता हूँ उसको तो पता है ना संकेत सर अपना पैसा कभी डुबाएँगे नहीं, और रोज के रोज मैं सब्जी वाले को पेमेंट क्यों करूँ, तो सब्जी वाले के लिए मैं डेटर हूँ, सब्जी वाले के लिए मैं डेटर हूँ, या गैस वाला जो मुझे गैस प्रोवाइड कर रहा है उसके लिए, उसका भी बिलिंग मैं रोज नहीं करता हूँ, उसका भी बिलिंग मैं पाँच छह दिन में एक बार करूँगा। कुछ लोग हैं उनका बिलिंग तो मैं एक महीने के बाद करता हूँ, जैसे कि मैंने हेवी मटेरियल लेके आया तो एक बालाजी, आपको सबको ही पता है बालाजी का ग्रोसरी जो होगा, मैं उधर से माल लेके आऊँगा, उसको एक महीने के बाद मैं पेमेंट करता हूँ, तो वो भी उतना एज्यूम करता है। एक दीपक डेयरी करके है, तो दीपक डेयरी वाले का भी पेमेंट हमारा एक महीने के बाद होता है। सो ये जो डेटर्स है उनके लिए मैं डेटर रहूँगा, मेरे लिए तो क्रेडिटर है भाई, मेरे लिए मुझे तो पैसा देना है, पर उनके लिए वो क्या है, उनके लिए मैं डेटर हूँ और उनके लिए मैं एक एक महीना आउटस्टैंडिंग हूँ। आया समझ में? अभी डेटर उनके बुक्स में, उनके बुक्स में संकेत सर, उनके बुक्स में संकेत सर, तो डेटर अकाउंट मतलब डेटर अकाउंट है तो एसेट है, दिमाग में क्या रखने का, डेटर अकाउंट है तो एसेट है, एसेट तो डेबिट प्लस, एसेट होगा तो डेबिट प्लस, ये दिमाग में रखना है, एंड क्रेडिट माइनस। जब भी मैं, मैं, मैं उनको उनसे पैसा मिल जाएगा, अभी मैं किसी से फॉर एग्जांपल मैंने आपको, आपने मेरे पास पाव भाजी खाया, एक दस दिन लगातार खा रहे हो और पैसा नहीं दे रहे हो, पैसा नहीं दे रहे हो, तो आप मेरे डेटर हो। आया समझ में? आप मेरे डेटर हो, आपको मैंने माल बेचा और आपने मुझे पेमेंट किया नहीं, एकदम सर क्लियर है। तो सबसे पहले आपका इकतीस मार्च पिछले साल, अभी हमने पिछले साल का बैलेंस जो है वो हमने क्लोज किया और तुम्हारे से मुझे दस हजार रुपया लेना था। कितना लेना था? दस हजार रुपए की साल भर में आपने भाजी सब्जी खाया, सब्जी खाने के बाद आपने मुझे पैसा दिया नहीं। So to balance brought down, ये क्या होगा? टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ये मेरी शुरुआत होगी। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन ये मेरी शुरुआत होगी। एकदम इजीली समझ में आया सर, एकदम इजीली समझ में आया। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से शुरुआत हुआ, दिमाग में रखना है क्योंकि हर बंदा ये प्रोफॉर्मा बोलने वाला है, आज नहीं बोलेगा पर कल बोलेगा। आज तीन प्रोफॉर्मास देखेंगे आज के सेशन में, तीनों प्रोफॉर्मास और एक प्रोफॉर्मा आपको घर पे करना होगा। So debtor account to balance brought down होगा, एकदम सिंपल सा दिमाग में बैठ गया पिछले साल का डेबिट प्लस। सबसे पहले चीज दिमाग में क्या आनी चाहिए, डेटर मतलब debit plus credit minus, debit plus credit minus, क्योंकि ये एसेट है। डेटर मतलब किसी से पैसा मिलने वाला है, पैसा मिलने वाला है तो डेबिट प्लस होगा, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। मैंने जब उसको माल बेचा तो टू सेल्स आएगा। वो क्यों बढ़ेगा? वो क्यों बढ़ेगा? क्योंकि मैंने उधारी पे माल बेचा। सेल्स किस पे ऊपर होगा? उधारी, उधारी क्रेडिट। कैश सेल्स होगा तो डेटर आने वाला है क्या? नहीं आएगा, क्योंकि डेटर का सवाल ही नहीं आएगा। तो टू सेल्स, टू सेल्स किया तो उधारी पे ये बंदे का नाम आएगा। और जब बेटा वो पैसा देगा, जब वो पैसा देगा तो बेटा उसका बैलेंस कम होगा, माइनस होगा, माइनस होगा तो बाय कैश होगा। सब पूरा दिमाग में बैठ गया। उसने कलेक्शन, मैंने उससे पैसा लिया बाय कैश, आपने दस हजार में से आपको इस साल मैंने तीस हजार का माल बेचा, चालीस हजार रुपया, और अभी तक आपने मुझे थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज दे दिए, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज दे दिए। सो कैश अभी आपका पांच हजार ही बाकी है, आपका अभी पांच हजार भी बाकी है। पाव भाजी के केस में सेल्स रिटर्न कैसे होगा भाई? खा लिया और अभी रिटर्न करेंगे, सुबह रिटर्न करना पड़ेगा, चलो जोक्स अपार्ट। तो सेल्स रिटर्न जो है वो हमारा होगा नहीं, तो मेरे केस में नहीं होगा, पर बहुत से बिजनेस में रिटर्न हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मुझे सब्जी का क्वालिटी अच्छा नहीं आया, भाई लेके जा, माल लेके जा, मुझे नहीं अच्छा आया ये माल, कभी कभी ऐसी चीजें होगी, गैस लीकेज हो रहा है तो गैस लीकेज हो रहा है तो वो भी लेके जा, तो बाय सेल्स रिटर्न ये केस में आएगा। बाय डिस्काउंट अलाउड, कभी कभी आप लोगों को क्या बोलूंगा, आप बोलोगे सर अभी जाने दो ना, चालीस हजार का साल भर में बिल बन रहा है, दो हजार का तो डिस्काउंट दे दो, कितनी कंजूसी करोगे। सो दो हजार का डिस्काउंट में बोला चल ले ले, दो हजार का डिस्काउंट ले ले, पांच परसेंट डिस्काउंट आपने मांग लिया, तो बाय डिस्काउंट अलाउड वो तो डेफिनेटली आपको मिलने ही वाला है। सो बाय डिस्काउंट अलाउड ये आ गया। उसके बाद sir by bad debts, by bad debts sir loss है मेरा, आपने मेरा ये जो मैंने बोला सोसाइटी के लोग कभी कभी मेरा खा के तो गए पर अभी तो नाम ही नहीं लेते, आते ही नहीं है, और अभी बाकी का पैसा देने के भी नाम नहीं लेते। सो वो तो मेरा क्या है, तो मेरा नसीब का पार्ट है, ठीक है, रिलेशन ये हमें स्पॉइल नहीं करने। सो बाय बैड डेट्स मिलते तो नजर झुका देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। So by bad debts and by balance carried down, एकदम सिंपल प्रोफॉर्मा है। ये प्रोफॉर्मा ध्यान में आ गया।
आधी एंट्रीज भी ध्यान में आ जाएगी। देखो वहां पे एंट्री है debtor to sale, opening balance की कोई एंट्री नहीं होती है, ओपनिंग बैलेंस की कोई एंट्री नहीं होती है। Debtors to balance brought down, brought down की काय की एंट्री, वो तो पिछले साल से ओपनिंग बैलेंस आया है। टू सेल्स इसकी एंट्री हुई है, ये जर्नल एंट्री हुई है, इसीलिए तो साल भर में कितने से हर एक वो डेटर के पास मैंने 10 बार सेल्स किया है, कितना सेल किया एक ही बंदे को, आपने 15 बार पाव भाजी खाया। पर ये सबसे इंपॉर्टेंट है, debtors account debit to sales में टू सेल्स, ये 15 बार मैं रिकॉर्ड नहीं करूंगा तो ये जो है ना सेल्स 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 ये एक साथ मुझे लेजर में दिखेगा, जर्नल में ये समझ में नहीं आता। To sales to sales to sales to sales to sales to sales, तो मुझे पूरे साल भर में आपको कितना माल बेचा ये समझ में आएगा। मतलब एक, एक ही एंट्री नहीं होगी, sales to sales to sales to sales ledger में बहुत बार आएगा, स्पेसिफिक आपके अकाउंट के द्वारा आएगा। जर्नल एंट्री में ऐसा नहीं होगा, जर्नल एंट्री में मुझे ग्रॉस समरी मिलता है, किसको सेल करो है सबके नाम है उसमें, जर्नल एंट्री में सबके नाम है। यहां पे आपका स्पेसिफिक अकाउंट खुलेगा, यहां पे आपका स्पेसिफिक अकाउंट खुलेगा। लेजर ये स्पेसिफिक अकाउंट पे ध्यान देता है, लेजर ये स्पेसिफिक अकाउंट पे ध्यान देता है। तो to sales to sales to sales to sales ये यहां पे आने वाला है। उधर बाय कैश, जब भी, भी आप मुझे कैश कलेक्ट करो, अभी एक बार नहीं आएगा, बाय कैश भी बहुत बार आएगा। आप जब भी, भी आते हो सर ये लो 500 रुपया, ये लो 800 रुपया, तो ये बाय कैश। तब अब मेरा अकाउंटेंट ये एंट्री मार के रखेगा। वो आप क्या करोगे, आप भी एक साथ पैसे नहीं देते हो, आप भी बोलते हो सर आज 2000 है आज रख लो, 3000 रुपए रख लो, सो बाय कैश होगा। सेल्स रिटर्न भी हो सकता है, डिस्काउंट भी हो सकता है, बैड डेट्स भी हो सकता है, <coughs> and by balance carry down. Proforma दिमाग में बैठ गया बेटा, इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो 100 पेजेस के बुक में, इसको आज अच्छे से लिखना है।
सर,
हाँ जी बेटा बोलिए।
सर बी आर का कुछ नहीं आएगा इधर अगर डेटर अगर
ये बिल्स रिसीवेबल भी आएगा, पर अभी और डिटेल में मत जाओ। बिल्स रिसीवेबल हम लोग देखेंगे, अभी ये बेसिक प्रोफॉर्माज है, हम लोग इसको और डिटेल में लेके जाएंगे बाकी के इसमें।
ओके सर।
ओके
सर इसमें डेट का भी कुछ मैटर नहीं है?
हाँ जी बेटा बोलिए।
डेट डेट
क्या डेट कॉलम इसमें ऐड होगा, पर अभी हम लोग क्या है, हम लोग सिर्फ प्रोफॉर्मा सीख रहे हैं, तो डेट कॉलम को अभी इग्नोर कीजिए।
ओके
ये डेट वाइज ही रिकॉर्ड मेंटेन होगा, लेजर में, जर्नल से लेजर में डेट वाइज ही मेंटेन होता है बेटा, डोंट वरी। जो जर्नल की डेट आएगी वही लेजर की भी डेट आएगी, ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग प्रोफॉर्मा है।
okay sir.
Sir, shall I tell this pro forma without seeing, sir?
Yes you can try it,
Sir, uh, debtors, we have a deb-, uh, it is having debit balance, so debit plus credit minus.
very good.
To ba-, uh, sir, uh, in debit, in debit side we'll write to balance B by D, to balance brought down, to debt, uh, to sales by cash.
Hmm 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 Hmm
In credit side we'll write by cash, by sales return, by di-, uh, discount allowed, by bad debts,
hmm hmm hmm
By balance C by D.
By balance carried down, C by D नहीं, कैरिड डाउन बोलने का उसको, सी बाई डी नहीं।
Carry down. Carry down. Yes.
हाँ जी, ब्रॉट डाउन मतलब पिछले साल से खींच के लाया, कैरिड डाउन मतलब ये साल के बैलेंस शीट में डाल देंगे, ये साल के बैलेंस शीट में डाल देंगे।
Okay.
सो उसको बोलते हैं ब्रॉट डाउन मतलब पिछले साल से आया और ये अभी आगे कैरी होगा, कैरी होगा आवर बैलेंस शीट में। ओके, सो ये बैलेंस शीट का आइटम है, बैलेंस शीट में जाने वाला है। तो ये लेजर अकाउंट्स एक तो आइदर पी एंड एल में जाते हैं, एंड में जाके कहाँ पे समरी होगी, इनकी समरी होगी बैलेंस शीट या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। जो बैलेंस शीट में जाएँगे उनको ब्रॉट डाउन और कैरिड डाउन बैलेंस आएगा, जो पी एंड एल में जाएगा उसको ब्रॉट डाउन कैरिड डाउन नहीं होता है, वो नॉमिनल अकाउंट्स होते हैं। जो पी एंड एल में जाते हैं वो नॉमिनल अकाउंट्स होते हैं, उनको ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस नहीं होता है। आया समझ में? एकदम सिंपल है, स्लोली स्लोली समझ में आएगा जब हम लोग फाइनल अकाउंट बनाएँगे। पहले आप लोग प्रोफॉर्मा समझ लो, debtors is a personal account, debtors is a personal account, तो पहले दिमाग में आना चाहिए पर्सनल अकाउंट है तो ये बैलेंस शीट में जाने वाला है, ये बैलेंस शीट में जाने वाला है तो इसको ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस होएगा, इसको ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस होगा, debtors debit plus credit minus. आज इसकी प्रैक्टिस करो, दो से तीन बार बोल के देखो, अपने आप पूरा समझ में आ जाएगा, डोंट वरी, अपने आप पूरा समझ में आ जाएगा। बहुत बढ़िया। अभी परचेस अकाउंट, ये मैं बता रहा हूं आपको कि परचेस अकाउंट, अभी ये नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है तो इसको बताओ ये पी एंड एल में जाएगा। सबसे पहले जहन में क्या आना है कि purchase account is a nominal account, तो ये जाएगा पी एंड एल में, पी एंड एल में जाएगा तो इसको मुझे बताओ ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस रहेगा क्या?
No, sir.
नहीं, तो ये डेबिट है, इसको डेबिट प्लस क्यों? क्योंकि ये खर्चा है, परचेस क्या है, ये खर्चा है, सो डेबिट है तो खर्चा है, सो डेबिट है और ये क्रेडिट है। आया समझ में? अभी डेबिट क्रेडिट है तो इसको हम लोग क्या करेंगे, डेबिट क्रेडिट है तो इसको हम लोग रिकॉर्ड करेंगे एक्सपेंस, इसको ओपनिंग बैलेंस क्लोजिंग बैलेंस नहीं होगा, इसको ओपनिंग बैलेंस क्लोजिंग बैलेंस नहीं होगा। अभी परचेसेस आप उधारी पे परचेस कर सकते हो या कैश देके भी परचेस कर सकते हो। तो कैश मतलब परचेस किया, खर्चा किया, कैश दिया, कैश गोज आउट होगा, कैश गोज आउट होगा तो टू कैश अकाउंट, और दूसरा टू क्रेडिटर्स अकाउंट, दूसरा क्या होगा, टू क्रेडिटर्स अकाउंट, पेएबल है, टू क्रेडिटर्स है तो पेएबल है। समझ में आया? यस, तो टू क्रेडिटर्स ये पेएबल है। और बेटा लास्ट में जाके हम लोग इसको कहां पे पी एंड एल जैसा ही गुड्स से रिलेटेड जो होता है वो ट्रेडिंग अकाउंट होता है, तो लास्ट में जाके हम लोग इसको गुड्स रिलेटेड है, गुड्स होगा तो गुड्स से रिलेटेड होगा तो ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा, खर्चे इनकम से रिलेटेड होगा तो पी एंड एल में जाएगा। दो अकाउंट बनते हैं, trading and P and L साथ में ही बनते हैं। नॉमिनल अकाउंट दो चीजें हैं, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग मतलब गुड्स में जो हम लोग हो, अभी परचेस मतलब गुड्स, तो गुड्स अकाउंट कहां पे जाता है, तो गुड्स होगा तो ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है। सो परचेसेस हम लोग पी एंड एल में नहीं ट्रांसफर करते, इसको ट्रेडिंग में ट्रांसफर करते हैं, और ट्रेडिंग के बाद वो पी एंड एल में उसका प्रॉफिट जाता है। तो ये मैं फाइनल अकाउंट में आपको पढ़ाऊंगा, डोंट वरी, फाइनल अकाउंट में हम लोग पढ़ेंगे, पर उसके पहले ये प्रोफॉर्मा पता होना चाहिए कि ये जाएगा किधर। देखो नॉमिनल अकाउंट होगा तो ट्रेडिंग अकाउंट या पी एंड एल अकाउंट में जाएगा, पर्सनल अकाउंट होगा तो कैरिड डाउन करके दिखेगा, पर्सनल अकाउंट होगा तो कैरिड डाउन करके दिखेगा, रियल अकाउंट होगा तो भी कैरिड डाउन करके दिखेगा। आया समझ में? एकदम सिंपल है, जिसको प्रोफॉर्मा समझ में आते हैं लॉजिकली वो लोग बहुत अच्छे से ये याद कर लेते हैं। तो देखो एक बार वापस से, पर्सनल और रियल होगा तो ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस होगा, ब्रॉट डाउन कैरिड डाउन होगा। नॉमिनल अकाउंट होगा तो ट्रेडिंग में जाएगा या पी एंड एल में जाएगा। एकदम इजी, एकदम इजी। सो, हम लोगों ने एक प्रोफॉर्मा सीखा डेटर्स, एक प्रोफॉर्मा सीखा परचेस। अभी मैं आपको तीसरा प्रोफॉर्मा बताने वाला हूं। अच्छा, इसका भी क्रेडिट, क्रेडिटर्स में नहीं बताऊंगा, ये आज होमवर्क में रहेगा, आज सोचना है आपको। आज का स्क्रीनशॉट नंबर 2, ये नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि क्रेडिटर्स अकाउंट का आंसर करेक्ट है या नहीं है। ये रफ पेज पे आपको लिखना है।
Sir by purchase return,
हाँ जी बोलिए।
sir by purchase return भी तो आएगा।
बाय परचेस रिटर्न लिख सकते हो या उसको अलग से माइनस करोगे, उसको भी एंड में माइनस करोगे, या इधर भी आप लोग लिख सकते हो बाय रिटर्न्स करके। Okay, yes, very good बेटा, या अलग से उसको नोट डाउन कर सकते हो।
Okay sir.
सर ये तो बिजनेस पे डिपेंड होता होगा कि वह रोज अपनी लेजर को रोज मेंटेन करें या फिर at the end of month पे करें।
नहीं बेटा, एक्चुअली एक रियल लाइफ में बताऊं,
बताइए।
ऐसा होता ही नहीं है। आप सिर्फ जर्नल का इनपुट देते हो और सॉफ्टवेयर पूरा लेजर बना लेता है।
Okay okay.
रियल लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। रियल लाइफ में आज के दिन पे, आज के दिन पे कोई बैठा नहीं है, अ, balance sheet, P and L और लेजर अकाउंट्स बनाने के लिए।
हम्म।
भाई सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर ही सभी काम करते हैं बेटा।
ठीक।
देखो पुराने जमाने में हम लोग क्या करते थे, पहले पुराने जमाने में, मतलब आपने कभी सुना होगा कबूतर वाला जमाना, पिजन वाला जमाना, ये लव लेटर्स लिखे जाते थे हाथ से।
ये तो सर स्टूवर्डशिप accounting है।
फिर हाथ से लिखने के बाद बेटा वो चिट्ठी किसी को दी जाती थी, वो कबूतर फिर जाता था, गाना भी पता है आपको, कबूतर जा जा जा, तो वो मेरे टाइम के गाने बेटा। अभी तो आपको लव you बोलना होगा तो डायरेक्टली मैसेज कर दोगे और डायरेक्टली उसके ऊपर वो अपने आप चला जाएगा। ये टेक्नोलॉजी का डिफरेंस है। तो सेम चीज यहाँ पे भी हो रही है। टेक्नोलॉजी बोलती है जर्नल एंट्री को सिर्फ करो, वो अपने आप पहुंच जाएगा। देखो बेटा कैसे एग्जाम्पल आपको कोरिलेट करके दिया। सो ये चीज जो है वो ध्यान में रखो कि ये चीज जो है ना वो समझ लो कि यहाँ पे आपको सिर्फ जर्नल एंट्री करनी है।
हम्म।
सर रियल लाइफ में क्या होगा, लेजर भी नहीं बनेगा, पी एंड एल भी बनेगा नहीं, बैलेंस शीट भी नहीं बनेगा, मतलब आपको नहीं बनाना है हाथ से। पर बेटा वो सॉफ्टवेयर को समझने के लिए तो हमें अकाउंट सीखना पड़ेगा। आप बोलोगे सर फिर क्यों सोचना है, पर बेटा वो प्रोसेस विजुअलाइज करने के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट है। यदि सॉफ्टवेयर को भी समझने के लिए कि पी एंड एल समझ में तो आना चाहिए कि ये कैसे बना होगा, अकाउंटेंट नहीं बोल पाएगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट का डिफरेंस होगा। चार्टर्ड अकाउंटेंट उसको बता पाएगा कि ये जर्नल से ऐसा लेजर हुआ रहेगा, लेजर से ऐसा गया होगा ट्रायल बैलेंस में, ट्रायल बैलेंस से हम लोग विजुअलाइज कर सकते हैं। अकाउंटेंट को ये गर-, जरूरत नहीं, वो तो बोलेगा मेरा काम सिर्फ जर्नल एंट्री मारना है। हमारा काम P and L balance sheet को समझ के उसके ऊपर से रिटर्न भरना भी है। एनालिसिस, कंपनी के एनालिसिस की ये कंपनी में तुम्हें संकेत सर का प्रॉफिटेबल बिजनेस है क्या नहीं, संकेत सर ने ऑफर दिया चल मुझे बिजनेस एक्सपांड करना है, मुझे बिजनेस एक्सपांड करना है, चल मुझे तू इक्विटी दे रहा है क्या, फाइनेंस दे रहा है क्या, मैं तो मेरे बिजनेस में तुझे पार्टनर बोलता हूँ, नहीं तो मेरे कंपनी का शेयर देता हूँ, तुझे मेरे बिजनेस पे भरोसा रखना है तो तुझे बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जानना जरूरी है। और ये कंपनी, अभी ये, ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज है बेटा, ये छोटी थी एक टाइम पे, फिर बड़ी हो गई बिजनेस करते करते करते, और जब उनको पैसों की जरूरत लगी तो उन्होंने शेयर्स के माध्यम से वो पैसा कलेक्ट किया। पर आपको वो कंपनी के ऊपर भरोसा रखना है क्या नहीं है? जब तक मैं मेरे पी एंड एल और बैलेंस शीट आपको बोलूंगा नहीं, मैं आपको मेरे प्रॉफिट्स के रिटर्न्स नहीं बताऊंगा, आप मेरे ऊपर भरोसा रखोगे क्या?
No sir, नहीं होगा।
नहीं रखोगे। और वही तो चार्टर्ड अकाउंटेंट करता है, वो ठप्पा साइन कि भाई मैंने जो किया हुआ है वो सब सही है और ये, ये पी एंड एल और बैलेंस शीट पे आप भरोसा रख सकते हो। और ये चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है ना वो एडवाइस देता है क्लाइंट को, और ये सभी कंपनीज में फिर लोग शेयर का पैसा लगाते हैं। इन्वेस्टर ने तो बड़ा कैसे होगा बिजनेस, मैं वही के वही हो जाऊँगा जब तक इन्वेस्टर ही नहीं मिला। मेरे जो सैलून के लोग हैं, मेंस पार्लर के लोग, बेटा वो बहुत बढ़िया है, पर उनको इन्वेस्टमेंट करने वाला एक इंसान चाहिए था, और वो इन्वेस्टमेंट मैंने उनको अच्छे से परखा कि अरे भाई ये लोगों पे मैं पैसा लगा सकता हूँ, ये मुझे पैसा कमा के देंगे और खुद भी पैसा बनाएँगे। तो इन्वेस्टर का भरोसा जीतना बहुत बड़ी बात है, और इन्वेस्टर का भरोसा कौन जीतेगा? जब पी एंड एल और बैलेंस शीट बनेगा। समझ में आया?
Yes sir.
यस, ये कोरिलेट कीजिए रियल लाइफ में। क्या होता है, हम लोग सिर्फ पढ़ाई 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 पे ध्यान देते हैं, वही देना चाहिए नो डाउट। अभी आपके दिमाग में, पर मैं जब रियल लाइफ एग्जांपल के साथ आपको कनेक्ट करूँगा तब आपको ये समझ में आएगा कि ये क्यों कर रहे हैं, आपको है ना क्यों कर रहे हैं वो समझ में आना चाहिए कि रियल लाइफ में क्या होने वाला है इसका इंपैक्ट। आप क्या करते हो, इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आया परचेज अकाउंट लिखो इधर ट्रेडिंग के डेबिट में, अरे भाई कर क्यों रहा है? एंट्री को समझ के लेना है कि तुझे, तू अकाउंटेंट नहीं है, वो इलेवन ट्वेल्थ वाला जो सर था वो तुम्हें रियल लाइफ से कभी कनेक्ट नहीं करेगा, वो सिर्फ बैलेंस शीट और पी एंड एल बना के देगा। यहाँ पे सीए करने में सीए कोर्स आपको ये इसीलिए तो जीएसटी लाया ना सिलेबस में इंस्टीट्यूट ने, कि इंस्टीट्यूट चाहती है कि आपका विजन एक्सपांड हो। अंडरस्टूड?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
यस। चलिए, सो परचेसेस स्क्रीनशॉट नंबर 2 जल्दी से ले लीजिए। आज के लास्ट में प्रोफॉर्मा आज का सिखा रहा हूँ, लास्ट प्रोफॉर्मा। और अभी अकाउंट्स में इंटरेस्ट और बढ़ने लगेगा, पर उसके लिए आपको खुद से भी पढ़ना पड़ेगा। आज लेजर का पूरा मॉड्यूल आप लोग पढ़ के रखोगे, स्टडी मैट में से पूरा मॉड्यूल पढ़ोगे तो कल का सेशन मजा आएगा आपको फिर। चलिए ओवर बेटा, पूरा समझ में आ गया? से यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
अभी मैं फिक्स क्रेडिटर्स आपका प्रोफॉर्मा नहीं, हाँ जी फिक्स एसेट का प्रोफॉर्मा।
Yes sir.
आज का तीसरा प्रोफॉर्मा है fix asset. Fix asset is a real account. अरे स्टार्टिंग से जाओ सर, स्टार्टिंग से जाओ, हाँ fix asset is a real account. Real account है तो डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस होएगा, डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस होएगा, debit plus credit minus, debit plus credit minus. अभी मुझे बताओ फिक्स एसेट में सबसे पहले क्या होगा? To balance brought down, to balance brought down. Fix asset है तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन।
Yes to
समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? <clears throat> टू बैलेंस ब्रॉट डाउन ये फिक्स एसेट होगा क्योंकि ये पिछले साल से आया, रियल अकाउंट है, एसेट है।
Yes sir.
टू कैश। अभी देखो मैं नया एसेट खरीदूँगा तो टू कैश, टू कैश मतलब मैं जितना पैसा जेब में से दूँगा, जेब में से दूँगा, ओके। अभी एसेट बढ़ गई ना मेरी, मैंने खरीदा एसेट तो मेरी एसेट बढ़ी, तो एसेट बढ़ी तो debit plus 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 add होते जाएगा तो डेबिट में आएगा, तो खरीदोगे तो डेबिट में आएगा, सब बेचोगे तो क्रेडिट में आएगा, बट ऑब्वियस। पर सर एसेट है ना स्लोली स्लोली उसकी वैल्यू रिड्यूस होती जाती है, तो इसीलिए उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं। जो आज मेरी एसेट की वैल्यू दिख रही है वो एसेट सेम परफॉर्मेंस मुझे ईयर आफ्टर ईयर नहीं देगी, तो मुझे अकाउंट्स में डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करना पड़ता है। अकाउंट्स में मुझे क्या प्रोवाइड करना पड़ता है? डेप्रिसिएशन, एसेट को रिड्यूस करना पड़ता है। सर रेट कौन देता है? आप लोग डिसाइड करोगे। कैसे डिसाइड करोगे? इसलिए सेपरेट चैप्टर है डेप्रिसिएशन, इसलिए सेपरेट चैप्टर है डेप्रिसिएशन। कैसे होगा, अमाउंट कितना आएगा, थोड़ा सब्र कीजिए। ये अमाउंट कैसे आएगा इसके लिए हम लोग डेप्रिसिएशन चैप्टर सीखने वाले हैं। बाय डेप्रिसिएशन के बाद बाय कैश, बाय कैश ये सेलिंग प्राइस है, बाय कैश ये मेरी सेलिंग प्राइस है, okay हाँ।
To profit by loss.
और यहाँ पे सेलिंग प्राइस और कॉस्ट में डिफरेंस होता है। सौ रुपए की एसेट होगी, सौ रुपए की एसेट होगी, खरीदी कितने में? सौ रुपए में खरीदी, सत्तर रुपए में बेची, सत्तर रुपए में बेची, भाई साहब लॉस हुआ ना, डेप्रिसिएशन नहीं था, तुरंत बेची, तो लॉस यहाँ पे रिकॉर्ड होता है। लॉस हमेशा एसेट के क्रेडिट में और पी एंड एल के डेबिट में, एसेट के क्रेडिट में और दूसरा इफेक्ट जाएगा पी एंड एल के डेबिट में, एसेट के क्रेडिट में पी एंड एल के डेबिट में दूसरा इफेक्ट जाएगा। एंड प्रॉफिट एसेट के डेबिट में और पी एंड एल के क्रेडिट में। पी एंड एल तो बनाया नहीं है, जब हम लोग फाइनल अकाउंट सीखेंगे तब समझ में आएगा, पर लॉस इधर रिकॉर्ड करना है और प्रॉफिट उधर रिकॉर्ड करना है। जो बंदा ये सही करेगा उसका एसेट का प्रोफॉर्मा रट जाएगा। एंड लास्ट में बाय बैलेंस कैरी डाउन, एकदम सिंपल है। By loss and to profit आपको याद रखना पड़ेगा। खरीदोगे तो टू कैश और लॉस जो होगा डेप्रिसिएशन की वजह से एसेट कम होगा, और बेचोगे तो भी एसेट बाय कैश होगा। And by loss and to profit by balance carried down, यहाँ पे पूरा प्रोफॉर्मा खत्म हो चुका है। I hope you enjoyed this lecture. Fix asset का प्रोफॉर्मा स्क्रीनशॉट नंबर तीन है आज का। आप ये प्रोफॉर्मास को बहुत अच्छे से बोलोगे, मैं एक बार बोल के बताता हूँ, उसी तरीके से कल बोलने की कोशिश कीजिए। जितने भी जूम पे आए हैं और रिकॉर्डेड वाले आपके फ्रेंड्स लोगों को बोल के देखिए, जो भी ये यूट्यूब पे देख रहा है आप लोग प्लीज कृपा करके देखो, ये वायरल लेक्चर्स है, आपको जिसको भी देना है देखना है देख सकते हो। और ये जो मेरे जूम वाले बच्चे बेटा ये मेरे पास इसलिए आते हैं कि मैं उनसे करवा के लूँ, तो कल आप में से सबके हैंड रेज रहने वाले हैं कि सर मैं प्रोफॉर्मा बोल के बताऊँगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, मैं आपसे करवा के लूँगा बाकी बच्चों से। और हमारे पहले पंद्रह मिनट जो revision के होते तो अंश आपसे करवा के लेगा ही ये चीज़ें, तो आप अच्छे से उसको याद कर लेना सभी प्रोफॉर्मास को। और कल के जूम के सेशन में आप लोगों को मैं तीन होमवर्क दे रहा हूँ, एक होगा क्रेडिटर्स अकाउंट, एक होगा सेल्स अकाउंट देता हूं मैं आज का होमवर्क, एंड तीसरा होमवर्क है ये लेक्चर देखने के पहले, ऐसे तो यूट्यूब पे तो पूरा ही लेक्चर दिखेगा पर बेटा यहाँ पे आप पॉज कर लेना यूट्यूब पे देखने वाले लोग, और आपको कौन से कौन से अकाउंट सोचने हैं। आज के लिए आपको होमवर्क में दे रहा हूं मैं तीन अकाउंट्स, कौन से तीन अकाउंट्स है देख लीजिए, देख लीजिए आज के तीन अकाउंट्स। यस, कौन से तीन अकाउंट्स है तो आपको देखना है क्रेडिटर्स अकाउंट, तीस दूसरा मतलब ये खुद से बनाना है, दूसरा देखना है सेल्स अकाउंट और दो अकाउंट दे रहा हूँ एक्सपेंस और इनकम। हालांकि ये मुझे आपको एक्सप्लेन करने पड़ेंगे, तो ये एक्सप्लेन करना पड़ेगा एक्सपेंस इनकम, पर आप रफ में देख के आ सकते हो, आपने मेरे पहले के लेक्चर्स देखे रहेंगे तो आपको एक्सपेंस इनकम ये आ ही गया समझ में। और आज आपकी एक अच्छे से revision हो गई रहेगी। इसके बाद आपका टास्क क्या बनता है, टास्क इज वेरी सिंपल। आज हम लोग लेजर अकाउंट जो है वो स्टडी मैट में से, स्टडी मटेरियल में से सर मैं पूरा रीड करूंगा और कल का सेशन में अटेंड करूंगा। कल के सेशन में हम लोग ये चार प्रोफॉर्मर्स तो देखेंगे और उसके साथ साथ हाँ जी आपको फिक्स एसेट आज का प्रोफॉर्मा मैं एक बार बोल के बताऊंगा, डेटर्स का प्रोफॉर्मा, उसके बाद आपको मैं बोल के बताऊंगा सेल्स का प्रोफॉर्मा, नहीं कौन सा देखा था, परचेस का प्रोफॉर्मा, और उसके बाद हमने देखा था फिक्स एसेट का प्रोफॉर्मा। तो debtors, purchase and fix asset. Sir ध्यान में कैसे आएगा, डेटर्स मतलब मेरे दिमाग में आएगा ये एसेट है, पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट है तो एसेट साइड पे बैलेंस शीट में जाएगा, debit plus credit balance minus, यहां से शुरुआत होगी, पर यहां पे ये होगा to balance brought down, to balance brought down क्योंकि ये पर्सनल अकाउंट है इसकी वजह से इसको ओपनिंग बैलेंस रहने वाला है। जब भी, भी हम लोग माल बेचेंगे तो टू सेल्स आएगा। जब हम लोगों का पैसा कलेक्ट करेंगे तो बाय कैश मैंने लोगों से पैसा कलेक्ट किया, बाय सेल्स रिटर्न क्योंकि सेल्स हमारा डेबिट था तो रिटर्न करने के बाद डेटर्स कम होएगा, एंड बाय डिस्काउंट अलाउड इसको बोलते हैं, ये डिस्काउंट अलाउड होता है क्योंकि मैंने सामने वाले को डिस्काउंट दिया, ये मेरा लॉस है। एंड बाय यहाँ पे आएगा बैड डेट्स, ये भी मेरा पैसा सपोज डुबाया उसने तो मैं खुशी खुशी दूंगा तो डिस्काउंट अलाउड होगा, डुबाया तो बैड डेट्स होएगा, तो ये होगा। And by balance carried down, ये मेरा लास्ट में आएगा। सो इट्स वेरी सिंपल, सब प्रोफॉर्मा एकदम इजीली दिमाग में बैठ गया। दूसरा प्रोफॉर्मा मैंने आपको बताया था परचेस का प्रोफॉर्मा। परचेस ये मेरा खर्चा है, खर्चा है तो डेबिट एक्सपेंसेस होता है, पर याद रखो परचेसेस ये पी एंड एल अकाउंट में जाएगा क्योंकि ये नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से इसको टू बैलेंस ब्रॉट डाउन नहीं आएगा, और टू बैलेंस ब्रॉट डाउन नहीं आएगा तो ये होगा to cash and to creditors account, to cash and to creditors account. और यहाँ पे मैं रिकॉर्ड करूंगा बाय ट्रेडिंग अकाउंट, ये कहां पे ट्रांसफर करूंगा तो मैं ट्रेडिंग अकाउंट में इसको सिंपली ट्रांसफर कर दूंगा, एकदम सिंपल है सर, ट्रेडिंग अकाउंट में इसको ट्रांसफर कर दूंगा, प्रोफॉर्मा दिमाग में रख दो। और उसके बाद तीसरा अकाउंट मैंने बताया था फिक्स एसेट अकाउंट, और फिक्स एसेट अकाउंट हम लोग कैसे बनाते हैं, so debit plus credit minus, debit plus credit minus, ये रियल अकाउंट होने की वजह से बट ऑब्वियसली बैलेंस शीट में जाने वाला है, रियल अकाउंट है तो इसको ओपनिंग बैलेंस आएगा। जैसे परचेसेस था, परचेसेस नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से उसको ओपनिंग बैलेंस नहीं था, to balance brought down to cash, to cash, उसके बाद एडिशंस होंगी, एडिशन मतलब मैंने नया एसेट खरीदा पर यह एसेट खत्म होने का चांसेस, डेप्रीसिएशन, ये मेन रीजन है कि मेरी एसेट की वैल्यू रिड्यूस होती जाती है, और उसके बाद मैं एसेट को बेचूंगा तो by cash is a selling price and by yes loss, जब बेचूंगा तो लॉस होगा या प्रॉफिट होगा, and by balance carried down. पता नहीं बेटा कि आप लोगों के वजह से वापस से वो एनर्जी आ गई है, पता नहीं अभी मुझे फेस टू फेस क्लासेस क्यों बोर हो रहे, पर ऐसा लगता है कि आपको दिन भर सिखाता ही रहूं और एक एनर्जी कहाँ से भगवान ने दे दी कि आपको समझाने का। पहले मुझे जूम क्लासेस बहुत बोर होते थे चार साल पहले, पर अभी मुझे ऐसा लगता है कि भाई मेरा इतना टाइम से होता है और आप लोगों को बा-, बात करने का भी तरीका, मतलब आप मेरे प्रीवियस लेक्चर देखोगे तो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा लैंग्वेज, अरे सर स्लो दिखेंगे लेक्चर्स में या थोड़ा सा ऐसा होगा, पर अभी तो आप लोगों ने बेटा मुझे अंश प्रॉपर यूट्यूबर बना दिया है, है ना?
Yes sir.
हाँ सर, हमें हमें भी मजा आता है सर इसे लाइव लेक्चर अटेंड करने में।
हाँ बेटा, यस। और सिर्फ ऐसा नहीं होता, अभी फेस टू फेस क्लास में बेटा मैं एक एक को पूछते बैठूँगा, चल बता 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 बता, फिर मैं ब-, बीच में से डिस्ट्रैक्ट होता था। यहाँ पे कोई मेरी लिंक ही नहीं छोड़ता है, मतलब ठीक है बीच में से आप क्वेश्चन पूछते हो पर लेक्चर के एंड पे पूछते हो या बीच में भी, मतलब पूरा मैं एक्सप्लेन करने के बाद पूछते हो और इतनी बार revision करके देते हो, तो आप लोगों को मुझे ऐसा लगता ही नहीं कि सब घर में बैठे मेरे सामने, ऐसा मुझे फील आता है जूम सेशंस में। और मतलब भगवान करे तो लेक्चर्स आप लोगों के वजह से बहुत ज़्यादा वायरल हो जाए, क्योंकि मैं छः महीने से बहुत एक्टिव हूँ, अ, यूट्यूब पे और अभी मुझे वैसा ही अच्छा लगता है। और आप लोग मैक्सिमम लोगों को शेयर करो बेटा लेक्चर्स और सब लोग पास हो जाओ। मज़ा तब आएगा कि आप पूरी की पूरी बैच मेरी इंटर में आए तो सभी सेशंस के लिए। तो पूरे के पूरे लेक्चर्स जब आपके मेरे देख रहे हो उसके बाद पास होना ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। और मुझे ऐसा लगता है कि मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है और मेरा जो टीचिंग स्टाइल है उसके वजह से आप लोग एंजॉय भी करोगे, स्टडी में दिन भर पढ़ाई करोगे, जो मैं मोटिवेट हमेशा करता रहता हूँ। और आप लोगों को इसका फायदा ये होगा कि पासिंग के लिए भी फायदा होगा कि same technique you can apply in the other subjects. कल कुछ चीज़ें मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने कल मेरे कुछ स्टूडेंट्स पास हुए थे, मैं उनसे कुछ इनपुट ले रहा था आपके लिए। तो जो फैकल्टीज मैं आपको सजेस्ट करूंगा ग्रुप पे, तो आप उनसे कांटेक्ट भी कर सकते हो, मैं उनके साथ एक बार बात कर लूंगा। आप उनके डायरेक्टली क्लासेस ज्वाइन करना, मुझे कुछ में बीच में कुछ भी मत इन्वॉल्व करना, तो मैं आपको उसका अच्छा इनपुट दूंगा। पर ये यूट्यूब पे नहीं बोल सकता हूँ, इसलिए रिकॉर्डिंग स्टॉप करके बोलूंगा। उसके पहले एक बार वापस से क्विक रिकैप, कौन से स्पीड से आपको कल बोलना है, ट्राई कीजिए ये स्पीड से बोलने की। डेटर्स अकाउंट होगा, debit plus credit minus, balance sheet में जाने वाला है, इसलिए टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से शुरुआत होगा, to sales by cash by sales return by discount allowed by bad debts by balance carried down, ये आपको स्पीड से बोलना है। परचेस नॉमिनल अकाउंट है, एक्सपेंस है, no opening balance no closing balance, so वो भी बोलना है, no opening balance no closing balance. Purchase खर्चा है, debit plus credit minus to cash and to creditors, और बाय यहाँ पे आएगा ट्रेडिंग अकाउंट, बाय आएगा ट्रेडिंग अकाउंट। और लास्ट में हमने देखा था फिक्स एसेट रियल अकाउंट है, रियल अकाउंट है तो डेबिट बैलेंस आएगा और debit plus credit minus asset है, एसेट है तो डेबिट बैलेंस है, और रियल अकाउंट होने की वजह से ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस आएगा, ये बोलना है। और उसके बाद शुरू करना है proforma to balance brought down to cash by depreciation by cash by loss to profit and by balance carried down, ये आपका प्रोफॉर्मा होगा और इस तरीके से आपको याद रखना है। I hope you enjoyed today session. और जितना भी बच्चा यूट्यूब पे देख रहे हो तो बेटा प्लीज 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 पढ़ते रहना और स्टडी मटेरियल को आज के आज, अब ये लेक्चर पूरा ब्रेक में रहेगा नहीं, ये पूरा लेक्चर आपके सामने रहने वाला है। तो आपको करना क्या है, इसके बाद आपको ये लेक्चर को छोड़ देना है। उसके बाद मिनट्स देख लो कितने मिनट्स के बाद ये लेक्चर छोड़ा हुआ है, और उसके बाद बेटा नेक्स्ट सेशन देखने के पहले पूरा का पूरा आप लोग क्या करो तो पूरा का पूरा पहले वीडियोस को सॉरी लेजर अकाउंट के प्रोफॉर्मास, जो तीन प्रोफॉर्मास मैंने आपको कौन से होमवर्क में दिए हैं, क्रेडिटर्स, सेल्स, एक्सपेंस, इनकम, ये प्रोफॉर्मा बोलने की कोशिश करना, करने की कोशिश करना और स्टडी मैट में से पूरा का पूरा लेजर पढ़ लेना, उसके बाद ही आगे का सेशन देखना। Thank you. आज की शुरुआत करने के पहले बेटा हम कल के कुछ प्रोफॉर्मास रिवाइज करेंगे। सो, कल हमने देखा था डेटर्स अकाउंट। डेटर्स अकाउंट में मैंने कैसे याद रखने को बोला था, debit plus credit minus, if you remember. उसमें टू बैलेंस ब्रॉट डाउन एक आएगा, टू सेल्स आएगा, बाय कैश आने वाला है, बाय सेल्स रिटर्न आने वाला है, बाय डिस्काउंट अलाउड आएगा, बाय बैड डेट्स आएगा, बाय बैलेंस कैरिड डाउन आएगा। इफ यू रिमेंबर, ये प्रोफॉर्मा जो है वो आपके डेटर्स का प्रोफॉर्मा और प्लस मतलब क्या, जिसके वजह से आपका अमाउंट बढ़ने वाला है, माइनस मतलब ये होगा कि जब आपका लेजर अकाउंट को आप लोग कम करते जाते हो, मतलब आपका बैलेंस कम करते जाते हो। पहले क्या बताया था मैंने, डेटर्स अकाउंट याद करते टाइम आपको कैसे याद रखना है। तो डेटर्स अकाउंट के प्रोफॉर्मा में first thing what you have to recall is very simple कि डेटर्स जो है वो एसेट होती है, पर्सनल अकाउंट होता है इसलिए एसेट साइड में जाएगा। और जब भी एसेट और लाइबिलिटी होते हैं तो, और रियल और पर्सनल अकाउंट्स होते हैं, कोई भी अप्रोच से जाओ तो रियल और पर्सनल अकाउंट होते हैं तो उनके ओपनिंग बैलेंसेस और क्लोजिंग बैलेंसेस हम लोग लिखते हैं, क्योंकि वो अगले साल वापस से अपने को रीओपन करने पड़ते हैं। तो नॉमिनल अकाउंट्स जो होते हैं वो अगले साल हम लोग क्या करते हैं, वापस से रीओपन नहीं करते, इसलिए उनका बैलेंस कभी आता नहीं है। लेजर अकाउंट में ये याद रखना बहुत जरूरी है। सो जो भी बच्चा ये इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का भी देखेगा तो उसको भी ध्यान में आ जाएगा कि भाई टू बैलेंस ब्रॉट डाउन और बाय बैलेंस कैरिड डाउन ये सिर्फ और सिर्फ ये पर्सनल अकाउंट में होते हैं। वो आपसे उम्मीद क्या है कि आप प्रोफॉर्मास को बहुत अच्छे तरीके से दो तीन बार बोलो, तो दो तीन बार बोलोगे और यहाँ पे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। तो आज हमारे साथ जो भी बच्चा ये बोलने वाला है, तीन प्रोफॉर्मा जो मैंने होमवर्क में दिया था, सिर्फ हैंड रेस कर दीजिए ताकि आपको ये मैं पूछूँ। आपको रिकॉर्डिंग मैं आपका करूँगा, छोटे छोटे रिकॉर्डिंग्स बाइट्स जो होते हैं वो मैं लूँगा क्योंकि वो मुझे शॉर्ट्स बनाने के लिए आसानी होती है। तो आप लोगों को सिर्फ जो भी वीडियो ओपन करने वाला है, ऑन करने वाला है, वही स्टूडेंट्स बेटा, और रोज है ना थोड़ा सा वीडियो ऑन करना पड़ेगा बीच बीच में, तो उस हिसाब से जिनको भी करना है, जो भी कंफर्टेबल है वो लोगों के लिए। तो आप क्यों, आप भी समझ लो चैनल को ग्रो करना होगा तो मुझे छोटे बाइट्स बनाने पड़ेंगे और आप उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहने वाले हो। तो देखिए बेटा, प्लीज़ वीडियो ऑन करते जाओ, ऐसा ना मत बोलते जाओ। तो आज जो भी वीडियो ऑन करना चाहते हैं प्रोफॉर्मास बोलने के लिए, वो सिर्फ हैंड रेज कर दीजिए। Deep, Ankit Kumar, Palak, Akhil, okay, yes.
Sir, which performers? Yes, the ones you said yesterday, no.
Yesterday, yesterday was only, yes.
Yes, sir.
Then we have seen purchase account also, yesterday's pro forma.
Sir, I didn't
Purchase.
Yes, sir.
come yesterday, sir.
Yes, sir.
Purchase is a nominal account.
sir लिया था।
Yes, purchase is a nominal account. Purchase is a nominal account and therefore it has a debit balance. Expenses है but it does not have any opening balance. So opening balance इसको नहीं रहने वाला है। परचेसेस ये नॉर्मली कैश में भी हो सकते हैं, क्रेडिटर्स में भी हो सकते हैं। उधारी पे होंगे तो टू क्रेडिटर्स आएगा, कैश में होगा तो बहुत सिंपल है। ऐसा हर बार आएगा, purchases to cash to creditors, purchases to cash to creditors. उसके बाद बाय ट्रेडिंग अकाउंट हम लोग लिखेंगे और उसके बाद हमारा क्या होने वाला है, बाय ट्रेडिंग अकाउंट लिखने के बाद आपका जो बैलेंसिंग फिगर है वो ट्रेडिंग अकाउंट को ट्रांसफर होगा। तो बट ऑब्वियस नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से ना इसको होगा ओपनिंग बैलेंस ना होगा closing balance. It's very simple. After that बेटा we have seen creditors account. Creditors account आज होमवर्क में दिया था तो ये अभी नहीं देखना है, अभी थोड़ी देर में मैं बताता हूँ। उसके बाद मैंने आपको बताया था, अ, फिक्स एसेट का account, debit plus credit minus, ये उसका अकाउंट था, टू बैलेंस टू कैश। फिर उसके बाद मैंने बताया था कि खरीदा तो कैश होगा पर डेप्रिसिएशन बाय डेप्रिसिएशन ये लॉस आपका, अ, फिक्स एसेट को कम करेगा। And fix asset is a real account and real account है और एसेट है, एसेट है तो मॉडर्न अप्रोच से उसको ओपनिंग बैलेंस आएगा, रियल अकाउंट है फिर भी उसको ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस आने वाले हैं। So by depreciation, by cash, and whenever you are selling it you may have loss or you may have profit. By loss you have to write here on the credit side and to profit you have to write on the debit side, and then by balance carried down. Why you have to write? Because we just re record it at cost. हम लोग इसको cost पे record करते हैं and that is only the reason we are recording at cost and therefore we record loss or profit. Okay, so तीन प्रोफॉर्मास मैंने आपको बताए थे। तीन प्रोफॉर्मास बताने के लिए yes कौन आ रहा है तो जल्दी से सिर्फ आपको आपका वीडियो ऑन करना है, जो भी बोलने वाला है उसको दीप ही दिख रहा है। सो दीप, यस बेटा, गुड morning.
हाँ sir, Good morning sir.
हाँ जी बेटा, आप खड़े हो बैठे हो?
Sir बैठे हो?
बैठा हो, ओके ठीक है। सिर्फ तू ही बोलने वाला है आज पूरे इसमें से, कोई बात नहीं। चलिए थोड़ा सा माइक पास में पकड़ ताकि आवाज क्लियर आए, आवाज क्लियर नहीं है।
हाँ सर बोलो। हाँ सर, अभी ठीक है।
हाँ अभी ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। एक सेकंड,
Recording in progress.
आज हमारे साथ जुड़ गया है दीप। दीप कहाँ से हो बेटा आप?
कोलकाता।
कोलकाता से हो, यस। सो दीप आज हमारे साथ बात करेगा और दीप जो है वो पूरा प्रोफॉर्मास आज बताने वाला है। जो तीन प्रोफॉर्मास कल हमने देखे हुए थे, ये प्रोफॉर्मास अभी दीप बोलेगा। सो पहला प्रोफॉर्मा मैं बीच में आपको रोकूंगा नहीं, बराबर बताना। सो सबसे पहला प्रोफॉर्मा आप बताइए, फिक्स एसेट अकाउंट, जो यहाँ पे आपको देखना नहीं है। हाँ जी, fix asset account.
Fixed asset, fixed assets, to balance brought down, to cash, to profit on sale, by depreciation, by
hmm hmm no, profit and में बताना बेटा, प्रॉफिट एंड में बताने का, प्रॉफिट और लॉस एंड में बताने का।
okay, to balance brought down, to balance brought down, to cash, by depreciation, by by cash, um, and uh, by uh, by loss on sales, and uh, to profit on sales, and by balance carried down.
hmm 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 Very good बेटा। सो ये प्रोफॉर्मा आपने बहुत सही बताया। सेकंड प्रोफॉर्मा आप बताओ, परचेसेस का प्रोफॉर्मा बताइए बेटा, परचेसेस का प्रोफॉर्मा।
Purchases account, uh, purchases account, uh, purchase, um, to cash,
Debit plus credit minus बोलना पड़ता है बेटा पहले।
uh, uh, debit plus, uh, purchase debit plus credit minus, uh, first to cash, to creditors by trading account.
Very good. दो चीजें नहीं बोल रहे हो आप, एक तो परचेस कौन से टाइप का अकाउंट है, इसको ओपनिंग बैलेंस आएगा क्या नहीं आएगा, फिर डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस या क्रेडिट प्लस डेबिट माइनस, ये चीजें आप नहीं बोल रहे हो। तो पहले मुझे आपसे उम्मीद है कि आप स्टार्टिंग में ये बताएँ, ठीक है।
ठीक है।
एंड लास्ट प्रोफॉर्मा है आपका डेटर्स का।
डेटर्स, uh, डेटर्स हमारा, um, पर्सनल अकाउंट है, सो, uh, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन आएगा एंड ये debit plus and credit minus है।
हम्म,
So, uh, first to balance brought down, to sales, uh, uh, to balance brought down, to sales, next by cash, by, uh, sales return, by discount allowed, by, uh, bad debts and, uh, by balance carried down.
बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे से बताया आपने प्रोफॉर्मास को। अ, आशा करता हूँ ये प्रोफॉर्मास आप बताओगे अच्छे से और सब आपको याद हो चुका है। Thank you.
Recording stopped.
चलिए <clears throat> सो ये प्रोफॉर्मास याद करके रखना सभी प्रोफॉर्मास को। सेकंड थिंग, कल होमवर्क में कुछ प्रोफॉर्मास दिए थे, चलो उसको याद कर लेते हैं। तो सबसे पहला प्रोफॉर्मा आपको मैंने दिया था क्रेडिटर्स का प्रोफॉर्मा। तो क्रेडिटर्स अकाउंट का proforma, yes anyone has done homework जिसको बोलने की जरूरत लग रही है, कोई है?
यस सर, मैंने कंप्लीट कर लिया।
Yes sir.
Yes sir.
<coughs> अभी यस मनीष आप मत बोलना, जो नहीं बोलते वो बोलना। खुशी आपको बोलना है बेटा प्रोफॉर्मा।
ओके सर, मैं।
ओके पलक जी, पलक खंडेलवाल, कहाँ से हो बेटा पलक?
Sir Rajasthan.
ओके चलिए बेटा पलक शुरू कीजिए बेटा क्रेडिटर्स का प्रोफॉर्मा क्या क्या है। क्रेडिटर्स पहले तो कौन से टाइप का अकाउंट है ये बताइए।
Sir creditor real.
अरे बाप रे, रियल अकाउंट। क्रेडिटर्स मतलब उधारी पे जो बंदे को अपने गुड्स परचेस किए वो रियल अकाउंट हो सकता है क्या पलक, या पर्सनल अकाउंट होगा क्रेडिटर्स?
No sir, personal, sorry sir.
Nervous मत होना, पहला बार है, कोई टेंशन मत ले, आएगा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, गलतियाँ होगी और उसी से तू सुधरेगी। बाद में तू पाँच मिनट के बाद जब आपको सोचेगी ना, तू बोलेगी यार मैंने ये क्यों गलत चीजें बोल दी, पर ये जो गलतियाँ है ना वो सामने आने से ही समझ में आती है, सुनने से नहीं समझ में आती है। ओके, और आई कैन गेस कि आपको कितना आ रहा है, सो डोंट वरी, पहली बार हो इसलिए ये डर लग रहा है और दो तीन दिन में ये डर पूरा निकल जाएगा। ओके, सो क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स जो है वो कौन से टाइप का अकाउंट है बेटा, फटाफट बोलिए।
Personal account.
Very good, creditors is a personal account. तो कौन सा बैलेंस प्लस है और कौन सा माइनस है बेटा?
Sir credit plus debit minus.
अच्छा, दूसरी चीज मुझे ये बता कि इसको ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस होगा?
No sir. Yes sir.
Yes, personal account है तो बड़ा ऑब्वियस होगा और ये लाइबिलिटी बनती है।
होगा।
मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से ये लाइबिलिटी है, ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से ये पर्सनल अकाउंट है। तो दोनों चीजें आपको बोलनी है। एक बार वापस बोल, क्रेडिटर्स कौन से टाइप का अकाउंट है as per traditional approach?
Personal account.
Personal account है। और मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से कौन, अ, कौन सा अप्रो-, बेटा कौन सा बैलेंस, अ, कौन सा, अ, ग्रुप है? Asset liability income expense liability है।
Liability. Liability.
और इसको ओपनिंग बैलेंस होगा क्योंकि ये पर्सनल अकाउंट भी है और लाइबिलिटी भी है। ओके, सो अभी कहाँ से शुरुआत होगी इसकी?
Yes sir. Sir to cash.
नहीं बेटा, पहले क्रेडिट प्लस से बोलने का ना, प्लस साइड से पहले बोलने का, जो
To by balance brought down.
By balance brought down आएगा, क्योंकि हमेशा याद रख जो प्लस साइड है वहाँ से हम लोग शुरू करेंगे, माइनस साइड को बाद में लिखेंगे। Okay, so by balance brought down, yes.
Okay okay sir.
दूसरा,
By purchase.
परचेस के वजह से आपके क्रेडिटर्स बढ़ने वाले हैं, बड़ा ऑब्वियस, ये दिमाग में रखना है, परचेस के वजह से आपके क्रेडिटर्स बढ़ने वाले हैं, बहुत बढ़िया। उसके बाद टू क्या आएगा बेटा?
To to cash.
टू कैश आया, यस, और To परचेस रिटर्न आया, बहुत बढ़िया, और to
To purchase return. Discount received.
very good, to discount received आया, और टू बैड डेट्स नहीं होता है, बैड डेट्स नहीं होता है, ध्यान में रखो, बैड डेट्स डेटर्स करते हैं और हम जिसी का पैसा डुबाते हैं तो हम लोग बैड डेट्स नहीं करते, हमारे पास पैसा नहीं था ऐसा बोलते तो इसको डेफिशिएंसी बोलते हैं।
To deficiency. Yes sir.
देखो एक चीज, आप मेरे स्क्रीन को पिन कर देना, डबल टैप करना ताकि आपका वीडियो में जो दूसरा बोल रहा है उसका बार-बार, अ, चेहरा ना आए, तो आपको मुझे पिन करके रखना है। और कैसे पिन करना है अंश एक बार बता दे सबको बेटा।
सर मैं अभी फोन में ले रहा हूँ, मुझे फोन में आता नहीं है पिन करना।
तो डबल क्लिक कर बेटा, डबल क्लिक टैप कर दीजिए डबल टाइम, तो मैं दिखने लगूँगा।
Sir double click.
या पार्टिसिपेंट्स में जाके, पार्टिसिपेंट में जाके sanketshah को वहां पे शायद से एक बार मैं बता देता हूँ, मैं खुद ज्वाइन हो जाता हूँ।
Sir
हाँ जी बेटा बोलिए।
sir आपका जो आता है उसमें लैपटॉप में थ्री पॉइंट है, उस पर क्लिक करके पिन आता है।
हाँ वो लैपटॉप में होगा जो बच्चा इस पे देख रहा है, और हो सकता है बेटा अपनी कम फीस है इतनी, और इंटर में भी आपको शायद से लैपटॉप लगेगा, जो भी बच्चों को अफोर्डेबल हो सकता है, तो क्योंकि आपके आँखें खराब होने के चांसेस है मोबाइल के ऊपर, तो जितना हो सकता है लैपटॉप के ऊपर देखा तो स्क्रीन भी बड़ी दिखेगी।
Yes sir.
एंड मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ उसके लिए आप लैपटॉप का खर्चा मम्मी पापा पे डालो, पर जिनको भी अफोर्डेबल है वो लोग ले सकते हैं लैपटॉप। CA कोर्स में <clears throat> जो बच्चा आता है नॉर्मली मुझे पता है कि बहुत कभी-कभी बेटा एवरेज फैमिली से भी आते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स, तो ऐसे खर्चे जहाँ पे चला सकते हो वहाँ पे चलाइए, पर जिनको लगता है आखिर प-, नंबर बहुत ज़्यादा है तो आप लैपटॉप को ही प्रेफर करना, पर जरूरी नहीं उसके लिए वापस से खर्चा करें। यस, सबके मोबाइल पे मैं पिन हो गया क्या बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
नहीं हो रहा है तो मैं एक बार मैं मोबाइल से चेक करके।
Yes sir.
हो गया सर, हो गया।
ओके।
हेलो।
हाँ जी बेटा बोलिए।
सर मैं योगेश बोल रहा हूँ सर।
हाँ योगेश बोलिए।
सर ये मेरी फर्स्ट डे क्लास है सर, तो मैं सर कहाँ से स्टार्ट करूँ सर?
आप जनरल एंट्रीज के शुरुआत कर सकते हो बेटा।
सर जनरल एंट्री से।
हाँ जनरल एंट्रीज से।
सर मैं मतलब आज से क्लास ले सकता हूँ या सर मतलब जनरल एंट्री कब से?
आपको पहले के मेरे कुछ लेक्चर्स देखे हुए तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर आपको समझ में आ जाएगा।
ठीक है सर। सर आज से स्टार्ट कर सकते हैं ना?
हाँ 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 बेटा।
ठीक है सर।
एक ही अरे मुझे नहीं आ रहा है।
Sir, your voice is echoing.
Actually, sir is using two mobiles at one time. Oh, sorry, two devices at one time.
मेरा तो रन हुआ ना बेटा। एक सेकंड, इको आ रहा है वो तो दो मिनट के लिए, रुको रुको। अभी इको नहीं आएगा। आ रहा है क्या इको?
No sir.
No sir.
सिर्फ मुझे
सर मुझे जनरल एंट्रीज वाली वीडियोस मिल सकती है?
वो यूट्यूब पे अवेलेबल है बेटा। आज आज डाल दूँगा, आज डाल दूँगा बेटा।
मैं मैं डाल दूँगा प्लेलिस्ट।
ओके सर, ओके सर, ठीक है सर। जनरल एंट्रीज की वीडियोस पहले देखने के बाद फिर इसे करना है।
यस, फिर आप कभी भी आके कर सकते हो ये।
ठीक है सर, ठीक है सर। क्लासेस नौ बजे से होंगी या फिर एट?
साढ़े आठ बजे होगी। थोड़ा सा अभी क्या हो रहा है कि अ, नीचे मुझे बहुत लेट हो रहा है, रात को तीन साढ़े तीन बज रहे, हिसाब मेरा थोड़ा हम लोग टेक ओवर का देख रहे होटल बिजनेस का, तो इसलिए थोड़ा सा हिसाब और ये रात को चलता है, सबको वहीं पे टाइम मिलता है, तो तो दो ढाई तीन बजे तक मीटिंग्स चलती है।
Okay sir.
Yes, तो इसलिए तो थोड़े दिन के बाद मैं सात बजे तक लेके आऊँगा उसको, डोंट वरी। अरे मुझे क्यों नहीं जम रहा है बेटा, एक बार बोलो ना।
Okay sir.
सर ये बड़ी स्क्रीन दिख रही है ना,
हाँ,
उसके राइट साइड में स्क्रॉल डाउन करके वहाँ जो आप दिख रहे हो उसके डबल टैप करेंगे ना तो हो जाएगा पिन।
डबल टैप या फिर क्लिक करके थोड़ी देर रुकिए।
एक ही सेकंड। डबल ये किया,
होल्ड करके थोड़ी देर रुकिए।
सर उसको लॉन्ग प्रेस करके भी पिन का ऑप्शन ऑप्शन होता है।
ओके, अच्छा वो राइट साइड पे लेने के बाद ये किया। अभी बोलो कोई तो।
सर उसमें डबल टैप करने का जिसको आपको पिन करना।
हाँ हो गया, हो गया, हो गया। मोबाइल पे मेरा, मैंने क्या किया कि पार्टिसिपेंट्स जहाँ पे सब दिखते हैं वहाँ पे जाके पिन किया, तो वैसा ही करना है ना।
हाँ सर।
ओके ठीक है, ठीक, चलो मैं एंड हो कर देता हूँ इधर से। किसी को और दिक्कत आ रही है क्या? स्क्रीन में नहीं दिख रहा हूँ मैं, और जब बच-, बच्चे बोल रहे तब आपको समझ में नहीं आ रहा है? सिर्फ मैं ही दिख रहा हूँ सबको?
Yes sir.
यस हेमंत, मैं ही दिख रहा हूँ ना बेटा आपको?
Yes sir.
चलो ठीक है, यस, तो पिन करते जाओ।
Yes sir.
हाँ जी, अभी by balance brought down by purchases to cash to purchase return to discount receive to deficiency. जब हम किसी का पैसा डुबाते हैं तो उसको डेफिशिएंसी बोला जाता है, ये ध्यान में रखो, बैड डेट्स नहीं बोला जाएगा। टू बैलेंस कैरी डाउन, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाक से ग्रुप पे, उसको इसके बाद डाल दीजिए। आज का स्क्रीनशॉट नंबर है 1, आज का स्क्रीनशॉट नंबर है 1, जो आपको यहाँ पे थोड़ा अच्छे से नहीं दिखेगा, पर स्क्रीनशॉट 1 ऊपर दिख रहा है आपको, जल्दी से ले लीजिए इसको। स्क्रीनशॉट 1 ले लिया बेटा, एक ही जन लेते जाओ स्क्रीनशॉट ताकि सबको उसका फायदा हो।
Sir, I have a doubt.
Done sir.
Done, चलिए नेक्स्ट वन।
सर
Sir, hello.
हाँ जी बेटा बोलिए।
सर सर इसमें बिल्स पेएबल भी आएगा ना?
Sir, uh.
व्हाट?
बिल्स पेएबल और bills payable
To bills payable, yes बेटा वो भी आता है, but we have not consider bills payable because bill of exchange के entries I have not yet taught, so therefore we won't consider that entries, we will consider only entries related to basic purchase, sales वगैरह। Okay चलिए, so now let's move to next one.
Okay sir.
Next proforma था आपका क्रेडिटर्स के बाद होमवर्क में, which one?
Sale.
सेल था, सेल का प्रोफॉर्मा था शायद से, हाँ जी सेल्स का proforma. Okay, sales proforma is a screenshot number 2। So sales, sales को आपको क्या याद रखना है, sales is our nominal account as per traditional approach and income as per personal, uh, uh, modern approach. तो सेल्स को हम लोग बोलेंगे क्रेडिट प्लस, इनकम होने की वजह से क्रेडिट प्लस से शुरुआत होगी, डेबिट माइनस से शुरुआत होगी। शुरुआत क्रेडिट साइड से करेंगे बाय कैश, यदि आपने उधारी पे माल बेचा है तो बाय डेटर्स आएगा, ये आपको पता ही है। सो बाय कैश, और यदि उधारी होगी तो बाय डेटर्स, एंड ये अकाउंट ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर होगा। And some students may write to sales return also in sales account. Sales में से सेल्स रिटर्न माइनस होता है तो डेबिट में हम लोग माइनस होने वाले आइटम्स हम लोग डेबिट में लिखेंगे, तो you may write to sales return and then balancing figure is transferred to trading account, or you may show it in trading account separately, sales and sales return. Okay, so both options are open. तो by cash, by debtors and to trading account ये आपको लिखना है। Okay, so by cash, by sales and by sales return ये आपको लिखना है। Uh, sorry, by cash, by debtors ये दो आइटम्स हैं एंड टू ट्रेडिंग अकाउंट। तो स्क्रीनशॉट नंबर 2 आज का होमवर्क का ये क्वेश्चन था। एंड अदर क्वेश्चंस क्या थे बेटा आपके?
सर आप Expense और income
Income and expense. Expense and income.
Okay, income and expense account, very good.
बताने वाले।
So income and expense account आज हम लोग देखेंगे
Sir, I need to write everything in my 100 pages book, right?
in 100 pages book. Yes, this screenshots already they have taken, uh, screenshots of yesterday's proforma.
Yes, sir.
So Akhil, you can finish it first, and this is, I think this is, uh, fifth proforma.
Okay, sir.
So someone will definitely share
Okay. Okay, sir. Thank you.
this proforma at yes.
Uh, it's already there.
विधि आपने शेयर नहीं किया बेटा?
हाँ सर, मैं कर दूँगी आज, मेरा हो गया वैसे।
ओके, सो आप प्लीज शेयर करते जाइए।
ठीक है sir.
Yes, now after that बेटा एक्सपेंस का proforma what we are going to see here. So expense का प्रोफॉर्मा, सो एक्सपेंस का प्रोफॉर्मा कैसा होगा? डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस से शुरुआत होगा। Expense is a nominal account, modern approach के हिसाब से expense is expense only, so it has a modern approach. Expense को डेबिट प्लस आएगा, याद रखो, और नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से भी डेबिट प्लस ही आएगा ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से। नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से इसको कोई ओपनिंग बैलेंस नहीं होता है। So what you have to recall, ये थोड़ा सा टेढ़ा प्रोफॉर्मा है। सो शुरुआत में मैं आपको समझा रहा हूँ ये कैसे याद रखना है। एक्सपेंसेस को आपको याद करने के लिए मैं तरीका बता रहा हूँ, बट आफ्टर that बेटा मैं ये तरीका नहीं बताऊँगा, you can easily answer it. Yes, expenses को कैसे याद करना है। सो एक्सपेंस को याद करने का तरीका <clears throat> debit plus credit minus, ये आपका प्रोफॉर्मा का, यस पहले समझ लीजिए। यहाँ पे मैं लिखूँगा टू कैश, टू कैश ये लिखने वाला हूँ, सिर्फ याद करके लिखना। डेबिट प्लस है तो टू कैश, क्योंकि expenses normally we pay, and expenses जो नेक्स्ट ईयर के अभी पे नहीं किए, which we are going to pay it in the next year. So जैसे डेटर्स उधारी पे होता है वैसा एक्सपेंसेस भी we will postpone this expenditure. Okay, so expenses payable भी हो सकता है। अभी इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ पे जाएगा, तो इसका दूसरा इफेक्ट क्लोजिंग बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में जाएगा। सो सेकंड इफेक्ट ये जाएगा क्लोजिंग बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड पे, क्योंकि every account has two effects. तो इसका दूसरा इफेक्ट किधर जाएगा, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। और ये कहाँ पे जाएगा, तो कैश बुक के पेमेंट साइड में, कैश बुक के पेमेंट साइड में। कैश बुक जो मैं आपको पढ़ाऊँगा थोड़े दिन के बाद, सो कैश बुक के पेमेंट साइड में ये टू कैश जाने वाला है। It's very simple, to cash कहाँ पे जाएगा, तो कैश बुक के पेमेंट साइड में। अभी बेटा कभी-कभी आप क्या करते हो, नेक्स्ट ईयर का खर्चा अब भी पे कर देते हो। So this is not current year का खर्चा, दिस इज नेक्स्ट ईयर का खर्चा, एंड नेक्स्ट ईयर का खर्चा होगा तो इसको प्रीपेड बोला जाता है। और ये कहाँ पे जाता है, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट के एसेट साइड पे जाता है।
क्लोजिंग बैलेंस शीट के एसेट साइड में जाता है, क्लोजिंग बैलेंस शीट के एसेट साइड पे। आज घर पे शांति से इसको पढ़ लेना, so you can easily recall it after doing revision. So today those students who are very comfortable can answer this pro forma, but those students who are not comfortable, you can answer tomorrow. Okay, so by prepaid, ये closing balance sheet asset side, ऐसे आपको याद करना है। Then बेटा what you have to do here, it is now जैसे closing balance sheet liability side है तो वैसा ही opening balance sheet liability side से भी आया होगा। So this is by payable, by payable which is last year's का payable है, last year का बाकी है, तो that is we will write it from, from where we have taken this, from opening balance sheet liability side we got this figure, from opening balance sheet liability side we got this figure, so it's in reverse way, so by payable ऊपर आएगा। And when बेटा लास्ट ईयर का वैसा ही टू प्रीपेड, टू प्रीपेड यहाँ पे दिखेगा, सो टू प्रीपेड ये यहाँ पे दिखने वाला है जो लास्ट ईयर के ओपनिंग बैलेंस शीट के एसेट साइड से आया हुआ है। जैसे क्लोजिंग वाला क्रेडिट में है तो ओपनिंग वाला डेबिट में होगा, ये याद रखो, opening balance sheet asset side. And इसके बाद this account is transfer to P and L account. P and L account में हम लोग इसका बैलेंस ट्रांसफर करते हैं। इसका दूसरा इफेक्ट ये कहाँ पे आएगा, तो बट ऑब्वियस पी एंड एल के डेबिट साइड में we are going to give this second effect. So this is how you are going to prepare your expense proforma. So expense proforma में और क्या आपने जानना चाहिए कि whenever you are paying expenditure, it might be of the last year, it might be of the current year और it might be of the next year. So to cash जो होता है वो लास्ट ईयर का भी हो सकता है, करंट ईयर का भी हो सकता है, नेक्स्ट ईयर का भी हो सकता है। सो जो टू कैश है वो आपका last year, current year, next year का होगा। बट टू पेएबल, अभी टू पेएबल ये हमेशा याद रखो, हमारा पिछले साल का कुछ पैसा देना अभी भी बाकी है, सो ये लास्ट ईयर का हो सकता है या करंट ईयर का हो सकता है। क्लोजिंग पेएबल, क्लोजिंग पेएबल ये लास्ट ईयर का भी बाकी है और करंट ईयर का भी बाकी है, ये आपके हो सकते हैं टू पेएबल लास्ट ईयर और करंट ईयर। और ये जो बाय प्रीपेड होगा जो क्लोजिंग बैलेंस शीट में एसेट साइड में जाएगा, सो ये सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट ईयर का रहने वाला है, ये सिर्फ नेक्स्ट ईयर का रहने वाला है। इसी तरीके से <coughs> ये बाय पेबल जो ओपनिंग का होता है पिछले साल का जो बाकी ओपनिंग में आएगा, सो ये सिर्फ लास्ट ईयर का बाकी रहेगा। एंड जो हमने पिछले साल ही पे कर दिया, जो ओपनिंग प्रीपेड है जो पिछले साल हमने एक्स्ट्रा पे कर दिया, वो करंट ईयर का आपने पिछले साल पे किया होगा या नेक्स्ट ईयर का आपने पिछले साल पे किया होगा। So current year and next year. Sir थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, might be first time when you are doing this, तो you may have some trouble, तो आप लोगों को ये इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसकी प्रैक्टिस करना बहुत ही जरूरी है। सो बाय पी एंड एल जो है वो आपका करंट ईयर में जाने वाला है। बाय पी एंड एल ये कहाँ पे जाएगा, सो पी एंड एल में सिर्फ करंट ईयर का ही खर्चा जाता है एक्रूअल कॉन्सेप्ट ऑफ accounting के हिसाब से। सो जो भी होगा ये करंट ईयर का। This proforma works how?
I am going to tell you, it's very simple, it's very simple how this proforma is going to work. And prepaid को मैं इसमें नहीं डालूंगा, मैं आपको सिंपली ये चीज बताने की कोशिश करूंगा how this proforma works, तो आपको ये प्रोफॉर्मा पे एक भरोसा आ जाएगा। सो सपोज, सपोज मैं सैलरी एग्जाम्पल के साथ आपको लिख के देता हूं। So example of the first year, हम लोग फर्स्ट ईयर का भी देखेंगे, मैं प्रीपेड का एग्जाम्पल आपको नहीं लिख के दूंगा। सो करंट ईयर का एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा, फर्स्ट ईयर का आपको एग्जाम्पल दूंगा। सो फर्स्ट ईयर में try to understand this proforma, this is very important. मैं आपको बताना चाहता हूं कि सपोज मैं एज्यूम करो मैं संगम को paid salary, paid salary to Sangam rupees 15,000 per month. संगम को हम लोग 15,000 per month salary pay कर रहे हैं, but remember, but remember salary is paid on, salary is paid on next year का सेवंथ डेट, नेक्स्ट ईयर के सेवंथ को, नेक्स्ट मंथ के सेवंथ को, सॉरी क्या लिख रहा हूं मैं, नेक्स्ट मंथ के सेवंथ को। तो संगम को सैलरी 15,000 है। एग्जाम्पल समझ में आया आपको? सो मुझे एक बात बताइए, कितने मंथ्स का मैंने पेमेंट किया हुआ है संगम को? संगम को कितने मंथ्स का इस साल पेमेंट
Eleven.
ग्यारह महीने।
करूंगा?
Eleven.
11 मंथ का सर
Eleven. Eleven.
I am not going to pay full 15,000 because very simple reason, if I start from the month of April, April से शुरुआत किया एंड मार्च में आपका होगा, सो अप्रैल की सैलरी कब पे होगी बेटा? सेवंथ मई को,
मई में
करेक्ट है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
और ये मार्च की सैलरी कब होगी?
अप्रैल
नेक्स्ट ईयर के
April.
में।
सेवंथ अप्रैल को। सो टोटल मंथ्स का सैलरी कितना पेमेंट होगा? पेमेंट होगा 11 मंथ्स का ही। कौन सा आउटस्टैंडिंग रहेगा बेटा और कौन से मंथ का आउटस्टैंडिंग रहेगा?
Yes sir.
पेबल
Sir next year का।
नहीं नहीं, कौन से मंथ का आउटस्टैंडिंग है? पेबल मार्च मंथ का, मार्च मंथ का अभी भी पेबल है, वो मैं पे नहीं करूंगा क्योंकि वो सेवंथ अप्रैल को पे करूंगा और 31 मार्च आ चुका है, बराबर है?
March.
सही यस और no?
Yes sir.
so Payment हुआ 11 मंथ्स का इंटू 15,000,
Yes sir.
One lakh sixty five thousand.
1,65,000।
यदि मैं सैलरी अकाउंट ओपन करूंगा, यदि मैं सैलरी अकाउंट ओपन करूंगा, salary debit plus credit minus to cash, कितने मंथ्स का पेमेंट होगा बेटा? 11 months into 15,000, 1,65,000।
11 months.
To payable 1 month का अभी भी पे करना बाकी है मेरे दोस्त, 15,000।
15,000.
बट रिमेंबर, मेरा खर्चा, एक्रूअल कॉन्सेप्ट ऑफ accounting क्या बोलता है, मेरा खर्चा पूरे 12 महीने का दिखेगा, पूरा 12 months I am going to record this expenditure. So 15,000 into 12 महीने, तो ये मेरा कितना दिखेगा बेटा?
One lakh eighty.
One lakh eighty thousand.
One
1,80,000।
Eighty thousand.
सो मेरा खर्चा पूरा दिखेगा 1,80,000। ओके, इट पेड और not paid, we are not concern. हम लोगों को यही कंसर्न है कि मैं इस साल कितना खर्चा किया। पी एंड एल में आपने पे करो या ना पे करो, पी एंड एल को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये याद रखो, वो बोलता है कि आपने, आपके पास उसने 12 महीने का काम किया तो he has to get this salary. Okay, अभी एक साल उसका खत्म हुआ है, सो ईयर 2 में मैं आ जाता हूँ। सो देखो ये फॉर्मूला वर्क किया, to cash to payable by P and L. अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ ईयर 2 में ये पोजीशन क्या होगी। ईयर 2 में सपोज वी विल एज्यूम कि उसकी सैलरी इंक्रीज, हमने सैलरी इंक्रीज किया टू रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड, हमने उसकी सैलरी इंक्रीज की बेटा 20,000 रुपया पर मंथ। अभी 20,000 रुपया पर मंथ हमने सैलरी इंक्रीज करने के बाद now you can easily identify. अभी मुझे एक बात बताओ, हमने जो उसको सैलरी पे किया ये पिछले साल का 15,000 पे किया होगा, से यस और नो? पेमेंट में
Yes sir.
Yes sir.
एक महीने का 15,000 जो पिछले साल का बाकी था ये इस साल पे किया 15,000, और इस साल 20,000 कितने महीने का पे करेंगे बेटा?
ग्यारह महीने।
20,000 फुल 12 मंथ्स
Eleven.
ग्यारह.
का पे करेंगे या ओनली 11 मंथ्स का पे करेंगे?
Eleven.
Eleven.
Eleven month.
Eleven.
11 months.
ओनली 11 मंथ्स का पे करेंगे। सो पेमेंट मेरा होगा 15,000 of last year and 20,000 of the yes current year. तो one
Two lakh thirty-five thousand.
Two lakh thirty thousand.
Two lakh thirty-five thousand.
Two thirty five.
two thirty five. Let's see 235 आपको फॉर्मेट से आता है या नहीं आता है। पेमेंट मैंने यहाँ पे लिख के दिया है, बट फॉर्मूला वर्क्स। फॉर्मूला कैसा, फॉर्मेट वर्क्स कैसे होगा? सो, पिछले साल का कितना बाकी था बाय पेएबल, मार्च का आउटस्टैंडिंग था, मार्च लास्ट ईयर का ओपनिंग आउटस्टैंडिंग था।
15,000.
सो, ये लास्ट ईयर का कितना बाकी था बेटा?
Fifty thousand.
15,000। मैंने बोला पी एंड एल को कोई फर्क नहीं पड़ता, पी एंड एल को 20,000 ये दिखेगा पूरे 12 महीने के लिए। खर्चा इस साल में जितना सैलरी का खर्चा होगा ये पूरा दिखेगा 20,000 इंटू बारह, दो लाख
Two lakh forty.
Two lakh forty thousand.
चालीस हजार। So two lakh forty thousand and to payable, to payable ये करंट ईयर का क्लोजिंग, करंट मार्च महीने का, मार्च महीने का करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग एक महीने का कितना बाकी है?
Twenty thousand sir.
बीस हजार।
20,000।
Twenty thousand.
और जो मेरा बैलेंसिंग फिगर आएगा चेक करो, टू कैश आपको यही फिगर मिलनी चाहिए।
Two lakh thirty five thousand. Yes sir.
Yes, मिल रही है क्या? 2,35,000 और यही फिगर मिलेगी।
Yes sir.
और ये मैं अकाउंट वर्क होता है, यदि आप फॉर्मेट में सिर्फ फिगर्स डाउन करते हो, राइट डाउन करते हो, तो you will get this answer very easily 2,55,000।
Yes.
So इसीलिए लेजर प्रोफॉर्मा जानना बहुत जरूरी है। So you must know what are the proformas of ledger accounts and this is how we prepare ledger का proforma and ledger gives answer and this will help you for your final accounts के problems and non profit organisation and even accounts from incomplete record. तो वहां पे इसका बहुत बड़ा फायदा होगा। सो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप लोग इसको अच्छे से समझ लो। समझ लिया तो आपको 100% दिमाग में बैठने वाला है। This is very important. मैं एक ही आपको बात वापस बताऊंगा कि आप लोग इस प्रोफॉर्मास को अच्छे से याद कर लो और ये यदि आपने याद कर लिया तो बहुत ही इजीली आपको कोई भी फाइनल अकाउंट का प्रोफॉर्मा आएगा। सो एक बार मैं वापस से आपकी revision ले रहा हूं और कल आप में से आज कोई बोलना चाहता है तो बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। सो मैंने कैसे किया बेटा एक्सपेंस अकाउंट का प्रोफॉर्मा, वेरी सिंपली मैंने बोला ये नॉमिनल अकाउंट होने की वजह से डेबिट प्लस होगा, क्रेडिट माइनस होगा, इसका कोई ओपनिंग बैलेंस नहीं आता है तो to balance brought down by balance carried down लिखना नहीं है। सो यहाँ पे याद करते टाइम जब आप लिखने के स्टेज पे हो तो आपको कैसे याद रखना है, टू कैश आएगा सर, To cash आएगा, टू पेबल आएगा,
To cash.
To payable.
By prepaid last line पे आएगा, वही टू प्रीपेड फर्स्ट लाइन पे आएगा एंड बाय पेबल
By prepaid.
By payable.
Pay.
आपका फर्स्ट लाइन पे आएगा एंड बैलेंसिंग फिगर को सर आप बाय पी एंड एल बोलोगे।
And by P and
ये होता है logical learning of proforma. Magical कैसे याद आना है तो एक्सपेंस को याद करते टाइम मैजिकली कैसे करेंगे, आपको बोलना है टू प्रीपेड बाय प्रीपेड। मैं ऐसा बोलना है आपको, जब भी, भी मैं प्रोफॉर्मा पूछूंगा तो आपको इस सीक्वेंस में बोलना है to prepaid by prepaid by payable to payable,
To payable.
3 number पे टू पेबल एंड उसके बाद बेटा By payable to payable के बाद आप तीन नंबर, चार number, to cash and by P and L, ये आपका लास्ट का प्रोफॉर्मा के हिसाब से आएगा।
By PNL.
So to cash and by P and L ये आपका एंड होगा। सो, इस तरीके से बेटा आपको बोलना है बोलते टाइम, पर सीखते टाइम आपको कैसे बोलना है, ये पाँच नंबर और छह नंबर सीखते टाइम आपको बोलना है to cash, to payable, by prepaid, to prepaid, by payable and balancing figure by P and L. So learning proforma, to cash, to payable, by prepaid, to prepaid, by payable and balancing figure is to by P and L. और जब आपको थोड़ा आप तेज बोलना शुरू करोगे, so to prepaid, by prepaid, by payable, to payable, to cash, by P and L, एकदम सिंपल। और ये कौन से कौन से ईयर का है ये आपको अभी याद रहेगा तो बहुत अच्छी बात है। सो कैश ये last year, current year, next year का होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे current year, next year, next year सब में है नहीं, ये लास्ट वाले में नेक्स्ट ईयर नहीं है, पर करंट ईयर सब में है। ये साइड पे करंट ईयर सब में है, प्रीपेड होगा तो नेक्स्ट ईयर, पेएबल होगा तो लास्ट ईयर। और ये साइड तो बहुत सिंपल है, last year, current year, next year. ये साइड बहुत सिंपल है। पी एंड एल वाले साइड में कोई दिक्कत नहीं होती है, वो last year, current year, next year, ये सब सिंपली प्रोफॉर्मा याद रख सकते हो। पर प्रीपेड में आपको याद रखते टाइम याद रखना है current year, next year, last year, current year, next year, to cash में आएगा एंड टू पेएबल में लास्ट ईयर और करंट ईयर। सो इस तरीके से प्रोफॉर्मा याद रखना बेटा। इसके ऊपर ग्रीप आने को थोड़ा टाइम लगेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, दो चार बार प्रोफॉर्मा लिख के देखना पड़ेगा, नो डाउट लॉजिकली भी समझ के लेना पड़ेगा। एंड आपको एग्जाम में कोई भी प्रोविजन आई तो ये बहुत सिंपल हो जाती है। एक्सपेंस इनकम के प्रोफॉर्मा में याद करने को मैंने विथ एग्जांपल आपको लिख के दिया है। If you want to take this screenshot of this example you can take it. Yes, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बहुत बढ़िया तरीके से। ये मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है। I hope you understood it properly.
Yes sir.
Yes, ले लिया स्क्रीनशॉट बेटा, जय ले रहा है शायद से स्क्रीनशॉट।
Yes sir.
यस, एग्जाम्पल भी ले सकते हो। एक सेकंड, एक सेकंड, एग्जाम्पल को थोड़ा सा छोटा करता हूँ ताकि आप एग्जाम्पल फर्स्ट ईयर का पूरा ले सकोगे। इसको लिखना अच्छे से। जितना भी बच्चा यूट्यूब पे देख रहा है बेटा, पॉज करके आपके हंड्रेड पेजेस के बुक में रखना। यदि पास होने का एक सिंपल मंत्र है रिविजन्स, और रिविजन्स के टाइम पे आपके हंड्रेड पेजेस की बुक बहुत काम में आती है।
Done sir.
तब आपको पूरा ये याद हो जाता है कि सर ने क्या-क्या लिया था। जो एंड तक मेरे साथ रहेगा एटी प्लस वो करके पास होके रहेगा। अब भी आपने देखा होगा बहुत सारे स्टूडेंट्स एटी प्लस में हैं।
Sir थोड़ा सा लेफ्ट साइड स्लाइड कर दीजिए इसे।
जूम बस, yes, year two
Done sir.
And बस इतना ही प्रोफॉर्मा था। सो ये प्रोफॉर्मा आप देख सकते हो,
सर नंबरिंग के बाद परफॉर्मेंस दिखा
किसी को बोल के देखना। हाँ जी बेटा, क्या बोल रहे हैं?
नंबरिंग का जो आपने नंबरिंग
<coughs> यस दीप, आवाज नहीं आ रहा है।
आपने जो नंबरिंग करके दी ना,
अच्छा, नंबरिंग, नंबरिंग अभी उसने भेज दिया आई थिंक ग्रुप पे, लाइन से ही भेज दिया।
आपने जो नंबरिंग, हाँ हाँ।
मैं चेक कर रहा था ना तो उसने बराबर भेजा है लाइन से।
सर अभी जो लिया है वो अभी दो मिनट में सेंड कर रहा हूँ।
हाँ तो उसने सब लाइन पे ही भेजा हुआ है, सो डोंट वरी। और ये हर्षा को कोई तो रोको यार, मैं एडमिन भी नहीं हूँ, वो उसको ठीक है, सबका लिख के हो जाने दो फिर करो।
सर।
हाँ जी
सर एक डाउट था।
बोलो प्रताप।
सर ये हमने फिफ्टीन थाउजेंड फर्स्ट ईयर में पेमेंट करना बाकी था, ओके।
हाँ जी,
सर वो हमने सेकंड ईयर में आपके एग्जांपल में पेमेंट कर दिया और सेकंड ईयर में भी बाकी रहा तो उसको कहाँ पे रिकॉर्ड करना?
तो फिर वो टू पेएबल में वापस से आएगा ना बेटा, वही तो मैं बोल रहा हूँ ना, जो पेएबल होगा तो ये सेकंड ईयर में फिर बीस हजार प्लस पंद्रह हजार थर्टी फाइव थाउजेंड दिखता था वो क्लोजिंग में, इधर इधर समझा।
हाँ सर।
सो टू पेएबल तेरा ट्वेंटी थाउजेंड प्लस फिफ्टीन थाउजेंड दोनों मिला के थर्टी फाइव थाउजेंड आता था फिर।
Okay sir.
ओके, सो सिर्फ प्रोफॉर्मा में जो भी पेएबल बैलेंस होगा वो तू लिख दे, पी एंड एल में इस साल का जाएगा, बाय पेएबल ओपनिंग में आएगा, बैलेंसिंग फिगर टू कैश आएगा, तो it's very simple, P and L is very simple बेटा। Okay, So to cash ये अपने को सीखना है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन चैप्टर में, मैं प्लस माइनस सिखाता नहीं हूँ, आई एम अगेंस्ट ऑफ।
Okay sir.
आपने अभी देखो, आपने, आपने जो सीखा हुआ है, आपने इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जो सीखा हुआ है, मैं आपको वो बताने की कोशिश करता हूँ, वो बताने की कोशिश करता हूँ। पी एंड एल में अभी आप सिर्फ फर्स्ट ईयर का accounting किए हो, सेकंड ईयर का accounting आपको कभी भी ट्रायल बैलेंस में सिखाया गया नहीं है। सो दो students who already done this in the eleven twelfth standard बेटा, सो यू आर नॉट अवेयर कि योर ट्रायल बैलेंस, देखो मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो ट्रायल बैलेंस में दिखता है, ट्रायल बैलेंस में आपके क्या दिखता है मैं ये बताता हूँ। क्वेश्चन कैसे फॉर्म होता था, कभी आपने गौर नहीं किया होगा क्वेश्चन कैसे आता था इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। सो ट्रायल बैलेंस में आपका कौन सा आइटम दिखता था? सैलरी, यस बराबर है, सैलरी आइटम दिखता था।
Yes.
अभी ये सैलरी कौन सा दिखता था?
Yes sir.
तो ये सैलरी जो आपने पेमेंट्स किए हुए हैं, मतलब जिसका साइन है, जिसका वाउचर है, वो वाउचर के ऊपर कितना आपने आज तक कितना पेमेंट किया। देखो मैं, मैं तुरंत क्या करता हूँ, मेरे एम्प्लॉय की साइन लेता हूँ, जैसे भी मैं उसको पेमेंट करूंगा तो मैं वाउचर बनाऊंगा, ये वाउचर रहेगा या उसकी सैलरी स्लिप बनती है, उसकी एक सैलरी स्लिप बनेगी। तो उसके सैलरी स्लिप के हिसाब से मेरा accounting क्या बोलेगा, मेरा अकाउंटेंट बोलेगा कि सर हमने उसको जब भी जब भी पेमेंट किया है उसकी एंट्री हमने पास की है। अभी जिसकी एंट्री उन्होंने पास नहीं की है उसको बोलते हैं एडजस्टमेंट एंट्री। उसको क्या बोलते हैं बेटा? एडजस्टमेंट एंट्री। एडजस्टमेंट एंट्री मतलब क्या होती है?
Adjust.
जिसका कोई भी प्रूफ नहीं है, क्योंकि उसको अभी तक सैलरी दी नहीं, तो मैंने उसका साइन लिया है क्या, कौन से महीने का सैलरी दिया नहीं उसको, मार्च महीने का।
मार्च.
मार्च महीने का फिर उसका सैलरी पेमेंट नहीं है तो उसका वाउचर रहेगा क्या? उसका साइन होगा क्या उसके ऊपर?
नहीं।
No
उसने पेमेंट ही नहीं लिया तो क्यों वो साइन करेगा? बराबर है। तो मेरा उसका कोई सपोर्टिंग मेरे पास नहीं है, कोई भी सपोर्टिंग मेरे पास नहीं है, पर मुझे पता है कि मुझे ये एंट्री करनी पड़ेगी क्योंकि एक्रूअल कॉन्सेप्ट बोलता है कि ये एंट्री करना पड़ेगा। तो मेरा एडजस्टमेंट एंट्री में क्या लिखा रहेगा? Salary outstanding of 1 month. आया समझ में? Salary outstanding of 1 month, ये मुझे पता है, इसका कोई सपोर्टिंग नहीं है, इसका कोई सैलरी स्लिप नहीं है। सैलरी स्लिप कितने महीने की है? सिर्फ 11 मंथ्स की है। फिर आप लोग क्या करते थे, फिर आप लोग क्या करते थे मैं आपको समझाता हूं। फिर आप लोग ऐसा पी एंड एल में जाते थे, पी एंड एल में लिखते थे सैलरी इनर कॉलम में सैलरी लिखते थे 1,65,000, प्लस उसमें ऐड करना सिखाया जाता था, ऐड करना सिखाया जाता था 15,000, और दूसरा इफेक्ट आपको सिखाया जाता था लाइबिलिटी साइड पे लिखो आउटस्टैंडिंग सैलरी 15,000। से यस और नो, ऐसा ही सिखाया गया था।
Yes sir.
yes sir.
हाँ, और आपने
Yes.
Yes sir.
कभी ये गौर ही नहीं किया होगा कि पी एंड एल में एक्रूड पूरे 12 महीने की सैलरी जाती है, इसीलिए टी फॉर्मेट में याद करो।
हाँ सर।
अभी जो इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सिखाया था वो फर्स्ट ईयर का सिर्फ सिखाया था, फिर सेकंड ईयर में कभी ये प्रोफॉर्मा वर्कआउट नहीं होगा, ये लेजर का प्रोफॉर्मा ही वर्कआउट होगा, ये प्रोफॉर्मा कभी वर्कआउट नहीं होगा। कौन से स्टैंडर्ड में बेटा? आपके सेकंड ईयर, क्योंकि सेकंड ईयर का फाइनल अकाउंट आपको कभी सिखाया ही नहीं। और इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं, इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि आपको क्या करना चाहिए, लेजर के प्रोफॉर्मा द्वारा ये सब याद करना चाहिए। कौन से प्रोफॉर्मा द्वारा याद करना चाहिए? लेजर के प्रोफॉर्मा थ्रू।
Ledger.
समझे या नहीं समझे?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
सो, कोई प्रोफॉर्मा बोलना चाहता है?
Yes sir, मैं बोलना चाहती हूँ।
हाँ जी बेटा बोलिए।
Expense account debit plus credit minus. Expense में टू प्रीपेड जो करंट ईयर और नेक्स्ट ईयर पे होता है, बाय और ये ओपनिंग बैलेंस है असेट साइड, और बाय प्रीपेड ये नेक्स्ट ईयर पे होता है, ये क्लोजिंग बैलेंस है।
हम्म,
बाय पेबल जो ये लास्ट ईयर का होता है और ये ओपनिंग बैलेंस लाइबिलिटी है। और to, to पे, टू पेबल जो लास्ट ईयर और करंट ईयर पे होता है, टू कैश जो कैश बैलेंस है।
to prepaid बहुत गलत प्रोफॉर्मा बताया जा रहा है, मतलब एक तो लॉजिकली बताओ नहीं तो मैजिकली बताओ।
और ओके।
कौन से हिस्से बता रहे हो आप? मतलब आइदर आप लॉजिकली जा रहे हो या to prepaid by prepaid by payable to payable to cash by P and L. एक तो वैसा बताओ, जब आपको पूरा एक्सप्लेन करना है करंट ईयर नेक्स्ट ईयर तो अपने लॉजिकल प्रोफॉर्मा से ही जाना चाहिए। ओके,
ओके सर, तो
हाँ, सो लॉजिकली जा रहे हो क्या आप?
नहीं, मैं लॉजिकली नहीं कर रही हूँ, तो मैं
लॉज नहीं, लॉजिकली आप फिर वो लाइन बाय लाइन जाओ, मतलब हाँ पहले क्या आएगा सैलरी में बताता हूँ आपको, एक्सपेंस में पहले लॉजिकल में क्या आएगा, टू कैश, फिर to payable, closing, by prepaid, to prepaid, by payable and by P and L.
प्रिपेयर। अच्छा, टू cash payable.
ये लॉजिकल वन है, मतलब आपको पूरा बोलना है कौन से ईयर का है। तो टू कैश से शुरू करो, टू कैश से शुरू करो, to payable, by prepaid, to prepaid and then by payable, ये पाँच नंबर पे, समझा? एंड छह नंबर पे by P and L.
Okay sir, bye पे।
Kareena ji, Kareena
हाँ जी सर।
चलो बोलो बेटा एक बार बिना देखे,
सर कौन सा परफॉर्मा?
अभी कौन सा चल रहा है, कौन सा प्रोफॉर्मा चल रहा है अभी? एक्सपेंस ही चल रहा है ना?
सर मैं बोलना चाहूँ?
हाँ जी बेटा बोले। करीना क्या हुआ है तुझे बेटा?
सर मैं एक्सपेंस का बता रहा हूँ। To cash, to payable, by prepaid, to prepaid.
एक सेकंड
शुरू से सर, शुरू से बताऊँ क्या?
आराम से बता ना।
ठीक है, ठीक है। To cash, to payable, by prepaid, to prepaid, by payable, by P and L.
हाँ, To prepaid, by payable, by P and L. To cash कौन से ईयर का होगा बेटा?
Yes sir. Sir current year का भी होगा, नेक्स्ट ईयर का भी होगा, लास्ट ईयर का भी होगा।
तो पहले लास्ट ईयर बोलना। हाँ, टू पेएबल कौन से ईयर का होगा?
सर ये करंट ईयर का होगा।
क्यों लास्ट ईयर का पेएबल क्लोजिंग नहीं हो सकता है? लास्ट ईयर का अभी भी देना बाकी नहीं हो सकता है क्या?
यस सर, हाँ हाँ। हाँ सर, हाँ सर, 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 हो सकता है, हाँ।
हो सकता है। By prepaid,
By prepaid sir next year का है।
by P and L
ये करंट ईयर का है।
current year, जल्दी जल्दी बोल बेटा। बाय पेएबल लास्ट ईयर और ये करंट ईयर और next year.
Yes sir. Okay sir, okay sir, ये याद नहीं था थोड़ा सा।
याद एक इसमें होना चाहिए बेटा, सीए स्टूडेंट्स को एक ही बार बोला तो दिमाग में पूरा कॉन्सेप्ट बैठ जाना चाहिए, तो वो सीए स्टूडेंट है, मतलब फिर आपका हंड्रेड परसेंट फोकस नहीं है। मुझे एक बात बताइए, किधर में मैंने शॉर्टकट मारा क्या बेटा?
No sir.
नो। तो मुझे एक जेन्युइनली बता कि हम लोग पहले इसमें क्यों नहीं समझ पाएँगे?
एकदम इजी है, आप लोगों को एक ही इसमें आना चाहिए।
एक्सक्यूज मी सर।
यस बेटा स्नेहा बोलो।
सर एक बार इनकम का परफॉर्मर रिकॉल करा दीजिए।
एक इनकम का भी बताऊंगा अभी, इसके बाद इनकम, पहले एक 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 कर रहे हैं ना स्नेहा, इसके बाद इनकम पे आएंगे।
Okay sir.
ओके, सो पहले आपने ये प्रोफॉर्मा पढ़ लिया पूरा। चलो मैं आज नहीं पूछूंगा आपको ईयर वाइज, पर मुझे एक्सपेक्टेड क्या है कि कोई भी चीज मैं आपको पहली बार समझाता हूँ नहीं होता है, मुझे भी पता है कि फर्स्ट इसमें समझना is very difficult starting phase में। मतलब ये महीना आपका ऐसा नहीं होगा कि ये महीने में आप लोग मैंने बोलने के बाद तुरंत बोलना शुरू किया, पर जो स्टूडेंट्स फोकस करते हैं, जो दिमाग में हजार चीजें नहीं रखते हैं, जेन्युइनली बताओ, अभी मैं एक्सप्लेन कर रहा था, एक भी थॉट आपके दिमाग में नहीं आया, सिर्फ और सिर्फ आपका फुल फोकस ये इसी पे था, एक्सपेंडिचर। ऐसे कितने स्टूडेंट थे सर मेरे मन में एक भी थॉट नहीं आया, एक भी थॉट, मेरा फुल फोकस आपके बोलने पे था, फुल फोकस आपके बोलने पे था, मैंने दिमाग में कुछ भी चीज नहीं आया, इलेवन ट्वेल्थ का या और कुछ पढ़ाई के छोड़ के कुछ, और मेरे मम्मी पापा की सोच, मेरे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की सोच, कुछ भी मेरे दिमाग में नहीं था। मेरे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ आपके वर्ड्स चल रहे थे। ऐसे कितने स्टूडेंट्स थे, ईमानदारी से बताओ, ईमानदारी से हैंड रेज कीजिए।
Yes sir.
कुमकुम थी, स्नेहा थी,
Yes sir.
अमर, सानिका, विधि, रौनक, मनीषा, अंश भी नहीं था, जयराम था। अंश क्या दिमाग में आ रहा था बेटा?
नहीं नहीं सर, नहीं नहीं कुछ नहीं सर, मैं इसी पे फोकस कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं है।
पर एक बार भी तेरे मन में दूसरा थॉट नहीं आया बेटा, एक बार भी
मैं नहीं नहीं सर, मैं बता भी सकता हूँ परफॉर्मेंस सर, मुझे याद है।
नहीं? याद है ठीक है, बट एक बार भी आप डिस्ट्रैक्ट नहीं हुए।
नहीं सर, आपकी एनर्जी बहुत अलग है सर, मतलब मैं बैठता हूँ तो आपकी तरफ ही फोकस रहता है।
हंड्रेड परसेंट। पलक आपका था बेटा फोकस, सच बता बेटा।
यस।
सर एक्चुअल में आप इलेवन ट्वेल्व का बताए थे तो वही सोच रही थी कि ये मतलब इतने अच्छे से नहीं पढ़ा।
ठीक है, यस। सो इलेवन ट्वेल्थ का आपके दिमाग में चलना चालू हो गया, बराबर है?
Yes sir.
ठीक है, कोई बात नहीं बेटा। हंड्रेड परसेंट देखो, आपको एक ही बात बता रहा हूँ, मतलब I know at your age is very difficult, distract होते हो, बार बार दिमाग में बहुत अलग अलग सोच आती है, ये मैं भी बोल रहा हूँ, पर पिछले एक साल से बेटा, मैं वन ईयर से मैंने ठान लिया कि नहीं, अभी बस अपने पाँच साल छः साल बचे हुए हैं टीचिंग करियर के, and I will give my hundred percent, क्योंकि after forty five forty seven I don't think कि मैं इतना एनर्जी से बोल पाऊंगा। तो I have decided कि मुझे हंड्रेड परसेंट आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाना है। मेरे में टैलेंट है, यस मुझे पता है वो है, मैं आप लोगों को अच्छा सिखा पाऊंगा, यस बाय एक्सपीरियंस मुझे ये भी पता है कि मैं आपके दिमाग में कोई भी कॉन्सेप्ट बहुत इजीली ठूस सकता हूँ, कोई भी स्टूडेंट रहने दो। मतलब यदि आपकी मम्मी भी पापा भी सीरियस हो गए आप पढ़ाई के बारे में और उन्होंने डिसाइड किया फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड का बच्चा भी रहेगा, वो बोलेगा कि मुझे अकाउंट सीखना है, तो इजीली मैं दक्ष को भी रूल्स याद करवा के दे सकता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, दक्ष को रूल्स आते भी है। तो पर आप लोगों का थिंकिंग लेवल उनसे बड़ा है, लॉजिक आपका बड़ा है और आपको सीए करना ही है। मेरे दिमाग में आप कभी भी आओ, आप क्लास के बाद भी, अभी आज आपका क्लास होने के बाद मैं आपको एक सिंपली स्केड्यूल बताता हूं। तुरंत टेन ओ क्लॉक से लेके वन ओ क्लॉक तक मेरा अभी आज का स्केड्यूल, फुल डे का स्केड्यूल मेरा डिसाइडेड होता है कि आज मैं क्या करूंगा। ये मुझे fm के टेस्ट योर नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस अपने स्टूडेंट्स के लेने हैं, वो रिकॉर्डिंग करना है। सो टेन टू वन, तो उनको मैंने टेन टू वन जूम पे बुलाया हुआ है। वन टू टू मेरे पास टाइम है, उसमें ऑफिस का काम चालू है, तो इंटीरियर वाले को बस एक घंटा मैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा दे सकता हूँ। सो वन टू टू मैं वहाँ पे उसको बुलाया। टू ओ क्लॉक को बेटा मेरा टू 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 फिफ्टीन तक या टू थर्टी तक मेरा लंच हो जाएगा, ये मेरा डिसाइडेड स्केड्यूल है। टू थर्टी टू फोर थर्टी मेरा costing का बैच रहेगा, जहां पे मुझे थोड़ा बहुत स्टैंडर्ड costing के क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। एंड फोर थर्टी, सॉरी, फोर थर्टी टू सिक्स थर्टी ये मेरा fm का दूसरा टॉपिक जो मैं वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट आज शुरू करने वाला हूँ, ये भी डिसाइडेड है, छः दिन में मुझे कंप्लीट करना है। सिक्स थर्टी टू एट मेरा नोट्स निकालने का टाइम है और होटल पे जाके थोड़ा सा मुझे उस टाइम पे क्या साफ सफाई की है वो नीचे जाके मुझे चेक करना पड़ेगा। एट ओ क्लॉक से एट थर्टी से एट टू एट थर्टी मेरा डिनर हो जाएगा। एट थर्टी टू नाइन थर्टी ये मेरा, अ, एक सीएस का एग्जीक्यूटिव का बैच रहेगा, एंड 9:30 टू 11 ये मैं जिम की तैयारी और वहाँ पे एक घंटा जाऊँगा। इलेवन ओ क्लॉक को मैं रेस्टोरेंट पे जाऊँगा, 3 बजे तक, 2 बजे तक मेरा हिसाब रहेगा या जो भी पिछले आउटस्टैंडिंग बिल से अभी पगार करने हैं, सो सैलरी करना है, तो ये पूरा चीज़ें अभी ये मेरा पूरा दिन भर का स्केड्यूल है। अभी देखो आपका, आपका लेक्चर मेरा सुबह 8:30 और 3 से बेटा उतनी तो मुझे नींद, 3 बजे से मेरी नींद लगती है। 3 बजे भी बेटा मैं जब 1 घंटा ये देखता हूँ, मैं दिन भर के न्यूज़, सोने के पहले क्या-क्या हुआ रहेगा, मार्केट में क्या चल रहा है, ये सभी न्यूज़ को एक बार देखता हूँ। एंड 3 बजे से आठ साढ़े आठ बजे तक मुझे साढ़े पाँच घंटे की तो नींद लगती है। So this is my schedule. मतलब दिमाग में आप शुरुआत से देखो, कोई भी इंसान पूरा मैनेज कर रहा है, मुझे ये भी चीज पता है कि मुझे कौन से टाइम पे किसको टाइम देना है, उसके अलावा and that discipline is required in your life. आपको यहाँ पे जो चेहरा दिखेगा वो एकदम अलग चेहरा दिखेगा, दूसरे मैं रेस्टोरेंट में गया तो उधर मेरा चेहरा अलग दिखेगा, वहां पे मुझे बहुत ज्यादा डांटना पड़ता है यहाँ पे उनको, क्योंकि आप उनको समझ के कुछ फायदा नहीं है, कुछ भी समझाओ वो लोग समझने वाले नहीं है, वहां पे गालियां देके काम करवा के लेना पड़ता है। तो ये चीजें मतलब प्रोफेशन का एग्जैक्टली रिवर्स टर्न वहां पे मारना पड़ता है। सर आप इतने टाइम पढ़ने के बाद भी, पढ़ाने के बाद भी, हाँ इसमें बीच में कुछ ना कुछ मेरा एडवर्टाइजमेंट का दिमाग में रहेगा कि मुझे ये एडवर्टाइज करनी है, वो एडवर्टाइज करनी है, तो वो भी दिमाग में चलाना पड़ता है, क्योंकि मैं social media से ये साल में मैं इतना एक्टिव हुआ, मतलब 8 महीने पहले, वो भी ऐसा एक कांड हो गया, वो कभी मैं बताऊंगा आपको कि क्या कांड हुआ था, कभी ना कभी एक्सप्लेन करूंगा, फिर मैं क्यों मैं ऑफलाइन से ऑनलाइन में आ गया पूरा, और वो ध्यान में क्या क्या आया, वो एक आध दिन मैं आपको स्टोरी बताऊंगा। पर ये मोटिवेशन आपको रहना चाहिए कि फुल डे, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि मैं बिग फोर में या इधर भी गया रहता तो मेरा लाइफ वहाँ पे बहुत इजी होता था, वो लोग भी काम कर रहे, मैं भी काम ही कर रहा हूँ, पर मुझे यहाँ पे ये मैं एंजॉय करते हुए काम कर रहा हूँ। और मैं ये भी बोलता हूँ कि ऐसा नहीं है कि मुझे पता है मेरे टैलेंट के आगे मैं जो पैसा कमा रहा हूँ वो बहुत ही कम है, ऐसा ही मैं बोलूँगा कि मैं जिस तरीके का नॉलेज, क्योंकि मैंने इतने वाहियात लेक्चर्स देखे हुए हैं और मैं ये देखता रहता हूँ कि कुछ टीचर्स, अभी मैं नाम नहीं लूंगा, कि वो स्टूडेंट को सिर्फ कुछ भी लॉजिकली बताते नहीं है, ये इधर आया, ये इधर आया, ये इधर आया, ये इधर आया, खत्म अकाउंट्स। और ये आप लोग भी जानते हो, आप भी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े हुए हो, आप भी बहुत फैकल्टीज के लेक्चर देखे रहेंगे, एक ही इंसान आपको समझ में आया रहेगा नहीं ये हर चीज को कोरिलेट करता है, इधर से उधर, उधर से इधर।
और ये लॉजिकल टीचिंग पे मेरा भरोसा है। तो मैं ये क्यों बोल रहा हूं कि ये फोकस आपने हटाना नहीं चाहिए। अभी मैं, मुझे बताओ, मेरे दिमाग में अभी मैं आपको सिखा रहा हूं और मेरे दिमाग में अभी कुछ तो अलग चलेगा, तो आपको भी मजा नहीं आएगा, मुझे भी मजा नहीं आएगा, टेंशन मुझे भी रहते हैं। और आप लोगों को ऐसा है क्या कि ये जर्नी जो आपको करनी है सिर्फ 4 साल की मेहनत है, 4 से 5 साल, उसमें भी मैं बोलता हूँ ये 4 महीने इंटर के 8 महीने मेहनत, फिर से उसके बाद 2 साल का गैप, 2 साल की आपकी आर्टिकलशिप जहां पे आप बहुत सारी चीजें सीखोगे, एंड उसके बाद बेटा आपका वापस से CA final, and CA final के बाद 1 साल की आर्टिकलशिप है, जो भी कोर्स है आपका। बेटा मेरे टाइम पे ये 3 साल था, मतलब बहुत बड़ा गैप रहता था। ना होते थे social media, ना होता था कुछ। हमारे टाइम पे सिर्फ क्लास में जाओ, लेक्चर बंक हुआ ना, बैकअप सिस्टम होता था, लेक्चर में लिंक ही नहीं लगती थी, फिर घर पे आके वापस से पढ़ो। अब 15-15 घंटे बेटा ये मैं लेके बैठता था, तब जाके मेरे लॉजिक क्लियर होते थे। यहाँ पे बताने वाला भी हमें कोई नहीं था। पूरे पुणे में एक क्लास चलता था, वो भी मतलब बहुत ही टाइम पास का कि सर आए आए नहीं आए नहीं आए, हम लोगों मतलब उसके ऊपर मैं अभी जाऊंगा नहीं, अभी तो बहुत कंपटीशन है, बहुत सारे लोग इसमें आ गए हैं। पर फोकस हर बार क्यों हटता है, ये मेरा सबसे पहला पॉइंट है कि 10 बार आपको ये पॉइंट क्यों बताना पड़ता है कि पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, ध्यान दो, ये आपकी ड्यूटी है। आपकी मम्मी रहेगी एक आध दिन टाइम पास ठीक है, कभी वो उसके ड्यूटी से बेटा मतलब पापा भी रहेंगे, सुबह ऑफिस निकलते या बिजनेस पे निकलते, जहां पे भी रहेंगे, वो उनकी ड्यूटी फॉलो कर रहे हैं ना। तो हमें ये टाइम कितना मिला है, सिर्फ 4 साल, और उसमें पूरी जिंदगी सेट होने वाली है। सब फेल हुए तो भी चलेगा, पर फेल क्यों होगा यदि आप लॉजिकल पढ़ोगे तो। फेल होने वाले बच्चों का तो मुझे समझ में नहीं आता, भाई तू कितना भी कर ले तेरे लॉजिक क्लियर होंगे ना तो 250 मार्क्स तो मिनिमम दे ही देगी इंस्टीट्यूट। क्यों नहीं देगी इंस्टीट्यूट? लैंग्वेज डजंट मैटर, आप कौन से, अ, इससे आए हुए हो, वर्नाक्यूलर मीडियम है, कुछ भी है, कुछ मैटर नहीं करता। पर अभी देखो कितने लोगों ने हैंड रेज किए, सिर्फ 6 से 7 लोग। बोलना चाहिए तो अरे सर के साथ हम लोग क्यों ज्वाइन किए कि सर के साथ हम लोग बोल सकते हैं, वही नहीं बोला तो कैसे होगा, गलत बोला। अभी मैंने कितनी बार, एक बार नहीं 4 बार प्रोफॉर्मा बताया, तो भी आपने वो प्रोफॉर्मा सेम लाइन से बताया ही नहीं। To cash, to payable, by prepaid, फिर ऊपर आएगा to prepaid, by payable and then by P and L. कैसे प्रोफॉर्मा बोलना चाहिए? सबसे पहले to cash, to payable, by prepaid, to prepaid, by payable and by P and L.
प्रोफॉर्मा बोलने का भी एक तरीका है। चलो कोई बात नहीं, आज अच्छे से इसको याद करना। अभी और एक प्रोफॉर्मा पे आते हैं और मुझे ना आपकी कमिटमेंट चाहिए बस, बाकी कुछ भी नहीं। कल मैंने ग-, गुप्ता सर, गुरु गुप्ता सर से भी बात किया कि चलो मेरे बच्चों को लॉ में डिफिकल्टी है तो सर हम लोग कुछ तो करते हैं। आज गौरव सर से बात कर लूँगा ताकि एक मैं भी अच्छा ग्रुप ही बनाना चाहता हूँ ना। मैं कोई भी फैकल्टी को आपको रेकमेंड करूँगा तो वापस बाद में प्रॉब्लम हो जाएगा, मुझे वो भी नहीं चाहिए। मुझे आप लोग पास हुए वाले चाहिए लास्ट तक। Income credit plus debit minus. अभी ध्यान देके सुनना पूरा। Income exactly mirror image of expenses है। सो कैश कहां से शुरुआत होगा? कैश मिलेगा, सो बाय कैश, मुझे कैश मिलने वाला है, by cash, by cash, correct है।
Yes sir.
बाय कैश में लास्ट ईयर कौन सी कैश, ठीक है ये बाद में लिखते हैं। फिर बाय रिसीवेबल, बाय रिसीवेबल ये आएगा, टू रिसीवेबल, टू रिसीवेबल यहां पे आएगा, by receivable to receivable, by received in advance, by received in advance. एक ही मिनट, हाँ मैं fm के बच्चों को बोल देता हूं। By received in advance and to received in advance and balancing figure आएगा टू पी एंड एल। अभी बाय कैश ये कौन सी ईयर का आएगा? Last year, current year, next year. Receivable कौन से साल का रहेगा बेटा? आइदर लास्ट ईयर और करंट ईयर, लास्ट ईयर और current year. And received in advance ये करंट ईयर और नेक्स्ट ईयर का रहेगा, ओपनिंग वाला। क्लोजिंग वाला तो नेक्स्ट ईयर का रहेगा। पी एंड एल में करंट ईयर का जाएगा एंड ये लास्ट ईयर में। ये कहां से आया? तो opening balance sheet asset side से। रिसीवेबल है मतलब एसेट है, पैसा आने वाला है। रिसीव्ड इन एडवांस ऑलरेडी आ चुका है, opening balance sheet liability side. By cash, cash book के रिसीट साइड में जाएगा।
By receivable closing balance sheet के एसेट साइड पे जाएगा एंड ये क्लोजिंग बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड पे जाएगा, ठीक है। और ये P and L credit side पे हम लोग रिकॉर्ड करेंगे। ये सबका second effect. Take a screenshot.
Done sir.
Sir इसके लॉजिकल नंबर लिख दीजिए।
लॉजिकल नंबरिंग में by cash number 1, by receivable number 2, number 3 to received in advance, number 4 by received in advance, number 5 to receivable and by P and L, sorry to P and L number 6। So logically आपको याद रखना है तो इस तरीके से याद रख सकते हो। मैजिकली याद रखना है, to receivable by receivable by received in advance, to received in advance, by cash to P and L, ये आपका प्रोफॉर्मा होगा। Yes, to receivable by receivable by received in advance, to received in advance, by cash and to P and L. Polish बोलना सीखो ताकि प्रैक्टिस करो, ताकि आपको सामने वाले को भी समझने में आसानी हो कि वो क्या बोलना चाहते हो, उसको आप लोग बता सकते हो। लॉजिकली ये है, मैजिकली जिसको बोलना है, number 1 to receivable by receivable by received in advance, to received in advance, by cash to P and L, ये आपका रहेगा प्रोफॉर्मा। तो ये लिखने का तरीका, to receivable by receivable by received in advance, to received in advance, by cash to P and L. Yes, so इस तरीके से आप प्रोफॉर्मास को याद कर सकते हो। आशा करता हूँ आपको ये प्रोफॉर्मास बहुत पसंद आए होंगे, समझ में भी आए होंगे। और एक बार मैं प्रोफॉर्मा कोई बचा है क्या चेक कर लेता हूँ। क्रेडिटर्स का प्रोफॉर्मा मैंने सिखा दिया था आज आने के बाद।
Yes sir.
Expense का प्रोफॉर्मा मैंने आपको दिया हुआ है,
Yes sir.
Yes sir.
एक बार चेक कर लीजिए। Expense debit plus credit minus to cash, आप देख सकते हो proforma, to payable by prepaid, to prepaid, by expense payable and by P and L. देखो एग्जैक्टली उसी प्रोफॉर्मा से आ गया, तो ये लॉजिकल वन था।
सेल्स मैंने ऑलरेडी बता दिया, डेटर्स क्रेडिटर्स अपना हो गया, फिक्स एसेट हो गया। कैपिटल अकाउंट का एक बार प्रोफॉर्मा देख लीजिए, आज का एक नया प्रोफॉर्मा। कैपिटल मतलब लाइबिलिटी, आपका खुद का फंड्स, खुद का फंड्स लाइबिलिटी साइड पे जाता है। So by balance brought down से शुरुआत होगा, क्रेडिट प्लस होता है बैलेंस मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से, एंड पर्सनल अकाउंट के हिसाब से कैपिटल का पैसा वापस देना है तो he is a creditor. So by balance brought down, नया कैपिटल लाया तो बाय कैश, एडिशनल कैपिटल लाया तो, और पैसा विड्रॉ किया तो ड्रॉइंग्स होगा। लॉस हुआ तो आपका कैपिटल कम होने वाला है, प्रॉफिट हुआ तो आपका कैपिटल बढ़ेगा।
तो आपका कैपिटल प्रॉफिट हुआ तो आपका कैपिटल बढ़ेगा।
बड़ा आप किसका तो भी माइक
बड़ा इसका तो भी mic
Renu, yes, so Renu mic
yes so Renu mic
to loss,
to loss.
Sir आपका एको आ रहा है।
to loss by profit and to balance carried down, ये आपका लास्ट प्रोफॉर्मा होगा। So by balance brought down, by cash, by profit, to cash, to loss and to balance carried down. एकदम सिंपल है, प्रोफॉर्मा जानना जरूरी है। ये प्रोफॉर्मा भी बहुत सिंपल है। प्रॉफिट की वजह से कैपिटल बढ़ेगा, लॉस की वजह से कैपिटल कम होगा। So very simple, by balance brought down, by cash, to cash drawings किया तो by profit, to loss and by to balance carried down. तो आज का ये नेक्स्ट प्रोफॉर्मा, इसको स्टॉप करके लिख लो बेटा, ये रहेगा तो आपका लिखना, लिख लो मतलब, अ, स्क्रीनशॉट निकाल लो, चलो ले लो जल्दी से।
Sir,
सर करवा दिया था आपने।
sir, one
हाँ जी बेटा,
हो गया सर।
doubt.
सर ये पहले हो रखा है।
ओके,
Sir,
हाँ जी,
sir, capital account कौन से टाइप का अकाउंट है सर?
पर्सनल अकाउंट है, मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से कैपिटल कैपिटल ही होता है,
ओके।
पर्सनल अकाउंट है कैपिटल।
Sir purchase,
इनकम का, हाँ जी,
sir purchase account sir nominal के पर्सन नॉमिनल।
नॉमिनल, नॉमिनल, नॉमिनल बेटा, ब-, पहले ही बताया परचेस नॉमिनल है। By cash, by income receivable, to income received in advance, by income received in advance, to income receivable, to P and L.
Okay sir.
तो ये प्रोफॉर्मा ऑलरेडी लिख के दिया हुआ है। बैड डेट्स का प्रोफॉर्मा याद रखो, bad debts is a loss, तो बैड डेट्स ये होता है to debtors and by P and L, एकदम सिंपल है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। To debtors and by P and L, to debtors and by P and L, to debtors by P and L. Discount allowed का proforma debit plus credit minus, discount allowed का proforma debit plus credit minus.
तो डिस्काउंट इज ऑल्सो लॉस, तो डिस्काउंट का सोचिए to debtors and by P and L, to debtors and by P and L, to debtors and by P and L, ये डिस्काउंट का प्रोफॉर्मा रहेगा। ले लिया स्क्रीनशॉट बेटा? Sorry,
Yes sir.
Yes sir.
Discount received credit plus gain है, so by creditors and to P and L, gain है, ओपनिंग नॉमिनल अकाउंट है, no opening balance closing balance, so by discount received, by creditors and to P and L. ले लिया बेटा?
यस।
Yes sir.
यहाँ पे मेरे सभी प्रोफॉर्मास होते हैं, सिर्फ आई थिंक परचेस का दिया था या सेल्स का दिया था कि दोनों दे दिया अभी, परचेस सेल्स।
दोनों भी हो गए सर।
हो गए सर, दोनों हो गए सर।
दोनों हो गए।
यस बेटा, तो यहाँ पे आज हमारे सभी प्रोफॉर्मास कंप्लीट होते हैं। आज का आपका काम बहुत आसान है, प्लीज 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 कृपा करके आज प्रोफॉर्मास को पूरा पढ़ लीजिए, पूरा प्रोफॉर्मास पढ़ लीजिए, हो सकता है उतना डिटेल में पढ़ लीजिए। आशा करता हूँ सभी प्रोफॉर्मास आपको याद हो गए हैं। अलग-अलग सिटीज से जो भी बच्चे आए हुए हैं, बेटा मेरा अभी तक आपके से इंटरेक्शन हुआ नहीं है क्योंकि दो दिन से बहुत बच्चों ने एडमिशन लिया है और माइट भी अभी भी एडमिशन प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्टार्ट है, तो आप लोग ये प्रोफॉर्मास को अच्छे से याद कर लेना। एक बार मैं सभी प्रोफॉर्मास को बोलने की कोशिश करूंगा स्टार्ट से एंड तक, तो आपको ग्यारह प्रोफॉर्मास मैं लाइन बाय लाइन लेके जाता हूँ। मैं एक्सपेंस का प्रोफॉर्मा मेरा कैसे होगा, तो देखो एक्सपेंस वन बाय वन बता रहा हूँ। टू प्रीपेड, सपोज चलो लॉजिकल वे में जाते हैं तो to cash, to payable, by prepaid, to prepaid, यहाँ पे आएगा by payable and, uh, uh, to cash, नहीं टू कैश तो था, बाय पी एंड एल आ जाएगा, बाय पी एंड एल आ <coughs> तो देखिए to cash, to payable, by prepaid, to prepaid, by payable and balancing figure is by P and L. बहुत बढ़िया। इसके बाद सेल्स का proforma very simple, credit plus debit minus. Sales मेरा इनकम है, so by cash, by debtors and to trading account, ये मेरा प्रोफॉर्मा होगा। सो सेल्स का प्रोफॉर्मा आपके आंखों के सामने है। डेटर्स में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन आएगा, debit plus credit minus, to balance brought down to sales, by cash, by sales return, by discount allowed, by bad debts and by balance carried down. तो ये देख सकते हो आप, debit plus credit minus, to balance brought down, to sales, by cash, by sales return, by discount allowed, by bad debts and by balance carried down. Please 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 कल तक प्रोफॉर्मास को याद कर लो, अच्छा लगेगा मुझे यदि आपने प्रोफॉर्मा सब बोल के बताए तो। परचेस अकाउंट का प्रोफॉर्मा होगा डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस। यहाँ पे देख सकते हो डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस में परचेस आइदर टू कैश होगा या टू क्रेडिटर्स होगा। परचेस में क्रेडिटर्स देना पड़ता है पैसा एंड बाय ट्रेडिंग अकाउंट होगा। So to cash, to creditors and by trading account.
फिर हमने नेक्स्ट प्रोफॉर्मा देखा था बेटा, क्रेडिटर्स का proforma, very simple, credit plus debit minus. Credit plus debit minus में याद करना कि ये परचेस की वजह से बढ़ता है और पेमेंट की वजह से कम होता है। So by balance brought down आएगा इधर क्रेडिट साइड में, इधर देख रहे हो आप, by balance brought down by purchases, उधर के साइड पे to cash to purchase return to discount received, और बैड डेट्स नहीं होता है, डेफिशिएंसी होता है, and to balance carried down. बहुत बार प्रोफॉर्मास बताए हुए हैं, सो याद करने की कोशिश कीजिए लाइन बाय लाइन। पहली बार बोलने के लिए दिक्कत आने वाला है, पर कल तक आराम से एक घंटा बैठेंगे तो पूरे प्रोफॉर्मस 11 के 11 प्रोफॉर्मस हो जाएंगे। कितने मुझे एग्जैक्टली पता नहीं, पर हो सकते 10-11 है। फिक्स एसेट बहुत simple, to balance brought down, real account है, so to balance brought down to cash by depreciation, by cash बेचा तो by loss to profit, by balance carried down, very simple. ये प्रोफॉर्मस आपको आते हैं। यस, हाँ जी बेटा,
Hello sir. Sir sir fix asset में सर ये टू टू कैश है बराबर सर, तो विदाउट परचेस विदाउट कैश होगा तो
परचेस विदाउट
कैश मतलब कैश नहीं दी।
तो भी हो सकता है, टू टू फिर कोई भी अलग अकाउंट, मतलब वेंडर हो सकता है, या अभी आपने एसेट के बदले में एसेट लिया तो दूसरी एसेट, तो वो आप लोगों को इंटर में सिखाऊंगा, अभी नहीं बेटा, एसेट के बदले में एसेट होगा तो।
Okay sir.
कैपिटल अकाउंट में by cash, by balance brought down, by, uh, cash to cash to loss, और बाय प्रॉफिट भी हो सकता है, टू बैलेंस कैरिड डाउन। उसके बाद इनकम का प्रोफॉर्मा तो आपको आता ही है, टू रिसीवेबल, या लॉजिकल वे में बाय कैश आएगा, बाय रिसीवेबल आएगा, फिर टू रिसीव्ड इन एडवांस आएगा, ये रिसीव्ड इन एडवांस वहां पे ओपनिंग में बाय रिसीव्ड इन एडवांस आएगा, टू रिसीवेबल आएगा एंड यहाँ पे टू पी एंड एल आ जाएगा। एकदम सिंपल, ये भी प्रोफॉर्मा आपको आता है। उसके बाद हमने देखा था bad debts is a loss, loss है तो डेबिट बे डेबिट प्लस क्रेडिट माइनस, तो to debtors and by P and L, और डिस्काउंट अलाउड का भी सेम तरीके से to debtors and by P and L, same bad debts और डिस्काउंट नॉमिनल अकाउंट और लॉसेस ही है, पर डिस्काउंट रिसीव्ड मेरा गेन है, गेन है तो क्रेडिट प्लस डेबिट माइनस आएगा by creditors and to P and L. और यहाँ पे हमारे सभी प्रोफॉर्मास समाप्त होते हैं। कल आप में से कोई प्रोफॉर्मास बताएगा, पूरे प्रोफॉर्मास मैंने ले लिए हैं 11 से 11, आपके नोटबुक में लिख के रखना। और कल हम लोग देखेंगे लेजर की थ्योरी एंड परसों लेजर के प्रॉब्लम्स हम लोग फिनिश कर देंगे। सो कल का सेशन लेजर की थ्योरी रहेगी, जो आपके स्टडी मैट्स में से मैं कुछ चीजें आपको बताऊंगा। Thank you. Uh, कुछ बच्चे हमारे इंटर के ज्वाइन हुए हैं, तो धनश्री करके साउथ इंडिया से, she is a direct entry student.
Thank you.
तो डिम्पल जी है जो अभी मैंने उनको ग्रुप पे उनको लिंक भेज दिया, पर डिम्पल जी यस, ये सभी हमारे फाउंडेशन के स्टूडेंट्स हैं।
आपका फाउंडेशन का जर्नी, मतलब इंटर तो बहुत ही डेंजरस है,
यस सर।
आपने फाउंडेशन का जर्नी थोड़ा सा इनको बता दीजिए ताकि थोड़े मोटिवेटेड भी रहेंगे। और आपको कितने मार्क्स आए थे अकाउंट्स में? शायद से थोड़े कम मार्क्स थे। कितने मार्क्स थे आपको अकाउंट्स में?
83 थे सर।
83 थे, नहीं कम नहीं थे, बहुत थे।
83।
हाँ सॉरी, बहुत मार्क्स थे और वो पेपर डिफिकल्ट भी था। यस, सो 83 मार्क्स थे आपको। ये एक 6 महीने पहले के, अब भी के नहीं है ये। <coughs> आप कितनी बार सॉल्व किए थे कुछ बताओगे इनको, थोड़ा टिप्स दोगे? <clears throat> डिम्पल जी की स्टोरी मैं बताता हूँ।
मॉड्यूल अराउंड सर 4 टाइम्स हुआ था।
डिम्पल जी, एक second, Dimple ji is a married, उन्होंने कभी उनका 7-8 साल से टच नहीं था और उनके मन में आया कि मैं सीए करके ही रहूँगी। उन्होंने एम रखा है, बहुत हाई एम रखा है। और उनको पहले, मतलब मुझे पता है वो बताएँगे आपको थोड़ा बहुत कि स्टार्टिंग में उनको बहुत डिफिकल्टी होती थी, मतलब रोना बीना भी आता रहेगा स्टार्टिंग में कि सर पूछते हैं क्या, कभी-कभी मैं इतने फालतू आंसर्स देती हूँ। तो डिम्पल जी एक बार फिर बताइए आपका जर्नी, अभी मैं आपको बीच में नहीं टोकूँगा, पर ये बच्चों को आप सिर्फ बताया कि एज डिफरेंस भी बहुत है, आपने बहुत सालों के बाद चालू किया था, फिर भी आपने बहुत मेहनत की और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर किया, तो एक बार कैसे किया ये बताइए।
सर कैमरा ऑन करा नहीं पता था।
नहीं करेंगे, वो थोड़ा अलग इशू है तो रहने दीजिए।
अच्छा ठीक है।
हाँ जी बोलिए डिम्पल।
तो यही कि सबको स्टार्टिंग में नहीं आता है, लेकिन डटे रहना चाहिए।
नहीं, आप कैसे पढ़ाई करती थी ये बताइए।
दूसरे तो मेरा टारगेट रहता था कि एक चैप्टर करना है 2-3 दिन में, तो बस वो कंप्लीट करना ही है। और ये 100 पेजेस की बुक में प्रोफॉर्मास वगैरह मैंने लिखे थे, वो मैं डेली रिवाइज करती थी। मेरा फिक्स था, डेली का हाफ एन आवर शेड्यूल था, वो रिवाइज करना है तो रिवाइज ही करना है बस।
बोलिए बोलिए आप 5-10 मिनट, 5 मिनट तो बोलिए, जो भी आपने स्टडी किया है वो बताइए सबको।
यस सर। और ये जो इम्पोर्टेंट एडजस्टमेंट्स वगैरह थे ना, स्कैनर के क्वेश्चंस के या फिर मॉडल के क्वेश्चंस के, मैं सेपरेटली अलग से एक बुक में लिखती थी कि भाई इस चैप्टर में ये नया था इस क्वेश्चन में, तो मुझे उस क्वेश्चन नंबर भी याद रहता था और उसमें ये नया पॉइंट था जो मुझे नहीं आया था, ये भी मुझे याद रहता था। वो मैं डेली चेक करती थी कि भाई इस चैप्टर में ये ये थे, मुझे नहीं आए थे। तो फिर लास्ट, लास्ट एग्जाम टाइम पे वो आसान ही गया था revision के टाइम पे।
आ,
मैथ में सर, मैथ के बारे में पूछ सकते हैं आप? मैथ में कैसे है?
कितनी बार सॉल्व करते थे आप, कितनी बार?
सब मैंने, अ, आपकी, आपके साथ फर्स्ट क्लास में सॉल्व किया था, फिर होमवर्क होता था तो तब टिक टिक ही लगा के सॉल्व करती थी, और फिर मैंने अपने सेल्फ शेड्यूल टाइम एग्जाम के पहले तब सॉल्व किया था, और आपके साथ revision के टाइम पे रफली सॉल्व किया था। अराउंड 4 टाइम्स हुआ था मेरा मॉडल।
ओके, उनको मैथ्स और लॉ का भी टेंशन है तो वो भी बता दीजिए एक बार।
लॉ का मैंने कैसे किया था, सेक्शन नंबर और सेक्शन की जो मेन हेडिंग है ना वो मेरा फिक्स रहता था, मैं डेली रिवाइज करती थी। तो अराउंड वन आवर में मेरा पूरे मॉडल के विद सेक्शन नंबर और उसकी हेडिंग रिवाइज हो जाती थी, और उसके कंटेंट के कीवर्ड्स मैं अंडरलाइन करके रखती थी। तो मैं जब भी सेक्शन पढ़ती थी मैं याद रखती थी, हाँ इसमें ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, कीवर्ड ये था, खत्म। तो एक घंटे में एक चैप्टर हो जाता था फाउंडेशन में।
ओके, और मैथ्स?
और मैथ्स के लिए मैंने अभी आपने इंटर में सर बोला ना फॉर्मूला बुक, वैसे एक बुक बनाई थी फॉर्मूला बुक करके, उसमें सारे फॉर्मूलाज लिखे थे चैप्टर वाइज। और मैंने एक अपने Telegram पे एमसीक्यू का कुछ टेस्ट का ग्रुप था फाउंडेशन वालों का, वो ज्वाइन किया था। उसमें जो भी एमसीक्यू मुझे नहीं आते थे या फिर उसमें जो यूनिक फॉर्मूला मुझे लगता था, मैं वो अपने फॉर्मूला बुक में नोट डाउन करती थी। एग्जाम के पहले भी मैंने वो पूरा फॉर्मूला बुक ही रिवाइज किया था।
ओके ओके, ठीक है। सो देखो हर एक का जर्नी अलग अलग है।
और पेपर फोर के लिए मैंने यूट्यूब पे फ्री लेक्चर्स देके चार्ट बनाया था।
अच्छा, ओके, हर एक का अपना अपना जर्नी है। तो मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि आप लोग भी, मतलब ऐसा नहीं है कि डिम्पल जी अलग लेवल है, उनका मेंटल फिटनेस अलग लेवल है, हर स्टूडेंट का मेंटल फिटनेस लेवल अलग रहता है। स्टार्टिंग में वो भी बहुत, मुझे पता है कि ऐसा कमजोरी थी, पर बाद में आंसर्स दे दे के दे दे के, और अभी कैसा है हमारा डेढ़ साल से रैपो भी प्रॉपर मैच हुआ है, डेढ़ साल नहीं पर हो गए चार महीने, और अभी के छः आठ छः महीने पकड़ के चलो तो सिक्स दस महीने से वो मेरे साथ, मतलब अभी तक मैंने उनको देखा भी नहीं है, बिलीव मी, पर एक आवाज़ से मैं पहचान जाता हूँ कि ये डिम्पल जी है करके। इतने सालों पहले बार, मतलब जैसे अंश revision लेता है आपकी, वैसा डिम्पल पूरे इंटर की fm costing रहेगा, पूरा revision लेती है, कोई भी क्वेश्चन आड़ा टेढ़ा इधर से उधर से, मतलब फिर भी कॉन्फिडेंस नहीं रहता है, वो डरती तो है ही कि हाँ ये आया तो क्या, वो आया तो क्या। और डिम्पल दिन भर में कितने घंटे आप पढ़ाई करते हो, ये भी एक बार बता दीजिए। फाउंडेशन में कितना किया था?
फाउंडेशन फाउंडेशन में सर लास्ट में मैंने पूरा दिन ही पढ़ाई किया था। शेड्यूल था, अलग अलग टाइमिंग रखे थे, लेकिन फिर भी छह घंटे के छह घंटे मॉर्निंग से मॉर्निंग फाइव को उठना था, six to seven thirty fix था मेरा ला पढ़ना।
स्केड्यूल बनाना बहुत जरूरी है, मतलब अच्छा।
और फिर नौ बजे नौ बजे अकाउंट्स लेके बैठती थी तो बारह बजे तक अकाउंट्स, अगर अकाउंट्स नहीं हुआ तो फिर मैथ्स लेके बैठती थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिर दोपहर को आपका अकाउंट्स का revision होता था तो फिर आपके साथ अकाउंट्स का revision हो जाता था। फिर सिक्स टू सेवन मेरा फिक्स था अकाउंट्स की हंड्रेड पेजेस की बुक रिवाइज करनी। और फिर नाइट को मैं वो इको लेके बैठती थी पेपर फोर।
आ, एक बात है, इतने सालों का लिंक टूट गया था, थोड़ा स्टार्टिंग में डिफिकल्ट हुआ।
हाँ सर, हुआ था, बहुत ज्यादा हुआ था।
और कितने मंथ्स यही स्केड्यूल आपका, मतलब आपने बाहरी दुनिया से खुद को पूरा का पूरा अलग ही कर दिया था?
सब मैं मतलब ज्यादा गैप था ना तो मुझे रिकवरी करने में ज्यादा टाइम लग गया, तो मैंने पाँच महीने मेरा ये ऐसा शेड्यूल था। होता था कभी कभी ज्यादा ही थक जाते थे तो जैसा आप बोलते थे ना, आधा घंटा बाहर राउंड मार के आ जाती थी वॉक पे जाके।
ओके, और वही मतलब, और शायद से आपकी बेटी या बेटा भी है ना, या नहीं?
हाँ सर, है।
है, और उसको भी टाइम देते थे आप, मतलब स्केड्यूल आज
कह रहे हो, क्या कह रहे हो सर?
उसको भी टाइम देते हो, मतलब ये सब करके भी।
हाँ सर, मैं ज्यादातर ऐसा होता है कि जब क्लास चल रही होती है ना, मैं उनको पास में बिठा देती हूँ, अपनी बुक्स देके वो देखते हैं, उसमें पिक्चर्स देखते हैं और खुद एबीसीडी करके पढ़ते भी हैं।
देखो मतलब चैलेंजेस सबके लाइफ में, मैं आपको यही बोलना चाहता हूँ, फेल्योर रहने दो। ये इन्होंने कितना खुद को अलग किया, मतलब मैंने आज तक डिम्पल जी को देखा नहीं है, सच में बता रहा हूँ। एक लाइव क्लास, मतलब उनको कैसे मेरा रेफरेंस मिला होगा आईसीआई ट्यूब से वगैरह, और उनको अच्छा लगा रहेगा टीचिंग का तरीका, और उन्होंने मतलब कभी भी ऐसा मुझे लगता नहीं है कि कभी ऐसा गिव अप कर दिया, या जितना मैं उनको पहचानता हूँ अभी इतने दस महीने से, और one of the favourite student आप बोल सकते हो कि हाँ भाई कि ये इनको आया तो मुझे ऐसा अच्छा लगता है। और ये ऐसे रिजल्ट्स पॉजिटिव आते हैं 83, 84, मतलब मेरी मेहनत कुछ नहीं है, ये यही लोगों की मेहनत है, मैं तो सिर्फ उनको करवा के लेता हूँ इस तरीके से करो करके, पर उसके बाद की उनकी मेहनत, मैं एक डेढ़ घंटा रहूँगा, उसके बाद तो बारह घंटे तो वही पढ़ते हैं। और कितना डिसिप्लिन है आप लोग देखो, बाकी चीज़ों से कितने अलग है। और आज से ध्यान दे के पाँच महीने उन्होंने इतना ही स्केड्यूल रखा था, आपके पास भी आज से भी देखा तो भी चार महीने हैं, जून के एंड में आपकी एग्जाम रहेगी या जून में रहेगी, तो भी फरवरी अभी भी आधा मिल रहा है, मार्च अप्रैल मई चार महीने आपके पास है, और ऑलरेडी आपने कुछ ना कुछ तो पढ़ा हुआ है, तो आराम से हो सकता है। सो डोंट वरी। और इनको तो गैप्स में से पढ़ना था, कुछ भी याद नहीं था, वहाँ से उन्होंने पाँच महीने की तैयारी की और इतना अच्छा स्कोर किया। टोटल कितना स्कोर हुआ था आपका? टू हंड्रेड एंड
थ्री हंड्रेड एंड ट्वेल्व था सर टोटल।
थ्री हंड्रेड ट्वेल्व। अरे बाप रे बाप, ये मार्क्स अपने आप में पाँच महीने की पहचान है। आप देख लीजिए थ्री हंड्रेड एंड ट्वेल्व मार्क्स, एफर्ट्स लिए तो कहाँ तक पहुँच सकते हैं। दो सौ तो उनके लिए कुछ भी नहीं था। मैथ्स में कितना था आपका?
सेवेंटी सेवन था, सेवेंटी फाइव था सर, सेवेंटी फाइव।
लॉ
सिक्सटी सिक्स,
एंड इको
नाइन्टी वन।
क्या बात, डिम्पल जी रॉकस्टार।
ठीक है, चलिए, ओके, थैंक यू।
नहीं सर,
नहीं नहीं, बहुत मेहनती और मेहनत का फल आपको लाइफ में मिलने वाला है। यस, चलिए, थैंक यू,
नहीं सर, मेंटर अच्छे होने चाहिए, टीचर आप जैसा होना तो ऑटोमेटिकली लो कॉन्फिडेंस से बाहर निकल सकते हैं हम लोग।
थैंक यू। आपके जर्नी का छोटा सा मेरा भी कुछ कंट्रीब्यूशन है, तो उसके लिए
बहुत ज्यादा है सर, इसीलिए आपको बोलती हूँ आपकी डेली एक क्लास तो होनी ही चाहिए। आपको आपका वॉइस सुनते ना ऑटोमेटिकली एनर्जी आती है, नहीं हमको करना है, ऐसा करना है, पढ़ना है।
बिल्कुल सर, एकदम सही कह रहे हैं।
ओके, ठीक है, कोई बात नहीं। यस, अब बाकी फाउंडेशन वाले लेफ्ट हो जाइए, अभी इनका सेशन है तो same Link.
Thank you so much sir.
Thank you बेटा, आपको डिम्पल जी ने आपके लाइफ में थोड़ा सा मोटिवेट किया होगा ऐसा एज्यूम करता हूँ, और आप लोग आज से उनके जैसा ही स्केड्यूल रखने की कोशिश करेंगे। Thank you. Same link continue कीजिए।
Okay sir.
यस बेटा।
Definitely sir.
लेजर, आज हम लोग ये यूनिट का पूरा थ्योरी देखने वाले हैं। थ्योरी में सबसे पहले अभी अपने लेजर्स तो सब ग्यारह, कितने लेजर्स थे हमारे हंड्रेड पेजेस के बुक में बेटा?
ग्यारह।
11.
विधि आपने भेजे क्या थे स्कैन करके?
सर भेज दिए।
ओके, कल ही भेजे क्या आपने?
हाँ सर।
एक बार मैं सबको ये प्रोफॉर्मास लास्ट में बता दूंगा कि विधि ने कैसे किया हुआ है। So before that we are going to start with the accounting process, ledger chapter. Ledger chapter में हमें देखना क्या है, लेजर है क्या, ये यूनिट में ऑलरेडी आपको पता है, डेबिट एंड क्रेडिट सब लिखा चिट्ठा है। सो इंट्रोडक्शन एंड स्पेसिमेंट्स हम लोग देखेंगे, पोस्टिंग क्या होता है देखेंगे, बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट्स क्या है और examples. So introduction part, introduction part ने next stage of accounting process, journal entry के बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या होती है, तो ledger. Ledgers, journal entries are recorded and they are posted in the ledger. तो ये हंड्रेड पेज के बुक में लिखना है, हंड्रेड पेजेस के बुक में ये लिखना है। चलो जल्दी से ध्यान देना, हंड्रेड पेजेस के बुक में आपको जो लिखना है वो बाद में लिखो। मतलब ये ledger is a book which contain all set of accounts, nominal, personal, real, सभी set of accounts, and therefore it is also known as principal book of account. ये मत लिखिए, बाकी सब लिखना, ये भी और ये भी। सो ये पूरा लिखना। So take a screenshot number one, screenshot number one आज का, also known as principal books of accounts.
Done sir.
Hundred pages की बुक प्लीज कंटिन्यूएशन में रखना, एक भी दिन उसमें गैप मत लेना, कंसिस्टेंटली फॉलो करना। कितने भी थक गए रहेंगे, मैं भी आज बहुत सारे, आज आपको भी पता है त्योहार का दिन है, ओके, मुझे <clears throat> सेशन लेना है नहीं लेना है तो कंपलसरी मैं इतना सोचता हूँ, अंश के बाद तो मैं उसके बोलने पे सोचता हूँ सर 45 मिनट्स का भी अपने एक दिन में हमारे साथ रहेंगे तो हमें अच्छा लगता है। सो, बहुत ज़रूरी है कंसिस्टेंटली आप लोग करते रहोगे। Next, specimen of ledger accounts. Specimen left hand side होगा तो उसको डेबिट बैलेंस बोला जाएगा। आज के सेशन के बाद थ्योरी का पूरा सेशन, 3 दिन का जो भी सेशन हुआ है लेजर का, वो पूरा आज अपलोड हो जाएगा। सो यूट्यूब पे फ्रीली अवेलेबल रहेगा, जिनको भी वापस से revision करना है वो लोग कर सकते हैं। सो आज का सेशन पूरा यूट्यूब पे जाने वाला है। लेफ्ट हैंड साइड को हम लोग बोलेंगे डेबिट, राइट हैंड साइड को बोलेंगे क्रेडिट। तो ये आपको पता ही है। अकाउंट इसके कितने आपके ये होते हैं, तो डेट पर्टिकुलर्स, जर्नल फोलियो, जैसे आपके नोटबुक का क्रॉस रेफरेंस है, नोटबुक पे किसका रेफरेंस, स्टडी मैट का, एंड स्टडी मैट में किसका रेफरेंस, नोटबुक के पेज नंबर का। तो जर्नल में लेजर का, लेजर में जर्नल का, फोलियो मतलब पेज नंबर, फोलियो मतलब page number. So date particulars J F rupees, date particulars J F rupees. Left hand side को हम लोग बोलते हैं डेबिट, राइट हैंड साइड को बोलते हैं क्रेडिट। तो इस तरीके से ये स्पेसिमेन है जो आपको लिखना रहता है। स्क्रीनशॉट नंबर क्या है अभी का?
Sir second
2। चलो टेक अ स्क्रीनशॉट 2।
हो गया sir.
Left hand side 2, right hand side 3। Posting. Posting is a process of transferring from journal to ledger. तो ये तो आपको समझ में आया अभी। 3 rules, separate account for each distinct account. Debit side पे हमें 2 लिखना होता है, क्रेडिट साइड पे हमें बाय लिखना होता है। And account debited in journal should be debited with reference to corresponding credit in the ledger. अब ये रूल लिखने की जरूरत नहीं आपके नोटबुक में, क्योंकि ये हम लोग करने वाले हैं। बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट, <clears throat> कोई भी अकाउंट बैलेंस करने का credit side is more than debit side, तो क्रेडिट साइड मोर होगा तो इसको बोलते हैं क्रेडिट बैलेंस। इसको क्या बोलते हैं? Credit balance. तो आइदर लाइबिलिटी होगी या इनकम होगा। तो लाइबिलिटी का प्रोफॉर्मा कैसे होगा? लास्ट लाइन पे टू बैलेंस क्रेडिट डाउन आएगा, फर्स्ट लाइन पे बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन आएगा। तो ये आपको पता ही है। एंड डेबिट बैलेंस मतलब debit is more than credit, तो लास्ट लाइन पे by balance credit down and first line पे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। सिर्फ ये लिख के रखना, this is credit balance, this is debit balance. Screenshot number 3, credit balance, debit balance.
Done sir.
Next, नॉमिनल अकाउंट्स कभी भी बैलेंस नहीं होते हैं। Nominal accounts are transfer to P and L, अभी बहुत बार ये लाइन बोला हुआ है। पर्सनल एंड रियल अकाउंट यही कैरी होते हैं बैलेंस शीट में। Most important rule, screenshot number 4।
4.
So balance sheet में हम लोग किसको कैरी करते हैं? रियल और personal. Nominal accounts are transferred, transferred को रेड पेन से लिखना एंड बैलेंसेस कैरिड बोलना इधर, रिफ्लेक्टेड से ज्यादा कैरिड इन बैलेंस शीट बोलना, कैरिड, कैरिड ये वर्ड ज्यादा इंपॉर्टेंट। इजी।
Done sir.
एग्जाम्पल्स देके देखो कुछ चीजें। Started business with cash of rupees 500। चलिए आप में से एंट्रीज बोलना शुरू करेंगे। आप में से यस अंकित कुमार बेटा बोलने वाला है तू अंकित?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, क्या एंट्री होगी Ankit?
Try cash account to capital account.
Very good बेटा, कैश टू कैपिटल। आगे बता, purchase goods from Ram.
Purchase account debit to Ram account.
Very good बेटा, purchase to Ram. Sold goods to Shyam.
Shyam account debit to sales.
Very good, Shyam account debit to sales. आगे बता, cash received from Shyam.
Cash account debit to Shyam.
Very good, and paid to Ram.
Paid to Ram. Ram account debit to cash.
अभी तू मुझे बता ये जर्नल एंट्रीज हुए तो कौन से कौन से लेजर ओपन करेगा बता, line by line.
Capital, purchase,
Cash से शुरू करना बेटा, पहले से शुरू करना। कैश ओपन करेगा, ये पहला अकाउंट आएगा, कैपिटल दूसरा, तीसरा कौन सा बेटा?
cash, purchase,
Purchase, Ram, Shyam, sales, Cash और ये सब ओपन है तो वापस ओपन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
Shyam and sales. हाँ।
So but sir which ledger accounts are to be opened?
Yes.
Very good, cash, capital, purchase, Ram, Shyam, sales. बस अभी वन बाय वन एंट्री देख, कौन सा अकाउंट खोलेगा बेटा? Cash and capital.
Capital.
Normally cash को भी रियल अकाउंट है तो ओपनिंग बैलेंस हो सकता है और कैपिटल को भी ओपनिंग बैलेंस हो सकता है by balance brought down. Okay, so cash को अंकित डेबिट बैलेंस होगा और कैपिटल को क्रेडिट बैलेंस होगा, बराबर है।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अभी मुझे एक बात बता, यस पलक, पलक बेटा बोलने वाली है तू?
Yes sir.
हाँ बेटा पलक, अभी कैश के कौन से साइड पे टू कैपिटल आएगा बेटा?
Sir credit.
कैश के क्रेडिट साइड में कैपिटल आएगा?
Sorry sir, Debit.
Debit side sir.
क्या बोल रहे पलक बेटा, कैश को डेबिट किया कि नहीं हमने?
Yes sir.
हाँ तो डेबिट किया तो कैश के डेबिट साइड में इधर टू कैपिटल आएगा 500, बराबर है। और कैपिटल को क्या किया हमने एंट्री में?
Yes sir. क्रेडिट.
तो राइट साइड या लेफ्ट साइड पे?
Sir left. Sorry, right.
कैपिटल को क्रेडिट किया तो हम लोग राइट साइड पे लिखेंगे, पर कैपिटल ही लिखेंगे या क्रॉस रेफरेंस देंगे?
Sir to by cash.
हाँ क्रॉस रेफरेंस मतलब अपने अकाउंट में दूसरे का अकाउंट आएगा, समझा?
Yes sir.
चल one more time, purchases to Ram, कौन से दो अकाउंट खोलेगी?
Purchase account and Ram account.
हाँ परचेस को क्या किया हमने?
Debit.
डेबिट। डेबिट किया तो बेटा डेबिट साइड पे, हाँ परचेस अकाउंट बोलेंगे या दूसरा अकाउंट बोलेंगे परचेस में?
Sir दूसरा अकाउंट.
दूसरा account, very good, to Ram, बराबर है।
Ram. Yes sir.
एंड राम अकाउंट को क्या किया जर्नल एंट्री में बेटा हमने?
Sir credit.
क्रेडिट। तो कौन से साइड पे लिखेगी, राइट साइड पे या लेफ्ट साइड पे? अभी
Sir right.
राइट साइड पे हम लोग क्या लिखेंगे? By,
Purchase.
very good, by purchase. चलो तीसरा बोल, अभी कौन से दो अकाउंट ओपन करूं?
Shyam account and sales account.
Very good, Shyam account, sales account. अभी थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है, ठीक है। अभी बता मुझे, श्याम अकाउंट को हमें क्या देना है बेटा?
Sir debit.
Okay, so debit side पे श्याम अकाउंट ही लिखेगी या क्रॉस अकाउंट लिखेगी?
Sir cross to sales.
क्रॉस में कौन सा अकाउंट है श्याम के इधर?
To sales.
To sales. अभी ये उल्टा हुआ है, पहले टू सेल्स आना चाहिए था, फिर बाय श्याम आना चाहिए था, ठीक है, यस।
Yes sir.
अभी कैश, ये इसलिए किया था, इस तरीके से है इसलिए कैश टू श्याम। तो और एक कैश अकाउंट, कैश में ऑलरेडी 500 रुपया मिला था कैपिटल से, हाँ अभी बता, और श्याम से कितना मिला?
Yes sir. 200.
200। अरे उल्टा गया ये, ये अकाउंट उल्टे चले गए, कुछ तो गड़बड़ हुआ इफेक्ट्स में। ओके ठीक है, पर समझ में आ गया ना पोस्टिंग कैसे करना है अभी?
Yes sir.
And Ram to cash, ये उल्टे क्यों जा रहे हैं भाई? कुछ तो गड़बड़ हो गया बेटा टेक्निकल, ठीक है। पर Ram to cash का भी इफेक्ट समझ में आया, राम के डेबिट में कैश के क्रेडिट में।
Okay sir. Yes sir. Yes sir.
By balance carried down, देख कैश में ये दिख रहा है, कैपिटल से पैसा आया, श्याम से पैसा आया, राम को पैसा दिया, तो बाय बैलेंस कैरिड डाउन 600 रुपया दिख रहा है कैश में, बराबर है। कैपिटल में सिर्फ 500 रुपए की एंट्री हुई है, तो टू बैलेंस कैरिड डाउन करके लिखेंगे 500 बेटा, यस और no?
Yes sir. Yes sir.
Yes. Purchase में बेटा 200 रुपए का परचेस किया तो बाय किधर ट्रांसफर करते हैं? ट्रेडिंग अकाउंट में।
By trading account.
ट्रेडिंग अकाउंट में ये चला जाता है, नॉमिनल अकाउंट कभी कैरिड डाउन नहीं होता, ट्रेडिंग में चला जाएगा, समझा?
Yes sir.
नॉमिनल के बाद राम अकाउंट जो है बेटा वो टू बैलेंस कैरिड डाउन, ये भी 100 रुपीज कहाँ पे चला जाएगा बेटा? To balance carried down. Sales to trading account, शाम को हम लोग लिखेंगे बाय बैलेंस कैरिड डाउन 100, खत्म। समझ में आया? पूरा चैप्टर ओवर हो चुका है।
Yes sir.
चलो अभी ब्रेन जिम देखते हैं कितने लोग बराबर बोल पाते हैं। At the end of the accounting year all nominal accounts, बोलिए।
Sir, can I tell?
Sir option C.
C, not balance and their balance is transfer to P and L.
Not
चलिए next, ledger account is also popularly known as
Principal book.
Principal book of account.
Secondary book of account.
principal books of accounts, very good. तीसरा, journal and ledger records transaction in,
Sir option A.
Chronological and analytical order.
And
yes, journal chronological में आता है, लेजर एनालिटिकल में। सिर्फ ये, ये इतना ही पार्ट आपके स्क्रीनशॉट नंबर क्या है बेटा?
फाइव है।
Sir I think fifth five है सर ये वाला।
5 नंबर में लिख देना बेटा, ये 5 नंबर स्क्रीनशॉट पे लिख देना।
फाइव है सर।
ये एक सेकंड ले लीजिए।
हो, हो गया sir.
The technique of finding net balance of accounting both debit side and credit side is known as
Sir,
net balance.
Balancing of account.
Net balance मतलब balancing of an account.
Balancing of an account.
Very good. Word समझ में आने लगे। The process of transfer debit and credit item from journal to their ledgers is also termed as
Posting.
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 posting. Very good. Posting. Thank you. पूरा चैप्टर खत्म हो गया बेटा जर्नल। आई होप आपको जर्नल चैप्टर, हाँ जी, समझ में आया होगा। सॉरी मैं जर्नल क्यों बोल रहा हूँ, लेजर, जर्नल एंड लेजर अभी हमारे खत्म हो गए। यहाँ पे दोनों यूनिट भी हमने लेजर सबसे इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ, 11 प्रोफॉर्मास को याद करना बहुत बहुत जरूरी है। एक ही मिनट, हाँ एक ही मिनट।
हेलो अंश। हेलो।
हाँ जी बोलिए।
हाँ, अपना जर्नल का जो चैप्टर सर ने खत्म किए थे वो कौन से डेट को किए थे सर, कुछ बता सकता है क्या?
यार डेट तो याद नहीं है, वो मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते खत्म हो गया था, पिछले से पिछले हफ्ते शायद।
सर के चैनल पे पड़ा है, कल वाली डेट में।
आप सर,
अच्छा, वो बुक के
कल
सर का
ऊपर अ,
के कल की डेट में अपलोड हुआ लेक्चर देख लेना।
अच्छा ठीक है।
आपको मतलब लिंक मैं भेज दूंगा, आप ग्रुप में होगे।
हाँ ग्रुप में हूँ मैंने अ, शायद वहां पे देखा नहीं तो यहाँ पे अभी याद आया मुझे, इसलिए मैंने पूछा।
ठीक है ठीक है, मैं लिंक भेज दूंगा।
बेटा सॉरी, चलिए, सो 11 प्रोफॉर्मास थे। अभी आप लोग ये प्रोफॉर्मास को एक बार देख लीजिए। मैंने, अ, एक ही बार, एक बार विधि की बुक बता देता हूँ, और आप लोगों ने ऐसे ही प्रोफॉर्मास लिखने चाहिए फटाफट फटाफट। सो नेक्स्ट टाइम क्या होगा कि आप लोगों की एक बार नोटबुक कंप्लीट रहेगी तो you won't find problem at the time of revision. कभी भी बेटा आज का नहीं सोचना चाहिए। एक सिर्फ सिंपल सा इंसिडेंस बोलता हूँ। कल हमारे ही, अ, मतलब रेस्टोरेंट के बाजू में एक रेस्टोरेंट है, छोटा सा रेस्टोरेंट है। आज बेटा उसके पापा बहुत सालों से मेहनत कर रहे, मतलब ऑलमोस्ट मानकर डोसा करके है, तो बहुत सालों से वो बेचारा आदमी मेहनत कर रहा है, हमारे साथ ही है। मैं जब भी हमने यहाँ पे घर लिया था, मैं तो 5 साल से उनको मैं खुद देख रहा हूँ। अभी होता क्या है कि बेटे के आगे कभी सुनते नहीं है। लाइफ में एक चीज़ ध्यान में रखो, and we are doing CA course, मतलब हमारा थिंकिंग एबिलिटी ये बाकी लोगों से तो अच्छा ही होना चाहिए। आज बारिश के सीजन में बेटा उनको शेड डालनी रहती है, तो उसके पापा सोच रहा है ऊपर से सब ख-, खराब, मतलब आज बिल्डिंग 20 फ्लोर की है तो आज सब ये चीज़ें गिरती रहती है। एंड उन्होंने शेड क्यों नहीं मारा, क्योंकि आज उनको लग रहा है कि भाई ये पैसा जो है वो कहाँ से इतना पैसा डालने का करके। और कल बेटा लोन लेके, मतलब वो भी काम करता है, लोन लेके क्रेटा गाड़ी का टॉप मॉडल लेके आया। अभी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होता था तो उसने क्या सोचा रहता, उससे अच्छा सपोज मैं एवरेज से जा रहा हूँ, हाँ बहुत ही पैसा मिल रहा है तो ठीक है, मैं बोल रहा हूँ 4 गाड़ियाँ ले तू, पर आज तेरा एक दुकान वो भी रेंट का है, तो तूने पहले प्रायोरिटी किसको देनी चाहिए थी, तो priority you have to give for your shop, ये उनका बिजनेस है, तो अल्टीमेटली उन्होंने क्या करना चाहिए था, तो प्रायोरिटी उन्होंने शॉप को देनी चाहिए थी। पर लोग बच्चे के सामने कुछ नहीं बोल सकते। वो बेचारा बाप बेटा पाँच-पाँच रुपया भी कमाता रहता है, मतलब इतना है कि उसका भी वो सोचता है, पर बेटे के सामने कल उसने क्रेटा का टॉप मॉडल लाया और मैंने उनको बोला अरे पर आपने एक बार तो उसको समझाना चाहिए था, और अपने को बुरा लगता है कि उसके पापा को ऊपर शेड मारना है तो वो मेरे से पैसे मांग रहे कि आप मुझे ये करके दीजिए करके। पर ये चीज़ें जो है ये आपको मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपको वाइज डिसीजंस आपने लेने चाहिए लाइफ में। गाड़ी, आपके शौक की चीजें, मोबाइल्स, ये जो है वो आप लीजिए, पर आफ्टर सर्टन एक्सटेंट, जब आपके पास बाकी के सोर्स ऑफ इनकम प्रॉपर हो। सिर्फ इतना बताया क्योंकि कल ऐसे मुझे लगा कि ये क्यों मैं आपको बता रहा हूँ कि आज का मत सोचिए नोटबुक के बारे में। नोटबुक भी आज आपको लगेगा कि ठीक है मैं बाद में लिख लूंगा, पर बाद में वो होता नहीं है। और उसके बाद लास्ट में देखो, अभी यही चीज देखो इसने कितना प्रॉपरली लिखा हुआ है 30 जनवरी को। कुशाग्र प्लीज अपना माइक ऑफ कर देना बेटा। और बहुत अच्छे से इसने लिखा हुआ है, debtors, purchase, fix asset, creditors, salary, sorry sale, bad debts, discount allowed, discount received, expense and income. ये सभी प्रोफॉर्माज इन्होंने अच्छे से लिखे हुए हैं, तो इसी प्रोफॉर्मा को आप लोग भी अच्छे से लिखो बेटा। डेट वाइज इन्होंने मेंटेन किया हुआ है, शायद से ये पहले भी प्रोफॉर्मा लिखे हुए रहेंगे। और लेजर के आज के सम्स, सॉरी आज के 5 स्लाइड्स आपको ये लिखने हैं, वो नई चीज आपको ये बैच में समझ में आई रहेगी। आशा करता हूँ आज आपका ये सब लिख के हो जाएगा। ओके, इनकम एक्सपेंस का प्रोफॉर्मा, और कल तक आज इलस्ट्रेशन पार्ट भी आप लोग पूरा कंप्लीट कर लोगे। मैं इलस्ट्रेशन का, अ, आपको वीडियो ही दूंगा शायद से, कि मैं इलस्ट्रेशंस का अलग से 1 2 3 4, क्योंकि कल मैं ट्रायल बैलेंस शुरू करने वाला हूँ। सो कल हमारा ये टॉपिक रहेगा ट्रायल बैलेंस का। आज सिर्फ मेरा इंटर का मेन बैच है, 9:45 को मुझे शुरू करना है, क्योंकि उनका पोर्शन थोड़ा सा बाकी है जिनका मई एग्जाम है और उनकी revision बैचेस चालू होने वाली है। तो आज मैं आपको अर्ली छोड़ रहा हूँ। एंड लेजर ये चैप्टर आपको कंप्लीट करना है बेटा, लेजर को आपको पूरा समझ के लेना है। और आज अभी निपटा दो लेजर को। I hope आपको लेजर बहुत अच्छे से समझा। 11 लेजर्स ये पूरे पूरे जुबानी होने चाहिए, कुछ भी पूछो, रैंडमली पूछो, सब कोई भी प्रोफॉर्मा, ये कल तक, आज कितने अंश कितने बच्चों ने आज बताया बेटा? बहुत से लोगों ने बताया प्रोफॉर्मास
हम्म, सर शायद से सात से आठ बच्चों ने बताया आज।
और बाकी नहीं बोल रहे थे क्या
सर हो सकता है उनको थोड़ा हेजिटेशन हो रही है बोलने में।
बेटा? बोलिए पलक तो आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, नहीं बोलना है तो मैं आपको हेल्प ही नहीं कर सकता हूँ। सब लोग, अंकित पहले तू भी बोल पाता था क्या बेटा इतना?
नहीं सर, अब बोल लेता हूँ, कल से थोड़ा हो गया है कि बोल पा रहा हूँ।
कुमकुम बोली क्या नहीं बोली प्रोफॉर्मा?
नो सर, आज नहीं बोला।
क्यों नहीं बोले कुमकुम?
सर क्योंकि न्यू स्टूडेंट्स को टाइम दे रहे थे इसीलिए।
क्या?
और न्यू स्टूडेंट्स आए थे ना उन्हें बोलने के लिए।
अच्छा, पर तुझे प्रोफॉर्मा आ रहे हैं ना?
नहीं नहीं सर, कुमकुम कुमकुम रेस्पॉन्स देती है सर। कुमकुम जब से उस पूछा जाता है तो बोल देती है सर वो।
ओके ओके, सो कुमकुम एक पाँच मिनट से, और बहुत बढ़िया अंश तू सबको लेके चल रहा है। कुमकुम चल बेटा जल्दी से बता दे, प्रोफॉर्मा आते तुझे?
Yes sir.
डेटर्स अकाउंट का फटाफट बोलना है, रैंडमली मैं किसी को भी पूछ रहा हूँ, मतलब तीन चार लोगों को जो कॉन्फिडेंस है जिनको।
Debtors
हाँ
debtors account debit plus credit minus to balance BD to sales by cash by sales return by discount allow by bad debts by balance CD.
hmm hmm Very good बेटा। कुमकुम एक्सपेंस का प्रोफॉर्मा बहुत बढ़िया बोल रही है। हाँ
एक्सपेंस का हो जाएगा to prepaid by prepaid by payable to payable to cash to P and L.
hmm By P and L
Sorry by P and L.
Income थोड़ा क्लियर बोल बेटा, आवाज थोड़ा सा अच्छे से नहीं आ रहा है, रिकॉर्डिंग में भी जा रहा है इसलिए बोल रहा हूँ।
Income to receivable by receivable
माइक थोड़ा सा पास में पकड़ना। हम्म हाँ
to receivable by receivable by received in advance to received in advance to P and L by cash.
Very good. Bad debts,
Bad debts का to debtor by P and L.
Very good. Discount received,
Discount received discount received credit plus debit minus by creditor to P and L.
अरे वाह अरे वाह, प्रोफॉर्मा तो एकदम अच्छे हो गए। पिछले बैच में आ रहे थे, पिछले टाइम आ रहे थे आपको?
नहीं सर, आईसीआई पर एक दो क्लासेस की थी लेजर तक।
क्या फर्क पड़ता है बेटा यहाँ पे और वहाँ पे?
सर वहाँ इंटरेक्शन नहीं होता है और क्लासेस दो दो घंटे की होती है तो थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाता है, लेकिन यहाँ पर रेगुलर से सही होता।
ओके, और बोलना होता है अच्छे से
यस सर।
अभी, मतलब कॉन्फिडेंस बढ़ने लगा।
वहाँ यस सर।
चलो बहुत बढ़िया। आज तो सिर्फ फिक्स एसेट का बोल दे जाते जाते।
Fixed asset
हम्म।
fixed asset to balance sorry fixed asset credit plus debit minus
हाँ हाँ फिक्स एसेट, एसेट
debit plus credit minus
हाँ
to balance BD to cash by depreciation by cash selling price by loss on sale
hmm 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 hmm
debit में to profit on sale credit में बाय बैलेंस सीडी।
hmm क्या होगा, डिस्ट्रैक्ट क्यों हो गई? क्रेडिट प्लस कैसे बोल दिया?
सर डेबिट प्लस बोलना था जल्दी जल्दी।
ओके, मैं इतना ही बोलूँगा कि जितने भी स्टूडेंट्स सुन रहे हैं और जो बोल नहीं पा रहे अभी भी अपने क्लास में आके जूम पे, बेटा आप लोग गलती कर रहे हो, और जो रिकॉर्डेड में देखते हैं उनको तो मैं बेटा कुछ नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है सुन लीजिए, वो आपको जैसे भी लगता है, कॉन्फिडेंस उससे बढ़ता नहीं है, सिर्फ सुनने से कभी कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ेगा आपका।
यस सर।
और ये सुनने वाले बेटा जितने भी क्लासेस या फैकल्टीज बोलते रहेंगे, मुझे यहाँ पे मौका क्या मिलता है कि आप लोग गलती कर रहे हो तो मैं आपको सुधार सकता हूँ, बस यही सबसे बड़ा चांस है आपको बोलने का। और यहाँ पे रोज बोल के आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। मैं आपको एक सिंपल सी स्टोरी बोलता हूँ, मैंने शायद से एक बार बताया भी था। मेरे सगे मासी की पोती, उसको चांस था, बेटा अंश बताया था क्या मैंने ये स्टोरी आपको?
Yes sir.
हाँ सर, बताया।
Yes sir.
हाँ जी, तो उसको यही डर बैठा रहता था कि भैया मामा पूछेगा मामा पूछेगा करके, और वो डर के मारे बेटा पूरी वाट लगा ली उसने स्कोर की। मैं इतना ही बोलता हूँ आपको कि प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। और जो बच्चे भी आज तक मेरे से पढ़े हुए हैं उनका कॉन्फिडेंस बढ़ने के वजह से ही वो पास हुए हैं, भले 19-20 मार्क इधर उधर हो सकते हैं, पर मैं इतना बोल रहा हूँ आपको कि आप लोगों को बोलना पड़ेगा। और अंश सुबह जो revision ले रहा है वो सबको इन्वॉल्व कर रहा है एक अच्छे से, बाकी भी स्टूडेंट ये कर सकते हैं। अंश अभी एक चीज कर सकता है, किसी दूसरे को भी मौका देके उनको बोलने का आज revision तुम लो करके, मैं, मैं एक पार्टिसिपेंट बन जाऊंगा। ओके,
Okay sir, okay sir.
तो इस तरीके से रोटेशन में करते रहिए और बहुत बढ़िया। और कोई नहीं बोल रहा ना अंश, तब अपने बोलने का, ये ध्यान में रख फिर। ओके चलो बहुत बढ़िया।
Okay sir. Okay
कल ट्रायल बैलेंस की थ्योरी होने वाली है, वो भी पढ़ के आओ और लेजर के प्रॉब्लम्स कंप्लीट कर दूंगा।
sir. आप एक अ, आपसे एक रिक्वेस्ट है सर, एक टेम्पररी अकाउंट के बारे में थोड़ा सा समराइज कर दीजिए। जो हम टेम्पररी अकाउंट बनाते हैं, share equity share capital account, और वो जो टेम्पररी अकाउंट्स बनते हैं सर।
बेटा वो टॉपिक के टाइम पे ही बताऊंगा ना बेटा, वो समझ में आएगा, आप सब बीच में से फिर नहीं समझेगा।
ओके सर।
ये टॉपिक के टाइम पे अच्छे से समझ।
मतलब मेरे को बस ऐसे उसके पीछे का लॉजिक जानना था सर, वो कैसे होता है। मुझे एंट्रीज तो आती है पर वो अकाउंट नहीं समझ आया आज तक।
बेटा अपने को पैसा कहाँ से, देखो बेटा एकदम सिंपल है, टेम्पररी अकाउंट हम लोग क्यों करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक ध्यान रख बेटा, अभी सैलरी अकाउंट, अभी फॉर एग्जाम्पल मैं आपको सिंपल से बोल रहा हूँ, मुझे एक बात बता, सैलरी अभी लेजर सैलरी मैं बंदे को दे रहा हूँ टू बैंक, आनंद को सैलरी पेड किया, बस मैंने इतना लिखा, आनंद को सैलरी पेड किया। अभी ये एंट्री भी हो सकते है, ये भी करेक्ट है, नीचे नरेशन में डाल दिया, पर मैं salary to Anand and Anand to bank, आनंद अकाउंट हमने ओपन किया तो क्या फायदा होगा बेटा? Anand is a temporary account है, वो क्लोज भी तुरंत होने वाला है पेमेंट होने के बाद। पर at the end Anand account open किया तो आनंद के अकाउंट को मुझे, सपोज मैंने आनंद अकाउंट ओपन किया तो आनंद अकाउंट कैसा दिखेगा बेटा? यहाँ पे by by salary
By
to bank. Actually Tally में ऐसा ट्रायल बैलेंस दिखता है, लेजर अकाउंट दिखता है। ट्रायल टैली में डेबिट क्रेडिट ये ऐसा दिखता है, अपने टी फॉर्मेट जैसे नहीं दिखता। This is real life accounting में ये सॉफ्टवेयर में ऐसा दिखता है। By salary ten thousand to bank ten thousand. तो सैलरी, ये लेजर अकाउंट देख के आप लोग क्या बोल सकते हो? ये लेजर अकाउंट देख के आपको समझ में आएगा कि सैलरी दस हजार था, पेमेंट भी हो गया। यदि हमने ऐसा लिखा नहीं तो नैरेशन से हमें आनंद कौन सा इजी जाएगा, आनंद अकाउंट ओपन करना या आनंद अकाउंट ओपन ना करना?
आनंद अकाउंट ओपन ना करना।
क्या बात कर रहा है बेटा, आज इजी जाएगा
अकाउंट पे।
सर, ओपन कर, ओपन करना सर।
अंश, आज इजी जाएगा। लास्ट में आनंद को तूने बारह महीने में दस बारह बार सैलरी दी है, ग्यारह बार सैलरी दी है, तो नैरेशन से देखना तुझे इजी जाएगा या फिर अकाउंट का लेजर प्रोफॉर्मा, मतलब आनंद को ग्यारह बार सैलरी दी है वो इजी जाएगा एंड में तुझे समरी देखने के लिए।
लेजर।
आज का मत सोच, मैं वापस अब भी स्टोरी बताया, गाड़ी का स्टोरी दो मिनट पहले बताया, आज का मत सोचो।
ओपन करने पे इजी जाएगा सर।
अभी मुझे बता, मैं नैरेशन एक एक चेक करता बैठूँगा या सिर्फ आनंद का लेजर एक्सट्रैक्ट देखा तो पूरा क्लियर हो जाएगा?
समझ गया सर।
इजी मतलब आज का इजी मत बोल, आज तो यही एंट्री इजी है।
सर लेजर।
बाद में बता कि मुझे आनंद ने पूछा सर मुझे ये साल में कितनी सैलरी दी है, तो मैं नैरेशन ओपन करते बैठूँगा तो एंट्री चेक करने को कितना टाइम लगेगा। सिर्फ आनंद का एक्सट्रैक्ट खोला, एक एंटर पे पूरा आनंद आ जाएगा। क्या इजी है?
सर आ गया समझ। सर लेजर इजी पड़ जाएगा, समराइज हो जाएगा हमारे पास।
तो ये टेम्पररी अकाउंट है बेटा Anand.
Okay sir, thank you.
So bank account debit to equity share allotment, allotment तो अलॉटमेंट से हमें ये समझ में आता है कि ये पैसा कौन से मार्ग से आया हुआ है। अकाउंट ओपन करने का ये फायदा होता है, भले वो क्लोज होने वाला है, पर फायदा ये होता है कि बाद में एक एंटर मारा तो पूरा उसका लेजर दिखेगा।
आ गया sir.
ओके,
Okay sir.
सो कभी-कभी टेम्पररी अकाउंट्स खोलना अच्छा होता है, ठीक है। आप लोग तो सोचोगे नहीं, हम लोग इतने टेम्पररी अकाउंट्स रियल लाइफ में यूज करते हैं और उसका फायदा होता है।
Yes sir.
पेटी कैश अकाउंट जैसे होता है वैसा बहुत सारे अकाउंट्स ओपन करते हैं जो टेम्पररी रहते हैं, क्यों लेजर के एक क्लिक पे हमें अकाउंट समझ में आ जाते हैं, फिर नैरेशन नहीं लिखते हम लोग, कौन ढूंढते बैठेगा भाई इतना।
समझ में आया?
Yes sir. Yes sir.
Yes. तो इसको बोलते, ये देख, ये भी एंट्री है, ये भी एंट्री है, ये भी एंट्री है। अकाउंट इज एन आर्ट, इसीलिए बोला जाता है। जो प्रॉपर करता है वो आनंद को अकाउंट ओपन करेगा, उसको पता है आज मेरे लिए सिंपल है सर, आज मैं 100 पेजेस की बुक और 400 पेजेस की बुक अलग-अलग नहीं रखूंगा, इजी है, एक ही बुक में सब कुछ है। सोच कौन सी है हमारी, आफ्टर 3 मंथ्स हमें क्विक revision करनी है, इसलिए तो इतनी मेहनत कर रहे हैं 100 पेजेस के पीछे, 400 पेजेस के पीछे, इंडेक्स के पीछे, सब पागल थोड़ी हम लोग लिखने के लिए। आज का, आज हमें तो पूरा समझ में आ रहा है, आधा बच्चा बोलेगा सर इसमें क्या है, पर अपने को पता है कि हम लोग ये भूलने वाले हैं आफ्टर 1 मंथ, और तब हमें इंडेक्स देख के सब कुछ याद आ जाएगा। सो बेटा अंश, इसीलिए टेम्पररी अकाउंट्स ओपन करते हैं, समझा?
Okay sir. Yes sir, thank you.
yes, Thank you. चलिए, सो आज के लिए इतना ही, कल हम लोग वापस मिलते हैं। लेजर अकाउंट का आज पूरा लिख लेना, कल हम लोग, अ, लेजर के प्रॉब्लम्स और ट्रायल बैलेंस की थ्योरी देख लेंगे। Thank you.
Sir एक विचारायचं होतं.